Good morning, good morning, good morning everyone. एक बार तुम क्या मुझे कंफर्म करके बताओगे कि हमारा ऑडियो वीडियो वीडियो ऑडियो सब कुछ प्रॉपर है क्या? फटाफट से एक बार कंफर्म करोगे क्या हमारा audio video video audio audio video video audio is absolutely amazing और नॉट? कंफर्म करोगे एक बार? चलो, good morning Mohit, good morning Raghav, hello Anjali, yes, hello Mohit, hello Neelam, hello Shruti, hello Yash. इतना गुड है कि आप गोद में बैठ के पढ़ा रहे हो, वाह यश वाह। <laughs> तेरे गोदी में बैठूं मैं, क्या कैसी बातें कर रहे हैं यार। चलो, एवरीथिंग ऑल राइट? यस, चलो। So good morning, good morning, good morning everyone. I hope every one of you is doing absolutely amazing and I also hope our audio video video audio audio video video audio is absolutely amazing, right? मैं, मेरा आदत है, ठीक है, मैं ऑडियो वीडियो वीडियो ऑडियो बड़ा करता हूँ, ठीक है, चेक करने के लिए कि सब कुछ प्रॉपर है कि नहीं। ओके, चलो। So first of all a very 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 good morning and welcome to our lovely super duper cutie cutie batch, ठीक है। So good morning Lokesh, Vaishnavi, Harish, good morning Pratham, good morning Suraj, good morning Raj, good morning Hemant, good morning Anjali. चलो, good morning Blessy, good morning Ali, good morning Anushree, good morning. भाई साहब इतने सारे नाम है मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ, ठीक है। Good morning everyone, <laughs> good morning Rajkumar. चलो, सो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, स्वागत है आपका हमारे इस प्यारे प्यारे क्यूटी क्यूटी FR के बैच में, ठीक है। <coughs> तुमको पता है ना FR पढ़ने आए? हाँ सर पता है, ठीक है। तो अपन शुरुआत करें क्या, सब कुछ प्रॉपर है तो, without wasting any time? Yes, हाँ चलो, बहुत ही बढ़िया। हेलो चेतन, अरे चेतन अपने बैच में, चेतन की एक स्टोरी है, तुमको चेतन की स्टोरी बताऊंगा, नॉट दिस चेतन बट एक चेतन है उसकी स्टोरी बहुत बढ़िया बताऊंगा। चलो, आम, चलो ठीक है। सो गुड मॉर्निंग एवरीवन, अब अपन शुरू करते हैं अपना डिस्कशन, ठीक है। CA FINAL का paper number 1, that is FinancialReporting, ठीक है। अच्छा उसके पहले एक बार बता दो कि आप लोग कहाँ कहाँ से हो, कौन से कौन से जगह से बिलोंग करते हो। जैसे मैं आका, मेरा नाम आकाश कंदोई है, ओके, CA AAKASH KANDOI है, आई बिलोंग फ्रॉम मुंबई, ठीक है, मैं मुंबई से बिलोंग करता हूँ। तो आप लोग कहाँ से बिलोंग करते हो वैसे, ठीक है, जाना जरूरी है, मालूम तो पड़े कौन से कौन से भिन्न भिन्न विभाग की जगह से लोग आए हैं यहाँ। हाँ चलो, तो मैं मुंबई से हूँ भाई, ठीक है। फाइव नाइन इस साइड हम अंधेरी के, इसका मतलब क्या होता है? <laughs> मतलब पिन कोड इज फाइव नाइन और ऐसा ईस्ट साइड मतलब अंधेरी ईस्ट ऐसा, ठीक है। तो दिल्ली से है खुशी, दिव्या है गुड़गांव से, श्रीश श्रीश है कोलकाता से, उसके बाद शुभम नासिक से, तुषार हिमाचल से, आकाश जमशेदपुर से, माधव इज फ्रॉम उदयपुर, ठीक है, आंध्र प्रदेश, गुजरात, तन्वी गुजरात से, राहुल आसाम से, ठीक है, कोमल है जयपुर से, रितिका है गुजरात से, प्रतीक गांधी है गुजरात से, शोएब है अंकलेश्वर गुजरात से, Aarti is from Kerala, Divya is from Kolkata, Karan is from Gujarat, Lucky is from Chhattisgarh, okay, Suraj is from Orissa, Lakhan is from Badlapur, Mahalakshmi is from Faridabad, Ashish is from Sirsa. भाई साहब इतने जगह से, पुणे, फिर कहाँ कहाँ से हो तुम लोग यार, केरला, चेन्नई, जोधपुर, उज्जैन, मुंबई, Prachi is from Mumbai, Ashish from Sirsa, Patna, Chhattisgarh. भाई साहब मैं मैं थक गया, मैं थक गया, मैं हार मान लिया। चलो ठीक है, अब शुरू कर रहा हूं मैं कंटेंट का डिस्कशन, ठीक है। सुन लो मेरी बात ध्यान से। CA FINAL का ग्रुप वन का पेपर नंबर वन FinancialReporting है ना, और ये FinancialReporting कौन पढ़ाएगा? आकाश कंदोई, इसलिए हम कहते हैं hashtag F R with A K, ठीक है, अभी यही हैशटैग चलेगा। ओके, तो मेरे बारे में जान के क्या करोगे भाई? मेरे मैं my name is Aakash Kandoi, I am a chartered accountant, I have been teaching this subject since past you can say five years, more than five years, not even five years, more than approximately six years हो गया मेरे को पढ़ाते हुए, ठीक है। चलो मेरे बारे में इतना जाना काफ़ी है। अब अपन फटाफट से कंटेंट डिस्कशन शुरू करते हैं। सबसे पहले आपका जब भी अटेम्प्ट है, मेरे को ये पता टारगेट कितना है FR के अंदर, how much do you wish to achieve in FR, ठीक है, how much do you wish to achieve in FR. FR का टारगेट क्या है? क्योंकि पहला पेपर है, पेपर नंबर वन में अपना पूरा फ्लो सेट होता है पूरे अपना उसका, समझ रहे हो तुम, CA FINAL का। तो इसमें अगर आपने रायता फैला दिया तो काम खराब हो जाएगा, तो इसमें स्कोर करना बहुत जरूरी है अपने लिए। तो फटाफट से बताओगे क्या, जल्दी से बताओगे? ठीक है, करण कहते हैं एट्टी फाइव प्लस, सूरज कहते हैं सेवेंटी, ठीक है, उसके अलावा एट, अन, अन, अंशिका कहते हैं एट्टी फाइव, आराध्या कहते हैं सेवेंटी प्लस, ठीक है, मानसी कहते हैं eighty plus, eighty plus, seventy five, minimum eighty, किसी ने कहा एग्जाम्पशन, ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड, किसी ने seventy five plus seventy, very good guys. देखो यही चाहिए मुझे तुमसे। तुमने ना कभी अपना ना टेंथ स्टैंडर्ड या ट्वेल्थ स्टैंडर्ड याद करना। हम कभी भी जब एम करते थे ना, सपोज हमने नाइन्टी परसेंट एम किया तो हम उसके इर्द गिर्द ही होते थे, कभी एट्टीज में होते थे, कभी एट्टी फाइव में होते थे, कभी शायद एकदम वर्स्ट के सेवेंटी नाइन एट्टी में होते थे ऐसा। लेकिन अगर तुम सपोज एम ही फिफ्टी का करोगे, एम ही फोर्टी का करोगे, काम यहां खराब हो जाता है, तो तुमको फिर नहीं आएगा। तो कभी भी एम करोगे तो sixty five, sixty, seventy five, eighty उसके एकदम ऊपर करना। मतलब मैं तो बोलूंगा यार इस बैच से तुम्हारा एक्सपेक्टेशन मिनिमम मिनिमम एटी प्लस तो होनी चाहिए। अरे जब तुम खुद एटी प्लस उम्मीद रखोगे, तुम पढ़ाई उस तरीके से करोगे, तुम्हारा प्रिपरेशन उस तरीके से चलेगा, तुम्हारा माइंडसेट वैसा बिल्ड होएगा। और गिर गिर के भी कहां गिरेंगे यार, अगर डिफिकल्ट पेपर भी आ गया तो सेवेंटीज में तो गिरेंगे, और पेपर अगर भूल से भी अपने रडार में आ गया तो भाई फिर तो खत्म कर देंगे अपन, तुम समझ रहे हो। तो your target should be somewhere above 80 plus, मेरे को ऐसा लगता है। तुम कोई भी बैच देखो, तुम मेरा रेगुलर देखो, तुम मेरा एग्जाम ओरिएंटेड देखो, फास्ट ट्रैक जो देखना देखो भाई, your target should be bare minimum 80 plus, simple. तुमको समझा मैंने क्या बोला? Yes, so you should aim somewhere between 80 plus. Okay great, है ना। सेवेंटीज एटीज ठीक है, बट 80 प्लस रखो, माइंड में तो रखो इधर, माइंड में तो रखो इधर, है ना। चलो great, clear, let's proceed now. Something regarding books and notes preparation, please listen to me carefully. Hard copy जिनको मिल गई है वेरी गुड, जिनको नहीं मिली है मैंने पहले दो दिन के जो नोट्स है वो आपको गूगल ड्राइव पर डाल रखे हैं, वहां से आप देख सकते हो, ठीक है। आपको मिल जाएगी हार्ड कॉपी, चार किताबें, और रेगुलर और एग्जाम ओरिएंटेड दोनों के अंदर मैं सेम किताबें यूज करता हूँ, ठीक है, ध्यान रखना। Notes preparation, what is the meaning of this, है ना। Now this batch being a exam oriented fast track batch, ध्यान रखना इसके अंदर हम क्या नोट्स बनाते हैं क्या sir? The answer is yes, मैं क्लास में लिखाता हूँ, मैं वो भेदभाव नहीं करता कि वो फास्ट ट्रैक बैच है तो मैं लिखाऊंगा नहीं, नहीं भाई मैं लिखाता हूँ क्लास के अंदर। लेकिन दिक्कत ये कि है ना, मेरी जो राइटिंग स्पीड है वो थोड़ी क्विक होएगी, ठीक है। तो अगर आप मेरे स्पीड से मैच कर पाओगे तो राइट विथ मी, लेकिन कभी-कभी किसी बच्चे को लगता है नहीं सर मैं आपको सुनूंगा, मैं बाद में लिखूंगा, तो डोंट वरी, मैं बोर्ड नोट्स अपलोड करूंगा, but you have to maintain the notes. आप या तो क्लास में मेरे साथ में लिखो या घर पे बैठ के अलग से लिखो, वो आपकी मर्जी, ठीक है, लेकिन आपको लिखना है मतलब लिखना है। You have to have to have to write it, बराबर। तो you have to prepare notes, ठीक है। तो आप एक नोटबुक मेंटेन करना, सिंगल नोटबुक मेंटेन करोगे, ठीक है, उसमें जो भी मैं लिखाऊंगा वो आपको लिखना है, that's it, you have no other option. तुमको समझा मैंने क्या बोला? यस सर, ठीक है। तो you have to maintain a notebook, क्योंकि देखो गाइस आप समझते हो ना शायद हम फास्ट ट्रैक बैच में, तो मैं ऐसे लिख के आपको पांच मिनट दो लिखने को, वो मैं नहीं कर पाऊंगा, राइट। बट यस, साथ साथ में आप लिख सकते हो तो लिखो मेरे साथ। अगर आपको लगता है नहीं सर मेरे को, अगर मैं साथ में लिख रहा हूं तो मेरे को समझ नहीं रहा, तो कोई बात नहीं, आप होल्ड कर लो, सुन लो, जितना लिख पा रहे हो लिखो, बाकी जगह स्पेस छोड़ते हुए चलना। फिर जब मैं बोर्ड नोट्स अपलोड करूंगा आपको गूगल ड्राइव के ऊपर, तो वहां से आप उसको फिल इन द ब्लैंक्स की कॉपी कर सकते हो। क्लियर? यस यस, मोहम्मद कहते हैं यस सर, मैं, मैं तो लिखूंगा, यस सर, वेरी गुड। चलो let's proceed. Okay sir, what is going to be our approach? हम सब कुछ पहले पढ़ेंगे कंसेप्चुअली, हम कंसेप्ट पहले पढ़ेंगे, सब कुछ लॉजिकली समझने का कोशिश करेंगे, उसके बाद हम उसको उस पर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। सर फास्ट ट्रैक है तो क्वेश्चन सॉल्व करोगे? भाई मैं क्वेश्चन सब में करवाता हूँ, ठीक है। तो जितना भी रेलिवेंट क्वेश्चन है वो सब मैं आपको कवर करूंगा, आपको टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। तो कंसेप्चुअली चीजों को समझेंगे, फिर हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। उसके बाद सर याद कैसे रहेगा हमको, तो रिटेंशन के लिए बेस्ट चीज पता है क्या है? <coughs> हम क्या करेंगे, हम रिविजन करेंगे। सर रिवीजन को घर पे करना है, क्लास में करवाओगे? मैं क्लास में भी करवाऊंगा आपको एक से दो बार, मल्टीपल टाइम्स क्लास में करवाऊंगा। उसके बाद जब लेक्चर एंड होगा तो लेक्चर के एंड में भी करवाऊंगा, बराबर। और उसके बाद घर पे जब आप अकेले बैठोगे आपको भी सेल्फ रिवाइज करना है। तो रिटेंशन के लिए हमको रिवीजन करना होता है। और डोंट वरी, आपको सेपरेट रिवीजन वीडियोस भी मिलेंगे चैप्टर वाइज, जिससे आप बार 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 उसको रिवाइज कर पाओगे। बट वो तो बात की बात है, इनिशियली जब हम पढ़ेंगे, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, उसके बाद हमको क्लास में भी रिवाइज करना है, आपको घर पे अकेले बैठ के भी रिवाइज करना है। ये ऐसे पिंकी प्रॉमिस खा लेना है, ऐसे पिंकी प्रॉमिस हम रिवाइज करेंगे, ये करना पड़ेगा आपको, ठीक है। उसके अलावा सर टेस्ट आप लोगे, यस चैप्टर वाइज टेस्ट भी होगा, फुल सिलेबस टेस्ट भी होगा, ठीक है। और जब जब होगा तो मैं क्लास में से इन्फॉर्म कर दिया करूंगा, ठीक है। टेस्ट आपके गूगल ड्राइव पर अपलोड हो जाएगा और टेस्ट वगैरह वर्क कैसे करेगा अपन ड्यूरिंग द कोर्स डिस्कस करेंगे, टेंशन मत लेना, ठीक है। उसके अलावा जैसे मैंने कहा रिवीजन सेशंस मैं रिवीजन क्लास में भी करवाऊंगा और सेपरेट चैप्टर वाइज रिवीजन भी आपके लिए प्रोवाइड हो जाएंगे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो आगे, फिर डाउट सॉल्विंग। अब जब डाउट सॉल्विंग की बात आती है, डाउट सॉल्विंग कैसे करोगे, तो आपका जो गूगल ड्राइव लिंक है, है ना, अगर आपको नहीं आया तो वेट कर लेना, एक दो दिन में आ जाएगा। जो गूगल ड्राइव का लिंक है ना, उसके अंदर एक वर्ड फाइल बनी हुई है, उस वर्ड फाइल में मेरा पर्सनल Telegram आईडी है, ठीक है, वहां आप मुझे डाउट भेज सकते हो, ठीक है। तो जब डाउट पूछोगे तो अपना बैच या जो भी बैच को बिलोंग करते हो वो सब, अ, मेंशन करके पूछना, ठीक है। तो मेरे लिए ईजी रहेगा आपको रिप्लाई करने के लिए। तो उसके लिए मैंने पर्सनल Telegram आईडी वो वर्ड फाइल में डाल रखा है, ठीक है। चलो नाउ, तो ये थी बेसिक बेसिक बातें FR के बारे में, टारगेट, बुक्स, अप्रोच वगैरह क्या रहेगा, ठीक है। उसके बाद what is expected from you, अब मेरी आपसे उम्मीद है क्या है। सबसे पहले मेरी आपसे क्या उम्मीद है, एक चीज बहुत क्लियर रखना, सीए क्यों बनना है। एक चीज बहुत क्लियर रखना, सीए क्यों बनना है, क्योंकि है ना, जब तक ये क्लियर नहीं होगा ना, जिंदगी में कभी मेहनत नहीं कर पाओगे, है ना, जिंदगी में कभी मेहनत नहीं कर पाओगे, ये बात हमेशा ध्यान रखना, ओके। क्यों क्यों मैंने ऐसा कहा सर, आपका एग्जाम्पल देता हूं मैं, ठीक है। मैं एग्जाम्पल बहुत नॉर्मली देता भी हूँ, आपने शायद सुना भी होगा, बट नहीं सुना तो सुन लो। सपोज ये बिल्डिंग है, ये एक बिल्डिंग है, ये एक बिल्डिंग है, ठीक है। ये सब बहुत जरूरी है, सुन लेना प्लीज, क्योंकि यार सिर्फ पढ़ाई करने से तुम पास नहीं होने वाले, ध्यान रखना। सपोज ये तो बिल्डिंग है, ठीक है, ये बिल्डिंग का टेरेस, ये बिल्डिंग नंबर वन का टेरेस, ये बिल्डिंग नंबर टू का टेरेस, ठीक है। सपोज मैं आपको बोलूं कि है ना, मैं बिल्डिंग नंबर वन के टेरेस और बिल्डिंग नंबर टू के टेरेस को एक प्लैंक से जोड़ दूंगा, एक छोटा सा पट्टा, प्लैंक पता ना, समझता है प्लैंक, what is a plank? तो एक प्लैंक जहां सिर्फ एक आदमी चल सकता है और वो एकदम शेकी शेकी प्लैंक है, हिलता डुलता प्लैंक है वो, मतलब तुम चलोगे तो भी गिरने का रिस्क है, और गिरे तो सीधा भगवान के सीधा एकदम फर्स्ट क्लास दर्शन होंगे तुम्हारे, तुम समझ रहे हो क्या? तो अगर मैं तुमको बोलूंगा ऐसे बिल्डिंग नंबर ए से बिल्डिंग नंबर बी पे चलने का, तुम चलोगे क्या? तुम बोलोगे क्या है माता खराब है क्या सर हमारा, हमको क्या कुत्ते ने काटा है क्या, हम तो हम तो ठीक है सर, हम क्यों चलेंगे, जब सब कुछ जिंदगी में सही चल रहा है तो हम क्यों करेंगे सर ऐसी हरकत? आओ, आप, आप शायद जो चार सौ पांच सौ लोग उसमें से एक दो लोग बोलेंगे हाँ मैं चलूंगा, बट बाकी लोग नहीं करेंगे ना, वो बोलेंगे भाई कोई रीजन ही नहीं बस करने का। अब अगर मैं सपोज आपको ऐसा कह दूं तो फर्स्ट केस में तो आपने मना कर दिया है ना, ठीक है, यहां तो आपने मना कर दिया। अब अगर मैं बोलूं कि सपोज ये बिल्डिंग में आग लगी है, ठीक है, और यहां आपका कोई लव्ड वन फंसा हुआ है, anyone whom you love the most has been stuck here, और यहां पहुंचने का एक ही जरिया है ये प्लैंक, यहां पहुंचने का एक ही जरिया है ये प्लैंक।
अब आप मेरे को चैट बॉक्स में सब बताओ कि क्या आप अभी चलोगे कि नहीं चलोगे। अगर अब मैं आपको कह दूं कि बिल्डिंग नंबर ए से बिल्डिंग नंबर बी में आपको जाना है, क्योंकि बिल्डिंग नंबर बी में आपका कोई प्यारा फंसा है, है ना, और यहाँ आग लग चुकी है, अगर आप नहीं गए तो ये इनको कुछ भी हो सकता है, और जाने का एक ही जरिया है, मुझे बताओ आप चलोगे कि नहीं चलोगे। तो अंजलि ने कहा आप तो चल लेंगे सर, है ना। मोहित कहता अब तो चल लूंगा सर, है ना। करण कहता अब तो चलना ही पड़ेगा सर। अर्पित ने कहा अब तो चलना ही पड़ेगा सर। राहुल कहता अभी भी चलना पड़ेगा सर, है ना। लखन कहता अभी भी चलना पड़ेगा, बिल्कुल चलना पड़ेगा सर, राइट। तो इस केस में आप क्यों चलने को रेडी हो गए, क्यों चलने को रेडी हो गए? क्या तुम अभी अभी तुम्हारा माथा ठीक हो गया क्या? नहीं। क्यों चलने को रेडी हो गए? तो सिंपल रीजन वॉज कि तुम्हारे पास कोई वजह थी चलने की यहाँ, और वो वजह इतनी स्ट्रांग थी कि तुमने अपनी जान की परवाह भी नहीं की। तुम बोले मैं चलूंगा भाई, इसका जन, इसका जान बचाना बहुत जरूरी है मेरे लिए। तुम समझ रहे हो क्या? तो सेकेंड केस में why did you agree? Because you had a reason to do it. Same is the case with CA। जब मैं तुमको बोलूंगा ना सुबह उठो, मेरी क्लास अटेंड करो, डिसिप्लिन मेंटेन करो, रोज रिवाइज करो, तुम बोलेगे मैं क्यों करूं, मेरे से नहीं होता सर, मेरे से मेहनत नहीं हो रही सर। लेकिन जहां जहां तुमने बोला कि मेरी नीड ऐसी है बनना, मैं अगर सीए नहीं बनूंगा तो मेरे फैमिली को सपोर्ट कौन करेगा, मेरे माता पिता का ख्याल कौन रखेगा बाद में आगे जाकर, है ना, मेरे फैमिली को फाइनेंशियली कौन सपोर्ट करेगा। जैसे ही तुमने सीए के साथ वाई लिंक कर दिया ना, खत्म हो गया। फिर तुमको है ना किसी एक्सटर्नल मोटिवेशन की जरूरत नहीं है। तुम खुद सुबह उठोगे, खुद क्लास देखोगे, खुद मेहनत करोगे। तो ये किधर लिखना और जहां पढ़ते हो वहां चिपका देना, ठीक है, ध्यान रखना। अपने आप से पूछना वाई सी, और वो वाई बहुत स्ट्रांग होना चाहिए तुम्हारे लिए, ठीक है, ध्यान रखना। सर मेरा वाई क्या था? मेरे वाई की बात किसी और दिन करूंगा। आगे बढ़ जाते हैं। <coughs> बहुत इंपॉर्टेंट चीज, ट्रस्ट मी, है ना। मैंने कहा भी है आपको मेरे पे भरोसा करना पड़ेगा। अगर किसी चीज में आपको मैं कहूँ कि आपको करना है, मतलब करना है, ठीक है। अगर मैं कहूँ इसको इस तरीके से करना है, इसको इस तरीके से करना है। कोई किसी कंसेप्ट में मेरे को लगे कि आपको बहुत गहराई में जाने की जरूरत है, जाना पड़ेगा मेरे साथ। किसी कंसेप्ट में मुझे लगे कि ना यहां गहराई की जरूरत नहीं है, तो जैसे मैं बोलूं वैसे फॉलो करना। तुम समझ रहे हो? Whatever I say you have to trust me. अगर तुम मेरे पर बात बात पे शक करोगे कि सर ये सही है क्या, ये कवर करता है क्या, आपके किताब में सब कुछ है क्या, तो मजा नहीं आएगा आपको, आपका टाइम खोटी होएगा, टाइम वेस्ट होएगा आपका, right? Are you understanding this point? So you have to trust me. एकदम होता ना, you fully surrender on to me, ठीक है। देखो चुनना तो चुन लिया, अब देखो तुमको ट्रस्ट कब नहीं करना चाहिए था मेरे को चुनने के पहले। अब तुमने मुझे मुझे चुन लिया, ये साथी प्यार का तुमने बुन लिया, अब ऑप्शन नहीं है तुम्हारे पास, तो कर लेना भरोसा, ठीक है। कर लिया सर, कर लिया, एकदम भरोसा कर लिया सर, ठीक है, fully trusted on you sir, very good. आगे बढ़ जाते हैं। This is FR and not कोई थियरी नहीं है ये। तो वाई ऐसा ऐसा मैंने क्यों बोला, लिख के प्रैक्टिस करना, घर पे भी जब रिवाइज करोगे तो स्क्रिबल वगैरह करके प्रैक्टिस करना, नोट्स वगैरह अच्छे से बनाना। ऐसा नहीं कि बाबा आकाश बाबा प्रवचन देंगे, हम बैठ के रोज सुनेंगे, सुबह बढ़िया नींद पूरी करेंगे, भाई ये कोई सेंस ही नहीं है उसका। तुम समझ रहे हो क्या? तो whatever I say, whatever I say, You have to write and practice, है ना, कैसा भी हो। उसके अलावा जैसे मैंने कहा आपको डेली रिवाइज करना ही है, 25 से 30 मिनट्स रोज देना। अगर कंटेंट मतलब किसी दिन लाइट है तो आधे घंटे में हो जाएगा, किसी दिन थोड़ा अपन एक्स्ट्रा अच्छा खासा कंटेंट किया, क्वेश्चन ज़्यादा किए तो उस उस दिन 40-45 मिनट्स भी लग सकता है, डजेंट मैटर, वो हर एक की स्पीड पे डिपेंड करेगा, but you have to revise on a daily basis. मतलब ऐसा समझ लो रोज क्लास देखूंगा मैं 3 घंटा, 1 घंटा मैं डालूंगा रिविजन में, सिंपल ऐसा बाइफिकेशन रख लो। किसी दिन जल्दी हो गया तो और बढ़िया, बहुत बढ़िया। ट्रस्ट विद एक, वेरी गुड राघव, बहुत बढ़िया, चलो ठीक है। <coughs> आगे बढ़ू, आगे बढ़ो सर। अब एक चीज़ बहुत ज़रूरी होती है, माइंडसेट। सीए में आधे लोग हैं ना पढ़ाई में फेल नहीं होते, सीए में आधे लोग क्यों फेल होते हैं? माइंडसेट से फेल होते हैं। वो यहीं से हार चुके होते हैं, मेरे से नहीं होगा, है ना, बहुत बड़ा है FR, बहुत डिफिकल्ट है FR, हमारे सीनियर ने हमको बोला है कि FR तो यार होता ही नहीं है लास्ट डे पे। भाई ये सब कुछ तुमको हल्ला गुल्ला मचाने का जरूरत नहीं है, मैं हूं ना, मेरे होते हुए तुम कभी भी कोई नेगेटिव बातें नहीं सोचोगे, ठीक है। Always keep a positive mindset. आप सब में कैलिबर है अच्छे मार्क्स लाने का, आप सब में कैलिबर है अच्छा परफॉर्म करने का, आप सब में कैलिबर है इस सब्जेक्ट को अच्छे से टैकल करने का। मैं आपकी मदद करूंगा अच्छे तरीके से, but you have to be positive, है ना। किसी ने कहा ए के है तो सब कुछ आसान है, संदीप महेश्वरी सर कहते हैं ना आसान है तो आसान है भाई, है ना, आसान बना दूंगा तुम्हारे लिए, ये मेरी गारंटी है, but you have to should you should keep a positive mindset, ठीक है। बिकॉज जो आप सोचते हो उसी तरीके से चीज़ें होती है। अगर आप सोचोगे आपसे नहीं होगा तो डेफिनेटली आपसे नहीं होगा, अगर आप सोचोगे आपसे होगा तो डेफिनेटली आपसे हर कुछ होगा। तो कीप अ पॉजिटिव माइंडसेट, ठीक है। उसके अलावा मेहनत जोरदार करनी है, मैंने बताया ये मेहनत वगैरह कब होगी, डिसिप्लिन वगैरह कब रख पाओगे, कंसिस्टेंसी वगैरह कब रख पाओगे, ये तीन चीज़ कब पॉसिबल है, हार्ड वर्क, डिसिप्लिन, कंसिस्टेंसी कब पॉसिबल है? जब आपका वाई बड़ा क्लियर है। जब ये क्लियर है तो ये तीनों होगा, मेहनत भी होगी। हार्डवर्क का मतलब क्या है? अच्छे से रोज एक स्पेसिफिक नंबर ऑफ आवर्स पढ़ना है। डिसिप्लिन का मतलब क्या है? कंसिस्टेंसी से पढ़ना है, मतलब 7 से 10, मतलब 7 से 10 ऐसा, ठीक है। कंसिस्टेंसी मतलब डेली वो चीज़ अचीव करनी है आपको, ठीक है। कंसिस्टेंसी क्या करना है? डेली लेक्चर्स अटेंड करना है। आप लाइव देख रहे हो, लाइव डेली आना है। रिकॉर्डेड मोड लिया है, रिकॉर्डेड डेली देखना है। ये नहीं कि रिकॉर्डेड लेक्चर ले लिए अब देख ही नहीं रहे, वो नहीं करना है आपको, ठीक है। और उसके अलावा आपको डेली रिवाइज भी करना है, जैसा आपको मैंने बताया। Last but not the least, tension मत लेना, है ना, भाई की तरह मानना मुझे, ठीक है। एक ही सर के बदले एक ही भैया बोलोगे तो भी चलेगा, लेकिन भाई आया है सब करा के जाएगा, ठीक है। तो मेरे होते हुए तुम टेंशन किसी चीज़ का नहीं लोगे, समझा मैंने क्या बोला आपको? यस। तो मेरे होते हुए किसी भी चीज़ का किसी को कोई टेंशन नहीं होना चाहिए। क्लियर है वाला बात? यस सर। तो ये सब मैं पता है क्यों बताता हूँ, मैं चाहूँ तो डायरेक्टली मैं सब्जेक्ट से शुरू कर दूं, लेकिन है ना उसमें फिर वही घोड़ा वही मैदान हो जाएगा। There will be no value addition in your life, समझ रहे हो तुम? तो तुमको अच्छे से परफॉर्म करना है। और डिसिप्लिन का मतलब क्या होता है? रोज अगर मैंने सुबह 7 बजे क्लास चालू की है तो 7 बजे मौजूद हो जाना, ठीक है। अगर आप रिकॉर्डेड देख रहे हो तो एक टाइम चुन लेना कि मैं रोज सपोज जो भी स्पेसिफिक टाइम है ये टाइम पे लेक्चर देखूंगा तो वही टाइम पे लेक्चर देखना है। 100 में से 15 लोग पास होते हैं, बच्चा लोग, तो पंद्रह कौन होंगे जो ये सब अच्छे से परफॉर्म करेंगे? तुम समझ रहे हो? यस, चलो ठीक है। इसी बात पे मेरे ख्याल से अब आप लोग एकदम जोश से भर चुके हो। यस सर, जोश भर चुका है सर हमारे अंदर। अब इसी जोश के साथ मैं क्या कह रहा हूँ, शुरू करते हैं FR के बारे में डिस्कशन। बहुत बातें कर ली मेरे बारे मेरे बारे में तो क्या ही बातें की, बहुत बातें कर ली अपन ने बाकी चीज़ों के बारे में। अब आ जाए FR के बारे में, ठीक है। अब थोड़ा सा FR का सिलेबस समझने का ट्राई करते हैं। पहला दूसरा दिन घाई मत करना, आराम से जाएंगे, बराबर। जैसे जैसे अपना फ्लो बनेगा वैसे वैसे अपन स्पीड पकड़ लेंगे, बराबर। बट अभी इनिशियली आराम से ठंडा रह के, टेंशन वेंशन लेना मत, ठीक है। चलो अच्छा, और सुबह है ना जब लेक्चर देखोगे ना तो नहा धो के बैठना है ना, अगर ठंडी ज्यादा है तो मुंह धो के बैठना, लेकिन फ्रेश होके बैठना, ये नहीं कि ऐसे ए, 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 सर कहाँ पहुंच गए आप <coughs> तो ये सब मत करना, ठीक है। गुड टू गो, यस। एक बार फटाफट से सब लोग बोलो, यहां तक समझाएगा तुम लोग का यस और नो। अरे यस और नो, अरे यस और नो, अरे dashing to the snow with one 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 way. अरे मेरा ऐसा निकल जाता है यस और नो यस और नो पूछते पूछते मैं डैशिंग टू द स्नो गा देता हूँ। बचपन में सुनता था ना, dashing to the snow with one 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 way, over the hill we go laughing all the way, one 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 way. नहीं ठीक है, एनीवेज यस चलो। Yes Divya, okay Rajkumar, okay Dimple, okay Anshika, okay Rahul, Mansi, Karan, Nikita, very good very good. चलो तो कुछ दिनों में मुझे तुम्हारा नाम भी याद हो जाएंगे, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलो clear, let's proceed now this subject of FinancialReporting. Okay, let's discuss about the syllabus. सौ मार्क का पेपर है, तुम्हारे पेपर में एमसीक्यू भी आएगा, उसका टेंशन वेंशन मत लेना, वो सब मैं करवा दूंगा, ठीक है। अब आपके सिलेबस में टोटल क्या क्या है, वैसे चैप्टर वाइज क्या है? There are approximately thirty five IND AS, पैंतीस IND AS, कुछ छोटे कुछ बड़े, और एक चार एक टॉपिक है मिसेलेनियस, ठीक है। ये आपका सिलेबस है, thirty five IND AS and four miscellaneous topics. अब पेपर तो सौ मार्क का आएगा, तो उन लोग सारे टॉपिक तो टेस्ट नहीं कर पाएंगे ना आपके पेपर में, तो कैसे टेस्ट करेंगे? तो इस पूरे डिस्कशन को मैं दो पार्ट में बांट देता हूं, दो पार्ट में, एक बिग प्रैक्टिकल IND AS और एक स्मॉल IND AS, ठीक है। बिग प्रैक्टिकल IND AS में आते हैं टोटल करीबन करीबन बारह IND AS। एक्चुअली प्रैक्टिकल मतलब क्या है, जहां सम ज्यादा होते हैं, जहां बड़े बड़े IND AS है बहुत सारे, ठीक है, उसमें आते करीबन बारह IND AS। इसका वेटेज होता है पचास मार्क, मतलब अगर सपोज सौ मार्क का भी नहीं, एक्चुअली पेपर भी आपका ऑप्शन मिला के एक सौ बीस मार्क तक जाएगा, एक सौ पंद्रह एक सौ बीस मार्क तक जाएगा न्यू सिलेबस के अंदर, है ना। तो वो सब मिला के जितना भी सपोज एक सौ बीस मार्क का पेपर है, तो out of that fifty percent weightage ये बारह टॉपिक से रहेगा और बाकी फिफ्टी परसेंट वेटेज ये रिमेनिंग टॉपिक से होगा। तुम समझ रहे हो? यस सर, इसकी नोटिंग करें क्या? ये अभी आप नहीं करोगे तो भी चले, घर पर के कर लेना इसकी नोटिंग, ठीक है। सुन लो अभी। <coughs> अब इसका फिफ्टी परसेंट वेटेज है और ये वो IND AS है, बिग प्रैक्टिकल IND AS, जो ऑलमोस्ट हर अटेम्प्ट में आते हैं।
जैसे ये ये ट्वेंटी थ्री IND AS है, ये शायद हर अटेम्प्ट में ना आए, बट ये वाले हर अटेम्प्ट में आते हैं। कौन से कौन से? अब जैसे मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आपको IND AS का नाम नंबर ऑफकोर्स नहीं पता होगे, ठीक है। मेरा बैच भले ही फास्ट ट्रैक है, लेकिन मेरा एक सिंपल अजम्पशन है। क्या मैं आपके साथ ये अजम्पशन ले लूँ कि आपको FR का एफ भी नहीं आता है? क्योंकि अगर मैं अजम्पशन लूंगा ना आपको बहुत कुछ आता है, तब तो मेरी बात बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएगी, फिर फिर इसमें लेकिन मजा नहीं आएगा ना। अगर आपको थोड़ा भी आता होता तो आप इस बैच में क्यों होते? तो मेरा अजम्पशन है कि आपको कुछ नहीं आता है। जब आपको कुछ नहीं आता है तो मैं मानता हूँ आपको नाम नंबर कुछ नहीं पता है, बट फिर भी मैंने लिख के रखा है। ये आपको कब काम आएगा? जब आप FR एक बार पूरा पढ़ के रिविजिट करोगे तब काम आएगा। तो इसमें कुछ है ना ऐसे टॉपिक्स है, financial instruments, business combination, consolidation, share based payment, Ind AS 115, IND AS 116, ऐसे कुछ छह टॉपिक है। सर आपने तो कहा था बारह IND AS है, तो टॉपिक छह कैसे हुए? आई अरे बाबा, किसी किसी इंडे किसी किसी टॉपिक में मल्टीपल IND AS कवर हो जाते हैं, किसी किसी टॉपिक में मल्टीपल IND AS कवर हो जाते हैं, इसलिए भले ही बारह IND AS है लेकिन टॉपिक छह ही बन के आते हैं। तो ये छह टॉपिक नॉर्मली हर अटेम्प्ट में आते हैं, है ना, नॉर्मली हर अटेम्प्ट में आते हैं, ठीक है। वो अभी छह टॉपिक के नाम याद मत करना, ग्रेजुअली वो याद हो जाएगा, ठीक है। हाँ, इसमें से ऐसा पॉसिबल है कभी कभी शायद लीजेस नहीं पूछा, कभी कभी ये नहीं पूछा, बट मोटा मोटी आ जाते हैं हर अटेम्प्ट में, ठीक है। सर तो यही कर ले क्या सिर्फ? अभी हमने क्या बात की, हमारा टारगेट का फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाना है क्या? टारगेट कितना है? सेवेंटी बाई एट्टी ना, तो उसके लिए पूरा करना, ये नहीं कि हाँ हाँ सर यही कर लूंगा मजा आ जाएगा सर, नहीं ऐसा मत करना, ठीक है। चलो उसके अलावा जो बाकी ट्वेंटी थ्री IND AS है इसमें आपका बैलेंस फिफ्टी परसेंट वेटेज आता है, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा मैंने क्या कहा था, IND AS के अलावा चार मिसलेनियस टॉपिक्स भी है। अब इसमें क्या है, इसमें एक तो है आपका analysis of financial statements. What is the meaning of analysis of financial statements? इसमें मिक्स ऑफ ऑल IND AS है, जब आप सारे IND AS पढ़ लोगे तब आप ये टॉपिक कर पाओगे। उसके अलावा दो टॉपिक आपके इसमें ऐड किया है, एक एथिक्स और एक टेक्नोलॉजी, है ना, कि अकाउंटिंग करते समय एथिकल रहना चाहिए, है ना, और अकाउंटिंग करते समय टेक्नोलॉजी कैसे यूज होती है, बेसिक बात है। इसके ऊपर ये दोनों मिला के मेरे ख्याल से एक छोटा थियरी क्वेश्चन आ सकता है, करेंगे अपन वो भी लास्ट में करेंगे। उसके अलावा तीन IND AS के ऊपर डिफरेंस पढ़ना है between AS and IND AS। कितने IND AS पे? सिर्फ तीन IND AS पे, सारे IND AS पे नहीं, सिर्फ तीन IND AS पे, है ना। वो तीन IND AS कौन से बता दूंगा, एक तो ये दो IND AS, एक वन वन फाइव, एक वन वन सिक्स और एक है IND AS ट्वेल्व, ठीक है। ये तीन IND AS पे आपको पढ़ना है difference between AS and IND AS, ठीक है। तो ये होते हैं मिसलेनियस टॉपिक्स। सर इसका वेटेज कितना है? ऐसा मान लो इसका वेटेज यहां कवर हो जाएगा तुम्हारे लिए, ऐसा मतलब वो डिफरेंस जो भी है, डिफरेंस बिटवीन IND AS <coughs> वो रिस्पेक्टिव IND AS के वेटेज में चला जाएगा जो भी है। तो ये आपका मोटा मोटी वेटेज है, जहां IND AS है और छोटे छोटे टॉपिक है थोड़े तीन चार एक, ठीक है। चलो ऐसा बोलते हैं FR का syllabus is one of the biggest syllabus in your CA final, ठीक है। मतलब वन ऑफ द बिगेस्ट भी नहीं, जितने भी सब्जेक्ट है उसमें सबसे बड़ा सिलेबस FR का है, बट मैं छोटा कर दूंगा, आपको टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। आपने अगर पहली बार में अच्छे टाइम इन्वेस्ट किया है, मैं पूरे सिलेबस को लास्ट में जाके ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव आवर्स में रिवाइज करवाता हूँ, है ना, भरोसा नहीं है तो मेरे चैनल पे जाओ, सर्च करो FR मैराथन। उस दो दिन के मैराथन, मैं दो दिन का लेता हूँ मैराथन हमेशा एग्जाम के पहले, और उसमें पूरा सिलेबस मैं रिवाइज करवाता हूँ विद इन twenty twenty five hours. तुम समझ रहे हो? तो बट उस वो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव आवर्स में रिवाइज हो सके उसके लिए इस समय बैच में अच्छे से मेहनत करनी पड़ेगी, तब जाके वो अपन वो लेवल पहुंचते हैं कि अपन उसको इतने कम टाइम में रिवाइज कर सके with questions of course. Clear? Yes sir. चलो, तो ये अपना सब्जेक्ट का डिस्कशन हो गया। अब आज हम क्या करेंगे सर, आज आप क्या कराओगे सर? आज मैं आपको कराऊंगा एक बढ़िया टॉपिक, ठीक है, Introduction to IND AS and Schedule 3। Okay, Introduction to IND AS and Schedule 3 Division 2, ये टॉपिक अपन करेंगे। इसको मैं प्यार से रोड मैप भी कहता हूँ। रोड मैप मतलब अबे IND AS कब से आया, IND AS कब से एप्लीकेबल हुआ, इसके बारे में हम पढ़ते हैं इसके अंदर। सर ये सब कौन पढ़ाता है सर, है ना, ये सब थोड़ी ना पढ़ाते, IND AS कब आया, कब से एप्लीकेबल हुआ। मैं बताऊं, पहले पढ़ने की जरूरत शायद नहीं थी, लेकिन है ना अब आईसीएआई ने पता है बदमाशी कर ली। क्या बदमाशी कर ली? आईसीएआई ने इसके ऊपर क्वेश्चन डाल दिए। अब जब क्वेश्चन डाल दिए तो कुछ भी हो सकता है, तब तो पढ़ना पड़ेगा सर, तो पढ़ लेते इसको भी, ठीक है, छोड़ना मत। चार पाँच चार एक मार्क का क्वेश्चन या आ गया ना एग्जाम में, तो पहले उठ के डांस करना और फिर सॉल्व करना, क्योंकि एकदम स्कोरिंग एकदम बेसिक है, तुम समझ रहे हो क्या? <coughs> तो first topic name is introduction to IND AS and Schedule 3। जहां कुछ लिखना होगा मैं बता दूंगा, बाकी किताब वगैरह लेके बैठो, किताब नहीं आई है तो एक बार सुन लो, बाद में मार्किंग वगैरह कर लेना। Clear guys, yes और नो? Absolutely correct sir, okay चलो। तो इंट्रोडक्शन टू IND AS, इसका मतलब अपन क्या पढ़ने वाले हैं? एप्लीकेबिलिटी। IND AS कौन से कौन से चीज, कौन से कौन से कंपनीज को कब से एप्लीकेबल है, ठीक है, इसके बारे में पढ़ेंगे अपन। तो पहले समझने का ट्राई करना, पहले अपन चीजें समझेंगे। जब मैं पढ़ाऊंगा ना तो just focus on listening to me, समझना, फिर मैं आपको याद भी करा दूंगा क्लास के अंदर ही, क्लास के अंदर याद करा दूंगा, और फिर अपन क्वेश्चन भी कर लेंगे, तो मजा आ जाएगा। तो guys are you ready? Guys guys are you ready? Yes sir, are you ready? अबे आर यू रेडी नहीं, आर यू रेडी, डैडी नहीं, रेडी रेडी सर रेडी, चलो आ जाओ, ठीक है, एकदम जोश से बैठना, ठीक है, जोश से, यस सर कर लेंगे सर, आतंक मचा देंगे सर, वेरी गुड, आ जाओ, ready. So let's start the discussion of finally one topic in 3 2 1 and go. सबसे पहला नाम है इंट्रोडक्शन टू IND AS। तो इसमें अपन क्या पढ़ने वाले, applicability and implementation of IND AS। इस डिस्कशन को अपन है ना चार कैटेगरीज में डिवाइड कर देंगे। पहला डिस्कशन करेंगे कि कंपनीज को कब से एप्लीकेबल IND AS, किसको? कंपनीज को कब से एप्लीकेबल IND AS। फिर हम डिस्कस करेंगे बैंक्स को कब से एप्लीकेबल IND AS, एनबीएफसी को कब से एप्लीकेबल IND AS और इंश्योरेंस कंपनीज को कब से एप्लीकेबल IND AS। सब कंपनीज का अलग अलग डिस्कशन है। नॉर्मल कंपनीज को कब से एप्लीकेबल है, बैंक्स को कब से एप्लीकेबल है, एनबीएफसी को कब से एप्लीकेबल है और इंश्योरेंस कंपनी को कब से एप्लीकेबल है, ठीक है। <coughs> ये सब हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो पहले मैं किसकी बात कर रहा हूं? पहले मैं सिर्फ और सिर्फ कंपनीज की बात कर रहा हूं। किसकी? सिर्फ और सिर्फ कंपनीज की। Companies which are other than banks, NBFCs, insurance companies, ठीक है।
तो इन, इनको IND AS कब से एप्लीकेबल हुआ? तो सबसे पहला बोलता है वॉलंटरी बेसिस। तुमको समझता है what is the meaning of voluntary basis? Voluntary basis मतलब तुम्हारी मर्जी है, तुम चाहो तो तुम इस दिन से फॉलो कर सकते हो, तुमको IND AS एप्लीकेबल नहीं है, बट अगर तुम नॉर्मल कंपनी हो तुम वॉलंटरीली बोल सकते हो हाँ मुझको बहुत अच्छे से आता है, मैं आज से ही फॉलो करूंगा। तो वो वॉलंटरी बेसिस कब से अप्लाई हो रहा था? It was applicable from first April 2015, voluntary basis, ठीक है। तो जब तभी नया नया IND AS आया था तो है ना, काफी कंपनी इतनी फुल प्रूफ रेडी नहीं थी, तो बोला कि आपको वॉलंटरी अडॉप्ट करना तो आप कर लो फर्स्ट अप्रैल 15 से। फर्स्ट अप्रैल 15 से अडॉप्ट करने का मतलब क्या है? आपका करंट फाइनेंशियल ईयर कौन सा होगा जब आप अप्लाई कर रहे हो? It will be 15-16। तो this will be your first financial year जहां से आप अप्लाई कर रहे हो IND AS, ठीक है। चलो उसके अलावा <coughs> फिर आता है मैंडेटरी बेसिस। अब याद हो जाएगा, सिर्फ एक बार पढ़ लेना मेरे साथ, फिर आपका ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। मैंडेटरी बेसिस कब से एप्लीकेबल हुआ? <coughs> तो मैंडेटरी बेस में दो फेज था। अच्छा एक और चीज बता दूं मैं आगे बढ़ने के पहले, IND AS once applicable always applicable. इसका मतलब अगर आपने एक बार वॉलंटरी अडॉप्ट कर लिया बाय चांस तो मुकर नहीं सकते फिर। ये नहीं कि अरे मैंने फॉलो करके देखा बड़ा डिफिकल्ट है अब मैं नहीं कर सकता, नहीं, ये सीए की तरह है, घुस गया ना अब बाहर नहीं आ सकता भाई साहब। सीपीटी दे दे के बोले अरे सीपीटी एमसीक्यू केबीसी <laughs> खेलेंगे, घुस गए अब बाहर नहीं आ सकते। तो IND AS once applicable always applicable, है ना। तो अगर आप यहां आ गए तो फिर मैंडेटरी चेक करने का जरूरत नहीं है, फिर आपको ऑलवेज एप्लीकेबल हो गया। तो यहां कौन आएगा? जिसने वॉलंटियर अडॉप्ट नहीं किया है, ठीक है। अब इसमें दो फेज है, phase one phase two. Phase one कब से एप्लीकेबल है? फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 16। मतलब इस केस में फाइनेंशियल ईयर कौन सा होगा आपका? 16-17 होगा आपका फाइनेंशियल ईयर, ठीक है। अब फेज वन में कौन फॉलो करेगा? वो बोलता है all listed slash unlisted companies having net worth, having net worth of greater than equal to 500 crore. तुमको समझता है सबसे पहले what is the meaning of net worth? Net worth का मतलब आपको अगर पता रहेगा तो आपका जो भी शेयर कैपिटल होता है, प्लस अगर मैं एएस के टर्म में बात करूं तो एएस में we used to say reserve and surplus, है ना। तो इसको बोलते हैं अपन नेटवर्थ, जो आपका शेयर होल्डर्स फंड होता है बेसिकली। <coughs> तो अगर आपका net worth is greater than equal to 500 crore तो आप फेज वन में फॉल हो जाओगे। फेज वन में फॉल हो गए मतलब आपको IND AS अप्लाई करना है फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 16। तुम समझे? यहाँ लिस्टेड स्लैश अनलिस्टेड सब कंपनी आ जाती है इधर। क्लियर? ठीक है। अच्छा, अब ये फेज वन का बात हो गया। अब फेज टू का बात करते हैं। अगर आप बाय चांस वॉलंटरी अडॉप्ट नहीं किए, आप बाय चांस फेज वन में भी फॉल नहीं किए, तो फिर आप फेज टू चेक करना। एक बात ध्यान रखना, अगर आप वॉलंटरी या फेज वन में फॉल कर गए तो फिर फेज टू मत चेक करना उस कंपनी के लिए। क्यों? IND AS once applicable always applicable. आसान भाषा में कहूँ तो आप ऐसा मान लो, अगर सपोज आपकी शादी हो गई, तो शादी होने के बाद क्या आप दोबारा शादी डॉट कॉम पे प्रोफाइल बनाओगे क्या मैरिड होने के लिए? नहीं ना। अरे तुम्हारा शादी हो गया तो तू थोड़ा ना वापस बोलेगा कि दुल्हन मेरे को वापस चाहिए। अरे तुम्हारा हो गया, तुम हटो बाजू। तो फेज टू में कौन आएगा? फेज टू ऐसा मान लो, मतलब ऐसे मैरिज पोर्टल पर रजिस्टर कौन करेगा जिसका शादी होना बाकी है।
तुम समझ रहे हो, शादी का लड्डू एक ही बार खाने का, तुम बोलेगे रोज खाने का तो नहीं चलेगा, बस मैं वही कह रहा हूं। तो अगर फेज टू में कब आने का, जब ना आप इधर फॉल किए ना आप इधर फॉल किए, तब फेज टू में आना, ठीक है। हाँ आप समझ आया है सर, यही एग्जाम्पल देते रहना, बढ़िया बढ़िया मजा आ जाएगा सर। हाँ बोलेगा दूसरी चाहिए, अबे तू पहली संभाल ले, ठीक है। टिंडर पे बनाएगा कोई तो बोल रहा है, कोई नहीं तुम ही बोल रहे हो, ठीक है, फालतू बातें मत करो इधर, पढ़ाई पे ध्यान दो। हाँ तो फेज टू में कब फॉल करोगे, सुन लो अभी मेरी बात। <coughs> तो फेज टू में कौन फॉल करेगा सबसे पहले? फेज टू एप्लीकेबल होता है फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन, तो इस केस में फाइनेंशियल ईयर क्या रहेगा आपका, सिक्सटीन सेवनटीन, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर आपका होगा सिक्सटीन सेवनटीन। अब इसमें कौन फॉल करेगा राजा लोग, तो इसमें फॉल करेगा सबसे पहले all listed companies full stop. इसका इंटरप्रिटेशन क्या है? इसका यह मतलब है कि अगर आप लिस्टेड कंपनी हो तो आप नेटवर्थ वगैरह मत चेक करना, अभी सीधा अप्लाई कर देना। फेज टू में जब आओगे ना तो लिस्टेड कंपनी फुल स्टॉप का मतलब क्या है, लिस्टेड में क्या मैं दोबारा नेटवर्थ चेक करूंगा क्या? अभी नहीं, लिस्टेड हो बात खत्म, अप्लाई कर देना IND AS। तुम समझ रहे हो क्या? सॉरी मैंने ईयर गलत दिया ना, इट शुड बी सेवनटीन एटीन। हाँ अटेंशन है सर, सुबह सुबह घेतली क्या सर, एक साल पहले कर दिया सर, हैप्पी बर्थडे एक साल पहले मना लिया सर आपने। चलो तो it should be seventeen eighteen, yes thank you for acting fine. तो फाइनेंशियल ईयर सेवनटीन एटीन में कब आओगे? All listed companies full stop, मतलब लिस्टेड हो तो आई जाना। Second, unlisted companies having net worth of greater than equal to 250 crore, ठीक है। तो नेटवर्थ हम फेज टू में सिर्फ अनलिस्टेड का चेक करते हैं जिसका net worth greater than equal to 250 crore है। तुमको समझा ये वाला पार्ट? ठीक है सर, समझ गए। अब याद कैसे करेंगे सर? एकदम सिंपल है, देखो कैसे याद करते हैं। तीन डेट्स याद रखना, फर्स्ट अप्रैल फिफ्टीन, फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन, फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन। तीन डेट्स याद हो गई। पहले क्या आता है? पहले आता है वॉलेंटरी, सेकंड आता है मैंडेटरी का फेज वन, थर्ड आता है मैंडेटरी का फेज टू। ठीक है, वॉलेंटरी में ऑर्डर कहता हूं वेरी गुड। फेज वन में फेज वन में कौन आता है? लिस्टेड, अनलिस्टेड, जिनका नेटवर्थ क्या है? Net worth is greater than equal to 500 crore. <coughs> Net worth is greater than equal to 500 crore. Phase two में कौन आता है? All listed companies, full stop. Listed हो फेज टू में बाय डिफॉल्ट फॉल कर जाना। Second, all unlisted companies having net worth of greater greater than equal to 250 crore, greater than equal to 250 crore. याद हो गया? याद हो गया? और ध्यान रखना, अगर आप यहां फॉल कर गए, यहां मीट कर गए, तो ये मत चेक करना उनके लिए। अगर आप यहां मीट कर गए तो फिर ये मत चेक करना। क्यों? IND AS once applicable always applicable.
हो गया याद, सिंपल है, मैं आपको बार बार रिवाइज कराऊंगा, टेंशन मत लो। अभी फिलहाल के लिए याद हो गया ना, पंद्रह सोलह सत्रह, fifteen sixteen seventeen, voluntary, mandatory phase one, mandatory phase two, ठीक है, बराबर। वॉलेंट्री में तो कोई अपन इसमें वॉलेंट्री में बेवकूफों की तरह क्राइटेरिया मत चेक करना, वॉलेंट्री मतलब अप्लाई कर ही देना सीधा सीधा, ठीक है, ओके। तो ये आपका डेट्स हो गया। अब मैं एक एक करके इसका डिस्कशन करूंगा, ठीक है। सबसे पहली बात, हम कहते तो है कि नेटवर्थ चेक करना है, अब नेटवर्थ मैं कब से चेक करूंगा सर? तो एक डेट दी है, नेटवर्थ आप चेक करोगे from thirty first March fourteen and thereafter. Net worth आप कब का चेक करोगे? From thirty first March fourteen and thereafter. तो अगर आपका नेटवर्थ, अब मेरी बात ध्यान से सुनना जो मैं कहने जा रहा हूं आपको, अगर आपका नेटवर्थ थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन को is greater than equal to five hundred crore, तो आप कौन से फेज में फॉल करोगे? फेज वन में फॉल करोगे, जिधर आप IND AS कब से अप्लाई करोगे? फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से अप्लाई करोगे, ठीक है। अच्छा, अगर आपका नेटवर्थ थर्टी फर्स्ट मार्च फिफ्टीन को एक्सीड्स फाइव हंड्रेड करोड़, तभी भी आप IND AS कब से अप्लाई करोगे? तभी भी आप IND AS first April sixteen से अप्लाई करोगे। मतलब फेज वन चालू होता है फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से, तो फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से पहले जो भी फाइनेंशियल ईयर आते हैं, किसी भी फाइनेंशियल ईयर में अगर नेटवर्थ ये हो गया तो आप यहीं से अप्लाई करना। वापस से रिपीट कर रहा हूं, ये फर्स्ट फेज शुरू होता है फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से, तो फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से जितने भी फाइनेंशियल ईयर आते हैं पहले, वो फाइनेंशियल ईयर में कभी भी अगर मीट करके नेटवर्थ का क्राइटेरिया, तो आप अप्लाई फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से ही करना। तो सिमिलरली अगर सपोज मेरा नेटवर्थ थर्टी फर्स्ट मार्च सिक्सटीन को ग्रेटर देन इक्वल टू फाइव हंड्रेड करोड़ हुआ तो, तो मैं बोलूं thirty first March sixteen is still before first April sixteen. Thirty first March sixteen first April sixteen के पहले ही आता है ना, तो थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन को मीट करो या थर्टी फर्स्ट मार्च फिफ्टीन को मीट करो या थर्टी फर्स्ट मार्च सिक्सटीन को मीट करो, आप उस केस में IND AS कब से अप्लाई करोगे? फेज वन फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से अप्लाई करोगे। Of course I am assuming your net worth is greater than equal to five hundred crore, ठीक है सर। अगर वही नेटवर्थ मेरा टू फिफ्टी होता तो ये तीनों साल में किसी भी साल पांच सौ से एक्सीड नहीं किया, टू फिफ्टी से एक्सीड किया, लेकिन तो फिर तो आप फेज टू में फॉल कर जाते हैं, उसके ऊपर अपन क्वेश्चन करेंगे। तुम समझ रहे हो? यस सर। तो आप ईयर एंड का नेटवर्थ चेक करना, अपन बैलेंस शीट ईयर एंड की बनाते हैं ना, तो ईयर एंड पे चेक करेंगे, ठीक है सूरज? यस, समझ गए सर, इतना क्लियर है। तो उसको बोलते हैं नेटवर्थ। नेटवर्थ ऐसे चेक करेंगे तो ये ध्यान रखना, ठीक है। तो अगर आप यहां लिख देना, अगर ये तीन साल में फॉल करोगे तो किधर फॉल करोगे? फेज वन में फॉल करोगे, ठीक है। ऐसे स्मॉल स्मॉल चीजें लिखते रहना नोट्स के बाजू में, तो मजा आएगा तुमको। क्या है, नोट्स में थोड़ा बहुत लिखा हुआ रहेगा तो ऐसा लगता है ना पढ़ा हुआ है सर। जब महीने भर बाद किताब खोलोगे तो बोलेंगे हाँ हाँ लिखा है तो कुछ तो पढ़ा ही होगा। वेरी गुड, आगे <laughs> ठीक है। फिर जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया, <coughs> IND AS once applicable always applicable. तो बाई चांस अगर आप इधर ही मीट करके नेटवर्थ क्राइटेरिया और बाद में सपोज मीट नहीं हो रहा है, फर्क नहीं पड़ता है, एक बार मेट IND AS एप्लीकेबल हो गया, वंस एप्लीकेबल ऑलवेज एप्लीकेबल, ठीक है। उसके अलावा अब है ना, ये जो IND AS है एक बीमारी की तरह है, अगर एक को एप्लीकेबल हुआ तो पूरे गांव के एप्लीकेबल हो जाता है। गांव मतलब देखो क्या बोलता है, an entity covered under IND AS as per above will make its parent, subsidiary, associate, joint venture also covered under IND AS. मतलब अगर आपको एप्लीकेबल हुआ, अगर आपको एप्लीकेबल हुआ तो आपके parent, subsidiary, associate, joint venture सबको एप्लीकेबल हो जाएगा। सर पेरेंट कौन होता है? जिस कंपनी का आपके कंपनी में मोर देन 50% स्टेक है उसको पेरेंट बोलते हैं। ये सब बेसिक बेसिक चीज पता है तुम लोग को, व्हाट इज पेरेंट सब्सिडरी, है ना। सब्सिडरी कौन होता है? अरे सपोज अगर आकाश कंदोई का बीबी वर्चुअल में 75% स्टेक, तो आकाश कंदोई हो गया पेरेंट, बीबी वर्चुअल हुआ सब्सिडरी। ऐसा एसोसिएट कब बनता है? जब सपोज मेरा बीबी वर्चुअल में 20% से लेकर 50% के बीच में स्टेक है, तो मैं हो गया पेरेंट और बीबी वर्चुअल हो गई एसोसिएट। जॉइंट वेंचर मतलब जब दो कंपनी साथ में मिलकर कंट्रोल करते हैं उसको बोलते हैं, दो या तीन कंपनी साथ में मिलकर चलाते हैं, जॉइंट वेंचर बोलते हैं उसको। तो अगर आपको एप्लीकेबल हुआ तो आपके parent, subsidiary, associate, joint venture को भी एप्लीकेबल हो जाएगा। It is just like chicken pox. Chicken pox तुमको पता है कैसे होता था? तुमको हुआ ना और तुम्हारे आसपास जो भी है उसको भी एप्लीकेबल। अरे बेस्ट एग्जांपल कोविड, सर ये सब नाम मतलब कोविड वोविड, ठीक है, बड़ी मुश्किल से गई है ये बीमारी, सॉरी, और ये मतलब बाबू को बुला लगा चल, बट स्टिल वो एक बीमारी ऐसी थी ना, अगर तुम तुम्हारे टच में कोई आया, ज्यादा टची टची हुआ उस समय तो खत्म, सबको एप्लीकेबल। तो वैसा ही है IND AS लाइक कोविड, सबको एप्लीकेबल, <laughs> खत्म कहानी। तो क्या करे, क्वारंटाइन करेगा सर इसको? अरे कुछ मत करो ये सब। तुमको समझ में आया क्या? अब इसको मैं डिस्कस करने के लिए थोड़ा एग्जाम्पल लेना चाहूंगा नोटबुक के अंदर। क्या आप तैयार हो? आ जाओ। तो जब मैं एनबी लिखूं ना, एनबी सुन लो मेरी बात, अभी बेसिक बेसिक चीज है। जब मैं ऐसा लिखूं ना एनबी, एनबी का मतलब होता है कि मैं नोटबुक में एग्जाम्पल लूंगा। क्या लूंगा मैं? नोटबुक में एग्जाम्पल लूंगा। तो उस बात का आप ध्यान रखोगे सब लोग। क्लियर है वाला पार्ट हीरो लोग मेरे? हाँ सर एकदम क्लियर है, ठीक है, आ जाओ। तो नोटबुक में आ जाओ, हेडिंग दे दो, introduction to IND AS। Guys मैं थोड़ी स्पीड मेंटेन करूंगा लिटिल लिटिल, तो हो सके तो साथ में लिखना, ठीक है? यस ओके। हाँ अब मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको, एग्जाम्पल नंबर 1 दे देता हूँ उसको, ठीक है, ओके। अब एक बात अज्यूम करने का ट्राई करते हैं। सपोज एक पेरेंट कंपनी है ए के लिमिटेड, ठीक है, इसकी दो सब्सिडरी है, इसकी दो सब्सिडरी है, एक बीबी लिमिटेड और एक एस के लिमिटेड। अच्छा देख रहा है विनोद कैसे अपने आप को पेरेंट और बीबी सर और शुभम सर को सब्सिडरी बना दिया, ठीक है। उसके अलावा बीबी लिमिटेड की एक और सब्सिडरी है, एक और सब्सिडरी है लेट्स से एक्स वाई लिमिटेड, ठीक है, X Y limited. <coughs> Raghav doesn't matter, अपन ईयर एंड चेक करते हैं, ठीक है, यस। अब सुन लो मेरी बात ध्यान से। तो इसको मैं पेरेंट बोलूंगा, इस पेरेंट की दो सब्सिडरी है, ओके, इस पेरेंट की दो सब्सिडरी है, बीबी एस के और एक्स वाई। किसकी सब्सिडरी है? एक्स वाई बीबी की सब्सिडरी है, ठीक है, सब्सिडरी की सब्सिडरी है वो, ओके। अब अगर मैं आपसे कहूं ये IND AS किसको एप्लीकेबल हुआ? IND AS एप्लीकेबल हुआ बीबी लिमिटेड को। किसको एप्लीकेबल हुआ? बीबी लिमिटेड को, ठीक है। तो अब इसकी वजह से मैं बोल दूं इसको पहले कि इसको अप्लाई करो IND AS। अब अगर बीबी लिमिटेड को IND AS एप्लीकेबल हुआ तो इसकी वजह से कौन कौन अप्लाई करेगा? तो आप बोलोगे सर इसके जो पेरेंट है वो, इसकी जो सब्सिडरी है वो, इसका कोई एसोसिएट रहेगा वो, इसका कोई जॉइंट वेंचर रहेगा वो, सबको एप्लीकेबल। तो आप बोलोगे सर इन शॉर्ट सबको अप्लाई कर दो ना, सबको अप्लाई कर दो सर। नहीं नहीं, ऐसा मत करना। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, सबको अप्लाई मत करना। किसको एप्लीकेबल होगा पता है? बीबी की वजह से एके को अप्लाई होएगा, है ना, बीबी की वजह से एक्स वाई को भी अप्लाई होएगा। लेकिन ये जो एसके है, एसके, इसको पता है क्या बोलते हैं? बीबी और एसके का रिश्ता क्या है? ये आपस में होती है फेलो सब्सिडरी। मैं लिख देता हूं, BB limited and SK limited are fellow subsidiaries, ठीक है। तो अब फेलो सब्सिडरी को आपकी वजह से अप्लाई नहीं होता है, मतलब अगर मेरा कोई फेलो सब्सिडरी है तो उसको अप्लाई नहीं होगा, इसको नॉट एप्लीकेबल। तुम समझे? तो एसके को मत अप्लाई करना। मतलब मैं ऐसा कह दूं, मेरा जो डायरेक्ट पेरेंट है वो और मेरी जो डायरेक्ट सब्सिडरी है वो, मेरे चचेरे भाई को अप्लाई मत करना, मेरे चाचा के लड़के को अप्लाई मत करना भाई। समझ गए सर? तुमको समझा मैंने क्या बोला? हाँ। तो एके की वजह से, सॉरी बीबी की वजह से एके को अप्लाई होएगा और बीबी की वजह से एक्स वाई को अप्लाई होएगा। आप बोलोगे सर लेकिन जब बीबी की वजह से एके को अप्लाई हुआ तो अब एके का सब्सिडरी तो है ना। अरे ऐसे तो फिर पूरे गांव का अप्लाई कर देना बैठ के, ऐसे तो सबको बीमारी फैल जाएगी। वैसा नहीं देखना है, जिसको डायरेक्टली एप्लीकेबल हुआ बस इसका डायरेक्ट रिलेशन चेक करना, उन्हीं को अप्लाई करना। तुम समझ रहे हो क्या? ये नहीं बोलना कि बीबी की वजह से एके को अप्लाई हुआ तो अब एके का तो सब्सिडरी है ना सर डायरेक्ट वाला, तो इसको अप्लाई नहीं, नहीं वो नहीं चेक करना है, वैसे मत देखना। वो लाल बटन दिख रहा है, लाल बटन नहीं दबाना था, बस यही नहीं करना। तुम समझे? तो डायरेक्ट देखना, पहला किसको एप्लीकेबल हुआ, इसको। तो एके को डायरेक्टली खुद एप्लीकेबल नहीं हो रहा है, एके को एप्लीकेबल हो रहा है बिकॉज ऑफ बीबी, एके को एप्लीकेबल हो रहा है बिकॉज ऑफ बीबी। तुम समझ रहे हो क्या? अब समझ में आ गया सर, ध्यान रखना। चलो मैं आगे बढ़ जाऊं, आगे बढ़ जाता हूं। एक और डिस्कशन करना आपके साथ, एक थोड़ा डिटेल डिस्कशन करूं, एडवांस डिस्कशन आपके साथ, थोड़ा बुद्धि लाओगे तो करूंगा। करो ना सर, काहे नहीं करेंगे, करो। आपको पता है जो भी पेरेंट कंपनी होता है, who was the parent company, जैसे A K limited is the parent company, right, ultimate parent. ये जो ए के लिमिटेड है ये पेरेंट कंपनी है। आपको पता है ये दो टाइप के बनाते हैं फाइनेंशियल्स। एक बनाता है एस एफ एस, उसको आप कहते हो स्टैंड अलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स या सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, मतलब बेसिकली अकेले खुद का, अकेले खुद का। और एक ये पेरेंट बनाता है सी एफ एस। सी एफ एस मतलब खुद का अकेले का प्लस जितनी भी सब्सिडरीज है सबके साथ मिलजुल कर बनाएगा एक सी एफ एस, बराबर, मिलजुल कर बनाएगा सी एफ एस। ओके सर, तो ये जो पेरेंट है, एक तो ये एस एफ एस बनाएगा और एक ये बनाएगा सी एफ एस। ओके सर, समझ गए। अब जो पेरेंट को IND AS अप्लाई हो गया ना because of B B limited, because of B B limited apply हो गया पेरेंट को, तो ये पेरेंट है इसको कौन से वाले फाइनेंशियल में IND AS फॉलो करना है, एस एफ एस में कि सी एफ एस में? इसको दोनों में IND AS फॉलो करना है, बोथ एज पर IND AS। तुम समझ रहे हो, बोथ एज पर IND AS। ओनकार वो कवर होएगा आगे जाकर। ओनकार क्या कह रहा है सर, ये एक्स वाई की भी एक नीचे सब्सिडरी होती तो देखो जितना खेला कूदी करना अपन ऐसे कर सकते हैं, बट वो क्वेश्चंस में अपन करेंगे जो आईसीआई क्वेश्चंस है। फिलहाल यहाँ इस एग्जांपल फोकस करो, ठीक है, यस। चलो, तो इनको दोनों बनाना पड़ेगा एज पर IND AS। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, जब ये सी एफ एस बनाएगा ना एज पर IND AS, तो सी एफ एस का मतलब क्या होता है? सी एफ एस का मतलब बेसिकली होता है इसमें पेरेंट कंपनी का भी डेटा आएगा प्लस ऑल सब्सिडरीज का भी डेटा एज पर IND AS ही देना पड़ेगा आपको। आपको सबका सब डेटा लगेगा एज पर IND AS, है ना। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, ये जो एस के लिमिटेड है, एस के लिमिटेड, मैं बोलूं इसको तो IND AS अप्लाई नहीं हुआ था ना, इसको तो IND AS अप्लाई नहीं हुआ था, क्यों? हमने कहा बीबी लिमिटेड की वजह से एसके को अप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि वो फेलो सब्सिडरी है। तो जो एसके है, एसके अपना जो फाइनेंशियल्स है वो एज पर एएस ही बनाएगा। एसके अपना जो फाइनेंशियल्स है वो एज पर एएस, एएस मतलब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बनाएगा। But for the purpose of CFS, SK जब अपना डेटा भेजेगा ना पेरेंट को, इस कंपनी को डेटा भेजना पड़ेगा ना पेरेंट को ताकि पेरेंट बना सके सीएफएस, तो एसके जब डेटा भेजेगा ना पेरेंट को, तो वो डेटा उसको एज पर IND AS सबमिट करना पड़ेगा। आई क्या बात कर रहे हो सर? हाँ, तो मैं लिख देता हूं इधर, सुन लो। ये जो एसके कंपनी है, SK, SK prepares own SFS as per AS, but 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 for CFS purpose, It will send data to parent as per IND AS. उसको डेटा जमा करवाना पड़ेगा एज पर IND AS. तुमको समझा क्या मैं किस डेप्थ में तुमको ले गया? इसके, इससे ज्यादा डेप्थ पॉसिबल नहीं है। तुम समझे मैंने क्या बोला? वापस रिपीट कर दो सर एक बार, मजा आ जाएगा। ये जो एसके है, हमने अभी डिस्कस किया ना, SK being a fellow subsidiary, इसको तो हम अप्लाई नहीं करेंगे बीमारी, ठीक है, तो ये तो एज पर एएस बना रहा है, लेकिन बेचारा जो पेरेंट है, पेरेंट को तो सीएफएस प्रिपेयर करना है एज पर IND AS। तो जब ये सीएफएस बनाएगा ना एज पर IND AS, तो इसको सबका डेटा एज पर IND AS लगेगा। तो ये जो बेचारा एसके है, इसके लिए मेहनत डबल हो गई, इसके लिए मेहनत डबल हो गई, क्योंकि ये अपने अकेले के फाइनेंशियल एज पर एएस बना रहा है, लेकिन जब डेटा भेजने की बारी आएगी ना पेरेंट को, तो एज पर IND AS भी डेटा सबमिट करना पड़ेगा। ठीक है सर, समझ गए। Is this clear to everyone guys? ओ हीरो लोग, ओ मेरे हीरो लोग, तुमको समझ पड़ा? समझ पड़ गया सर। ये ध्यान रखना है, क्वेश्चन में आएगा तो मैं तब तुमसे वापस पूछूँगा, ठीक है? यस सर पूछेंगे। फटाफट से बोलो यस और नो, समझा कि नहीं समझा? यस और नो बोलो जल्दी जल्दी, यस और नो। देखो तुम पूरा यस नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, सिर्फ वाई लिखोगे तो भी चल जाएगा मेरे को, ठीक है, ध्यान रखना। तो आपने इस पे डिस्कशन किया। An entity covered under IND AS as per above will make its parent, subsidiary, associate, joint venture also covered under IND AS. एक ब्रैकेट में एक वर्ड लिख दो ना, फेलो सब्सिडरी नॉट कवर्ड। मेरे ख्याल से this two three words in itself is sufficient, है ना? Fellow subsidiary is not covered, ठीक है। एक किसी ने समझदारी वाली बात की, मेघा ने समझदारी वाली बात की। बताओ क्या समझदारी वाली बात की? मेघा ने पता है क्या कहा? मेघा ने कहा सर ये एसके एक समझदारी वाला काम कर सकता है, भले ही इसको तो बीबी सर की वजह से एप्लीकेबल नहीं हुआ IND AS, बट इसको फिर वॉलंटरी अडॉप्ट कर लेना चाहिए ना IND AS, क्योंकि यार एसके के लिए मेहनत डबल हो रही है। वो पहले बनाएगा एज पर एएस, फिर सीएफएस के लिए भेजेगा एज पर IND AS, तो चुपचाप वॉलंटरी अडॉप्ट कर ले, कर सकता है वो। बट मैं वॉलंटरी अडॉप्शन की यहाँ बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ बात कर रहा हूँ क्या इसको बाय डिफॉल्ट अप्लाई करना चाहिए क्या? द आंसर इज नो। वो तो एसके समझदार रहेगा तो कर देगा वैसा, शुभम के सर समझदार रहेंगे तो कर लेंगे वैसा, ठीक है, बट वो बात की बात है। एनीवेज चलो ठीक है, बट गुड पॉइंट। आगे बढ़ो, मजा आ गया सर, वेरी गुड। आगे बढ़ो ना सर, बढ़ो आगे, काहे नहीं बढ़ते हो, बढ़ो। उसके अलावा सुन लो क्या बोलते हैं, application of IND AS is both for stand alone as well as consolidated financial statements. यह भी आपने डिस्कस किया कि जो पेरेंट है वो दोनों S F S C F S दोनों बनाएगा एज पर IND AS, ठीक है। चलो अब ये जो पॉइंट है ये भी अच्छा पॉइंट है, क्या बोलता है, If parent subsidiary associate joint venture is a bank, insurance या NBFC, then IND AS to such companies is applicable from the respective dates. इसका, इसका तात्पर्य क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, what is the meaning of this sir? देखो अपन अभी किसके लिए डिस्कस कर रहे हैं applicability, we are discussing only for companies other than banks, NBFCs, insurance companies. तो अब मान लो, मान लो इधर मैं लिख देता हूं, चलो ऐसा मान लेते हैं, सपोज ए के पेरेंट है, ठीक है, इसको क्या अप्लाई हो गया, IND AS अप्लाई हो गया, मान लेते हैं, ठीक है। लेकिन अब इसकी एक सब्सिडरी है, मान लो बीबी लिमिटेड, ये बीबी लिमिटेड एक एनबीएफसी है, बराबर, और ये सब्सिडरी है। <coughs> तो नॉर्मली हम क्या बोलते हैं, आपका एप्लीकेबल हुआ तो चलो सब्सिडरी को अप्लाई करो। लेकिन अगर आपकी सब्सिडरी बैंक इंश्योरेंस एनबीएफसी है तो बैंक इंश्योरेंस एनबीएफसी की अलग से डेट दी गई है, बैंक इंश्योरेंस एनबीएफसी की अलग से डेट दी गई है, तो इसके लिए आप रिस्पेक्टिव डेट चेक करना, रिस्पेक्टिव डेट चेक करेंगे। Don't apply IND AS because of AK. मतलब नॉर्मली हम क्या बोलते हैं, सब्सिडरी हो चलो IND AS लगाओ क्योंकि आपके पेरेंट को एप्लीकेबल हो गया है। लेकिन अगर आप सब्सिडरी एक एनबीएफसी हो या इंश्योरेंस हो या बैंक हो, जो भी हो, तो आपके लिए अलग से नीचे डेट है, वो हम पढ़ेंगे, पढ़ा नहीं है, पढ़ेंगे, बराबर। तो आप अपनी रिस्पेक्टिव डेट देखना, आप इनकी वजह से मत अप्लाई कर लेना, ऐसा समझा मैंने क्या बोला? तो अगर इस केस में सपोज फॉर एग्जांपल, ये जो एग्जांपल था, इसमें सपोज बीबी लिमिटेड एक पेरेंट है, अगर ये पेरेंट एनबीएफसी होता तो, तो रिस्पेक्टिव डेट देखेगा ये पेरेंट। अगर ये एक्सवाई बैंक होता तो, तो उस केस में ये बैंक और एनबीएफसी अपनी रिस्पेक्टिव डेट चेक करेंगे, इसकी वजह से वो अपने आप को अप्लाई नहीं करेंगे। अनुभव उसकी बातें अपन करेंगे क्वेश्चन के अंदर, डोंट वरी। तुमको समझा मैंने क्या बोला? यस सर। तो ये लिख के रखना बाजू में। देखो तुम्हें ना मेरी बोली हुई बातें चार पांच दिन बाद भूल जाओगे, लेकिन लिखा हुआ जब रहेगा ना तो लिखा हुआ देखने के बाद मेरा सब बोला हुआ तुमको याद आ जाएगा। तुम समझ रहे हो क्या? चलो, ये लिखे हुए को तुम प्रेम पत्र की तरह यूज करना, ये प्रेम पत्र है तुम्हारा, लव लेटर, जब भी, भी खोल के देखोगे तो एकदम प्यारा प्यारा याद आएगा तुमको सब। <laughs> ठीक है, आगे बढ़ता हूँ। उसके अलावा companies listed on SME exchange are not required to apply IND AS। इसका मतलब क्या होता है? What is the meaning of SME exchange? SME का मतलब होता है स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस। तो है ना, स्टॉक एक्सचेंज भी दो तरह का होता है, एक बड़ी कंपनीज के लिए, एक छोटी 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 कंपनीज के लिए। तो हम क्या बोलते हैं, अगर आप लिस्टेड हो तो फेज टू में फॉल कर जाओगे IND AS अप्लाई करने के लिए, लेकिन अगर आप लिस्टेड हो एसएमई एक्सचेंज के ऊपर, अगर आप लिस्टेड हो एसएमई एक्सचेंज के ऊपर, तो फिर आपको IND AS अप्लाई करने की जरूरत ही नहीं है। क्यों? अरे एसएमई एक्सचेंज पे कौन लिस्टेड होता है? छोटी छोटी कंपनीज, एक करोड़ का टर्नओवर, दस करोड़ का टर्नओवर, ऐसे छोटे छोटे कंपनीज कवर होते हैं उसके अंदर, तो उनको मत अप्लाई करना IND AS। बेचारे वो है ही गरीब, है ना, तो उनको कैसे अप्लाई करोगे, उनको मत अप्लाई करना, ठीक है।
फाइनली क्या बोलता है, कंपेरेटिव्स दोगे ना तो वो भी एज पर IND AS देना। कंपेरेटिव्स का मतलब तुमको समझता है क्या? तो फॉर एग्जाम्पल आपका करंट ईयर जो है it is let's say 17-18, ठीक है। तो आपको पता है हर कंपनी को आपने कभी भी अगर फाइनेंशियल्स देखे होंगे तो एक कॉलम होता है करंट के साथ प्रीवियस ईयर का कॉलम होता है, तो उसको बोलते हैं प्रीवियस ईयर। इसको प्यार से बोलते हैं हम कंपेरेटिव्स। तो अगर आपको IND AS करंट ईयर में एप्लीकेबल हुआ है तो जब करंट ईयर में कंपेरेटिव्स दोगे तो इस कंपेरेटिव्स को भी, इस कंपेरेटिव्स को भी एज पर IND AS देना पड़ेगा। लॉजिकल भी है, तभी तो कंपेरेबल होएगा ना वो। करंट ईयर और प्रीवियस ईयर देने का मोटिव क्या है? करंट ईयर प्रीवियस ईयर देने का मोटिव बेसिकली ये होता है <coughs> कि हम कंपेयर कर सके प्रीवियस ईयर में कितना धंधा किया, करंट ईयर में कितना बिजनेस किया, उसलिए बराबर। तो अगर करंट ईयर में IND AS अप्लाई हुआ है तो कंपेरेटिव पे भी IND AS क्या कर लेना, अप्लाई कर देना ऐसा करके। तुमको समझा मैंने क्या बोला? यस, चलो ठीक है। चलो किसी ने बुद्धि लगाई है, अपने सूरज भाई साहब ने डाउट पूछा है, लेता हूँ। सूरज भाई साहब पता है क्या पूछता है, बोलते सर अगर कोई एसएमई 250 करोड़ के नेटवर्थ पे लिस्टेड हुआ तो? अरे बाबा अगर तुम्हारा नेटवर्थ 250 करोड़ है तो तुम एसएमई हो ही नहीं सकते। एसएमई में आते ही बहुत छोटे छोटे कंपनीज है, उनकी भी डेफिनेशन होती है। आज गूगल करना बैठ के what is the definition of SME, तुमको समझेगा, ठीक है। उन लोग भी थोड़े समझ, देखो तुमको लगता है तुम अकेले समझदार हो, वो डाउट देखा कि सर अगर इसका 250 के ऊपर हुआ तो, अबे तो वो एसएमई होएगा नहीं ना फिर। यस यस अब्दुल्ला एप्लीकेबल हो सकता है। चलो आगे बढ़ो। उसके अलावा जो कंपनी अभी ऊपर कवर नहीं हो पाई वो क्या अप्लाई करेगी, एएस अप्लाई करेगी। क्या अप्लाई करेगी, एएस अप्लाई करेगी, ध्यान रखना। अब ये मैंने किसका डिस्कशन किया, ये मैंने कंपनीज का डिस्कशन किया। अब एक बात ध्यान रखना, एक और चीज लिख रहा हूं, अगर आप प्रोप्राइटर हो, प्रोप्राइटर समझता है, प्रोप्राइटरशिप फर्म या पार्टनरशिप फर्म है, अगर आप प्रोप्राइटर या पार्टनरशिप फर्म में हो, फर्म को IND AS नहीं अप्लाई होता है, फर्म को एएस अप्लाई होता है। शब्द देखो क्या यूज किया, कंपनीज। क्या बोलते कंपनी, तो कंपनी बोला है, तो कंपनी में फर्म वगैरह नहीं आता है, तो इसका कितना भी हो टर्नओवर, कितना भी हो कुछ भी, आप एएस अप्लाई करना, ध्यान रखना। सर अगर हम प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो आप कोई भी कंपनी हो, कंपनी अप्लाई कर सकते हैं IND AS, फर्म नहीं अप्लाई कर सकता। सर फर्म बोलता है कि मेरे को वॉलंटरी अडॉप्ट करना है, वॉलंटरी, किधर ऐसा बोला कि फर्म कर सकता वॉलंटरी? नहीं कर सकता, सिर्फ कंपनीज कर सकते हैं वॉलंटरी, फर्म नहीं कर सकता।
तुम समझा मैंने क्या बोला? यस सर। चलो क्लियर है वाला पार्ट क्या? ठीक है। और टेंशन मत लो, मुझे पता है जब पढ़ते हैं ना अपन, जब मैं पढ़ाता हूँ तो बीच बीच में आपको बहुत डाउट्स आ सकते हैं। मैं ऐसा बोलूँगा थोड़ा पेशेंस रखना, जब मैं वो पूरा कंसेप्ट कर लूँगा, जब क्वेश्चंस करा दूंगा तो ऑटोमेटिक आपके मैक्सिमम डाउट सॉल्व हो जाएंगे। फिर भी रह जाते हैं ना तो आप मेरे से पूछ सकते हो लेक्चर के एंड पे, या जो भी Telegram ग्रुप वगैरह वहाँ पूछ सकते हो। देखो मैं लेक्चर के बीच में ना, जैसे मेरा फ्लो बना हुआ है ना, तो मैं थोड़ा रिफ्रेन करता हूँ कि मैं कुछ क्वेरी लूँ मेरा फ्लो के बीच में, क्योंकि मेरा फ्लो टूट जाएगा फिर। तो या तो मैं पूरा फ्लो खत्म होगा उसके बाद आपके देख लूंगा क्वेरीज, या फिर अपन एक और चीज़ कर सकते हैं, जब लेक्चर खत्म होगा वहाँ एंड पे भी आप मेरे से पूछ लेना अगर अनसॉल्व रह गई तो, टेंशन मत लो, ठीक है, ध्यान रखना। तुमको समझा मैंने क्या बोला? चलो ठीक है, मैं आगे बढ़ सकता हूँ क्या? आगे बढ़ो सर, ठीक है। तो ये मैंने किसके लिए डिस्कस किया? कंपनीज के लिए डिस्कस किया। मैं आपसे कुछ सवाल पूछ लूँ? कुछ सवाल पूछूं आपसे मैं? पूछो ना सर, ठीक है। सर किसने एलएलपी पूछा है? अबे एलएलपी हो कोई भी हो, नहीं अप्लाई कर सकता IND AS हो, ठीक है। चलो अब एक सवाल पूछ रहा हूँ मैं आपसे, कंपनीज के केस में वॉलंटरी एडॉप्शन की डेट क्या थी? मुझे फटाफट से आंसर करना, मैं टेन सेकंड में आपका ओरल टेस्ट ले रहा हूँ, ठीक है। कंपनीज के केस में वॉलंटरी एडॉप्शन की डेट क्या थी? Very good answer, first April fifteen थी, ठीक है। वॉलंटरी एडॉप्शन में कोई नेटवर्थ वगैरह चेक करने का जरूरत है? नहीं, सिर्फ कंपनी हो गए तो वॉलंटरी अडॉप्ट कर सकते हो। Second, voluntary mandatory phase one, mandatory phase two, कैसे याद रखोगे? फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, ठीक है। तो फेज वन में आता है फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से, बट फेज वन में क्राइटेरिया क्या था? फेज वन में नेटवर्थ क्राइटेरिया क्या था? Very good answer, greater than equal to five hundred crore. आप मुझे सिर्फ फाइव हंड्रेड लिखोगे तो भी मेरे को समझ जाता, बराबर। तो अगर आप लिस्टेड हो या अनलिस्टेड हो, फेज वन में भेदभाव नहीं है लिस्टेड अनलिस्टेड के बीच में, आप कोई भी कंपनी हो, नेटवर्थ चेक करेंगे आपका, अगर फाइव हंड्रेड या उससे ऊपर है, ग्रेटर देन इक्वल टू फाइव हंड्रेड, तो उस केस में आप फेज वन में फॉल कर जाओगे, ठीक है। फेज टू में कब आओगे? जब या तो आप लिस्टेड हो, फुल स्टॉप, लिस्टेड हो मतलब बाय डिफॉल्ट फेज टू में है ना। अगर आप लिस्टेड नहीं हो, अनलिस्टेड हो, तो उस केस में नेटवर्थ चेक करेंगे, it should be how much? Perfect answer, greater than equal to two fifty crore, ठीक है, ओके। तो ये ध्यान रहेगा आपको इतना, fifteen, sixteen, seventeen, voluntary, mandatory, mandatory, बराबर, ठीक है। अब, अब एक बात ध्यान रखना, नेटवर्थ किस दिन से चेक करना शुरू करेंगे? नेटवर्थ बताओ, नेटवर्थ कब से चेक करना शुरू करेंगे? अरे हाँ हाँ, कब से करेंगे? फर्स्ट थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन से शुरू करेंगे, उस, उस दिन से शुरू करेंगे, ठीक है। तो थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन, फिफ्टीन या सिक्सटीन, मतलब फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन के पहले, फेज वन आने के पहले किसी भी फाइनेंशियल ईयर में अगर पांच सौ के ऊपर गया, फेज वन में अप्लाई हो जाएगा, और IND AS once applicable always applicable, ठीक है। उसके अलावा अगर आपको अप्लाई हुआ तो आपके रिश्तेदारों को, parent, subsidiary, associate, joint venture सबको अप्लाई कर देना, लेकिन फेलो सब्सिडरी यहाँ कवर मत करना, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा अगर आपकी parent, subsidiary, associate, joint venture कोई एनबीएफसी, बैंक या इंश्योरेंस कंपनी है, तो उस केस में इनके लिए आप उनकी रिस्पेक्टिव डेट देखना, इनकी वजह से मत अप्लाई कर देना। बस इतना बेसिक बेसिक स्टफ आपको ध्यान रहेगा।
पहली बार पढ़ा, रिवाइज किया, कॉन्फिडेंस बिल्ड हुआ, हाँ सर समझ गया, ठीक है। एक बात ध्यान रखना, मैं चाहूँ तो हर एक पॉइंट के ऊपर आधा आधा घंटा स्पेंड कर सकता हूँ, but it is not worth it, worth नहीं है, है ना, it is not worth it, ठीक है, ध्यान रखना। तो जितना मैं डिस्कशन करा रहा हूँ उतने पे स्टिक रहना, क्योंकि बात हो सकती है ना यार, हर एक चीज के ऊपर अपन आधा घंटा बात कर सकते हैं। जैसे एसएमई का डेफिनेशन डिस्कस कर सकते हैं बैठ के अपन, डजंट मेक एनी सेंस, बराबर, क्योंकि आपके लिए ना सब पढ़ना भी है, लेकिन लिमिटेड टाइम में सब पढ़ना है आपको, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि आपका एक ही पेपर है, FR का एक पेपर देने जा रहे हो क्या, नहीं ना, बहुत पेपर है ना पढ़ने को, तो ध्यान रखना, ठीक है। यस सर, समझ गए, बहुत ही मजा आ गया सर। क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं आपको? क्या मैं आगे बढ़ू guys? Are you ready guys? Yes sir, चलो आगे बढ़ो sir. For banking companies, insurance companies and NBFCs, अब इसकी बात कर लेते हैं, इनको कब से अप्लाई होएगा। तो ये तो बड़ा सिंपल है, ये तो बहुत ही सिंपल है, क्या बोलते हैं सुन लो। बैंकिंग के इंश्योरेंस के लिए इनको अप्लाई वैसे होने वाला था, बट इनकी एप्लीकेशन डिफर कर दी, defer the implementation until further notice. ये पढ़ के सबसे ज्यादा खुशी होती है स्टूडेंट लोग को, अच्छा हुआ सर, मजा आ गया। <laughs> अच्छा है सर, मतलब बैंकिंग और इंश्योरेंस को अप्लाई होना चाहिए था IND AS, बट वो बोला कि अब हम डिफर कर देते क्योंकि इतना ईजी नहीं इनके लिए अप्लाई कर पाना, तो बोलते हैं डिफर्ड अंटिल फर्दर नोटिस, मतलब इनकी कोई डेट ही नहीं है, खत्म कहानी। <laughs> अब आता है एनबीएफसी। तो एनबीएफसी में देयर इज नो वॉलंटरी, आप देखोगे तो वॉलंटरी मिसिंग है, ठीक है। एनबीएफसी में सिर्फ और सिर्फ फेज वन फेज टू है, ठीक है। एनबीएफसी में क्या है, सिर्फ phase one phase two. Phase one कब से चालू होता है? Phase one starts from first April eighteen and phase two starts from first April nineteen. अब एनबीएफसी के लिए क्राइटेरिया क्या है? वो क्राइटेरिया देखो आप सेम है, listed unlisted NBFC having net worth greater than equal to two fifty crore, sorry five hundred crore. फिर फेज टू में कौन है? All listed full stop, unlisted having net worth greater than equal to two fifty crore. तो ये पार्ट सेम है, सिर्फ डेट अलग है, फेज वन फेज टू की डेट अलग है। अब सर हम डेट कैसे याद करेंगे? एकदम सिंपल है, एकदम सिंपल है। देखो आप समझ तो गया, लेकिन याद भी तुम्हारा भाई करवाएगा। कैसे याद करेंगे? एक ट्रिक है, दे दूं क्या? दे दूं क्या सर? दे दो सर, कह दो ना, कह दो ना, यू आर, अरे दो ना सर, गाना गा रहे हो, सुन लो सुन लो मेरी बात सुनो फटाफट, बहुत ईजी ट्रिक है। तुमको ऐसे याद रखना है, fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen, fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen. Fifteen क्या था? कंपनी का वॉलंटरी। सिक्सटीन क्या था? कंपनी का मैंडेटरी फेज वन।
सेवनटीन क्या था? कंपनी का मैंडेटरी फेज टू। एटीन क्या है? एनबीएफसी का फेज वन। और नाइनटीन क्या है? एनबीएफसी का फेज टू। मतलब एनबीएफसी कहता है कंपनी को, अरे जहां तुम खत्म होते वहां हम शुरू होते हैं, जहां तुम खत्म होते उसके बाद हम शुरू होते हैं। अच्छा ये नाइनटीन होना चाहिए ना, हाँ, नाइनटीन कर दो उसको लास्ट में, यस। तो एनबीएफसी क्या कहेगा? जहां तुम खत्म होते वहां हम शुरू होते हैं। तो लिखा करो फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, तुम समझ रहे हो? तो fifteen company voluntary, sixteen company mandatory, seventeen company mandatory. NBFC में वॉलंटरी नहीं है, बैंक इंश्योरेंस एनबीएफसी को वॉलंटरी एप्लीकेशन अलाउड ही नहीं है, वो आप नीचे पढ़ेंगे, नीचे भी लिखा है वो चीज। वॉलंटरी एडॉप्शन इनको एप्लीकेबल नहीं है, वॉलंटरी एडॉप्शन सिर्फ और सिर्फ कंपनीज कर सकती है, bank insurance NBFC voluntary adoption नहीं कर सकती है। तो इनके लिए एटीन नाइनटीन से फेज वन फेज टू है। सर फेज वन में क्या आएगा? वो तो सेम है दोनों के लिए, फेज वन यहां का जो था वही यहां का है, फिर phase two same all listed, फिर unlisted net worth greater than equal to two fifty, same है वो, क्राइटेरिया सेम है। याद रहेगा अभी हीरो लोग? अरे मेरे हीरो लोग याद रहेगा ये, ठीक है। इसको कह देना एफ आर भी देखिए एक्सक्लूसिव। ऐसा जब भी मैं विशेष टिप्पणी दिया करूंगा तो मैं कह दूंगा एफ आर भी देखिए एक्सक्लूसिव, है ना। चलो बढ़िया है। एक के है भाई साहब, ये क्या है सर, ये क्या गाया आपने? एक के है भाई साहब, एक के भाई साहब मतलब एक के है भाई साहब, समझ गए ना तुम, ठीक है छोड़ो सब आगे। अब एनबीएफसी में भी नेटवर्थ चेक करना है, यहां कब से शुरू करेंगे चेक करना? तो बोलता है यहां आप शुरू करना चेक करना from thirty first March sixteen and thereafter. तो कंपनीज में अपन शुरू कर रहे थे फोर्टीन से, ठीक है, यहां आप शुरू करोगे सिक्सटीन से। सर ऐसा क्यों? अरे सिंपल है ना, कंपनी का फेज वन था फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से, तो इसके दो साल पहले शुरू किया। एनबीएफसी का फेज वन एटीन से, तो इसके दो साल पहले देखोगे तो थर्टी फर्स्ट मार्च सिक्सटीन होता है, ध्यान रखना। तो इसका अपन यहां से शुरू करना चेक करेंगे, ओके। उसके अलावा voluntary adoption of Ind AS is not allowed in case of banks, insurance, NBFC, ध्यान रखना यहाँ वॉलंटरी एडॉप्शन अलाउड नहीं है, ठीक है, voluntary adoption is not allowed. आगे फिर urban cooperative banks and regional rural banks are not required to apply Ind AS. इसका मतलब क्या है? बैंक्स को तो वैसे भी अब तक एप्लीकेबल नहीं हुआ है, बट बाय चांस फ्यूचर में जब बैंक्स को एप्लीकेबल होगा तो ये जो छोटी मोटी बैंक होती है ना, आपके घर के बाहर भी होगी, कोऑपरेटिव बैंक बहुत सारी होती है, अपने गली गली वाले बैंक होते हैं ना, छोटे छोटे बैंक, तो ये सब बैंक को आप IND AS अप्लाई करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आगे <coughs> आगे holding subsidiary joint venture associate of banks, insurance, NBFCs, है ना, shall also apply Ind AS from said date. मतलब अगर आप सपोज एनबीएफसी हो, एक लिमिटेड एनबीएफसी है, ठीक है, अब ये पेरेंट है, मान लो इसकी एक सब्सिडरी है बीबी लिमिटेड। अब अगर बीबी लिमिटेड भी एनबीएफसी है तो बस अगर पेरेंट को एप्लीकेबल तो इसको भी एप्लीकेबल, ऐसा तुम समझे क्या? पेरेंट को एप्लीकेबल तो इसको भी एप्लीकेबल। लेकिन सर अगर बीबी लिमिटेड एनबीएफसी नहीं होता, नॉर्मल कंपनी होता तो, तो फिर आप तो अपनी रिस्पेक्टिव डेट देखना। देखो सिंपल है, अगर आपका रिश्ता सेम नेचर का है, आप भी एनबीएफसी ये भी एनबीएफसी, तो फिर सबको एप्लीकेबल वैसा वाला। अगर आप एनबीएफसी और ये कंपनी, फिर आपकी वजह से उसको अप्लाई मत करना, फिर रिस्पेक्टिव डेट चेक करना उनके लिए, वो तो अपने को पता है, अपन पढ़ भी चुके ऊपर, ठीक है। उसके अलावा लास्ट में बोलता है कंपेरेटिव भी देना पड़ेगा एज पर IND AS, कंपेरेटिव भी देना पड़ेगा एज पर IND AS। आखिर में ये हो गया, ये हो गया, तुमको समझा? ये तो बहुत सिंपल था, तो इसमें आपको सिर्फ ये याद रखना है, दैट्स इट, और कुछ याद रखने की जरूरत ही नहीं है इसके अंदर, ठीक है। अब आता है IND AS for mutual funds. Mutual fund में टाइप ऑफ कंपनी है ना, अब ये पहले बात नहीं करता था आईसीएआई, ये न्यू सिलेबस में डाला है पैराग्राफ, ठीक है, कि भाई म्यूचुअल फंड को भी IND AS एप्लीकेबल हो गया, पता है कब से? फर्स्ट अप्रैल 23 से है। हाँ, एमसीक्यू के लिए काम का हो सकता है कि म्यूचुअल फंड को IND AS अप्लाई करना है, हाँ कब से? फर्स्ट अप्रैल 23 से, है ना। इसका इन्होंने फॉर्मेट वगैरह भी दिया हुआ है, also provide specific format, circular issue किया था, वो आपके लिए काम का नहीं है, आपकी किताब में सिर्फ इतना ही दिया हुआ है, तो आपको इतना ध्यान रखना है सिर्फ कि म्यूचुअल फंड के लिए भी आ चुका है भाई साहब, तो इनका भी शादी करने का समय आ गया है। चलो ठीक है, तुमको समझा ये वाला पार्ट क्या हीरो लोग? तो रोड मैप मोटा मोटी खत्म हो गया। अब मैं आपसे एक सवाल पूछूं, एक, एक ऐसे पूछूं सवाल, चेक करूं तुम्हारा दिमाग चल रहा है कि नहीं चल रहा है। एक गाइस प्लीज एक सवाल पूछो ना सर, देखो आप मना करोगे तो भी पूछोगे ही सर, तो पूछ ही लो। सुनना मेरी बात, मैंने कहा कहा आपको, हमने हर जगह कहा हमको नेटवर्थ चेक करना है, हमको नेटवर्थ चेक करना है, एनबीएफसी में भी हमको नेटवर्थ चेक करना है, है ना, हमको नेटवर्थ चेक करना है, ठीक है। जब नेटवर्थ चेक करते हो ना तो आपको ऑडिटेड फाइनेंशियल के नेटवर्थ चेक करने होते हैं, ठीक है, ऑडिटेड फाइनेंशियल्स के। एनीवेज, अब मुझे एक बात बताओ, नेटवर्थ का कैलकुलेशन एज पर एएस अलग है और एज पर IND AS अलग है। मैं बता रहा हूँ, पूछ नहीं रहा हूँ आपको, ठीक है। नेटवर्थ का कैलकुलेशन एज पर एएस अलग है, एज पर IND AS अलग है। जब मैं ये कहता हूँ कि नेटवर्थ चेक करो, तो मैं कौन सा वाला नेटवर्थ चेक करूंगा to apply, to check whether IND AS is applicable और नॉट। IND AS एप्लीकेबल है या नहीं है ये चेक करने के लिए मैं कौन सा नेटवर्थ देखूंगा, एएस वाला नेटवर्थ देखूंगा या IND AS वाला नेटवर्थ देखूंगा। सो, जब मैं कहता हूं ना, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कहा थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन का नेटवर्थ चेक करो, तो ये नेटवर्थ एएस वाला चेक करूंगा या IND AS वाला चेक करूंगा, बुद्धि ला के बताओ। तो नीलम ने कहा एएस, हरीश ने कहा एएस, अनुभव ने कहा एएस, आशी ने कहा IND AS, नेहा ने कहा IND AS और निकिता ने कहा IND AS, तन्वी ने कहा एएस, विनोद ने कहा एएस, तुषार ने कहा एएस, दिव्या ने कहा IND AS, अर्पित ने कहा एएस, अंशिका ने कहा एएस, ठीक है, मनीष ने कहा एएस, तुषार ने कहा एएस, वेरी गुड, गौरंग ने कहा IND AS, राज ने कहा एएस, ठीक है। अब बुद्धि लगाओ बाबा, तुम्हारे पास IND AS का नेटवर्थ कहां से आएगा? तुम तो खुद ये चेक कर रहे हो, तुम तो खुद ये चेक कर रहे हो कि IND AS अप्लाई करूं कि नहीं करूं। तो IND AS अप्लाई करूं कि नहीं करूं, उसके लिए तुम्हारे पास नेटवर्थ एएस का ही एप्लीकेबल है। तुमको net worth as per audited financial check करना होता है, है ना। तो उसमें तो net worth as per AS ही बनाया ना फिलहाल, अभी थोड़ी ना IND AS अप्लाई करके बैठे हो। हम तो चेक कर रहे हैं कि IND AS अप्लाई करूं कि नहीं करूं, तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपके पास नेटवर्थ एएस वाला ही एप्लीकेबल है, IND AS का एप्लीकेबल नहीं है मुन्ना लोग। तो भूल से भी बोल मत देना एग्जाम में किसी को IND AS, तुम समझ रहे हो क्या? हाँ, तो net worth as per AS वाला चेक करेंगे। अच्छा ये सब भी होता है क्या? तो लिख दो इधर, नेटवर्थ चेक करेंगे as per AS and not IND AS। अब IND AS तो अप्लाई नहीं हुआ अब तक ना, यस, चलो ठीक है, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो सर, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। अब नेटवर्थ का कैलकुलेशन दिया हुआ है, कैसे निकालते हैं नेटवर्थ, देखो क्या क्या करवा रहे हैं अपने से, एक बार सिर्फ रीड कर लो तो भी तुमको समझ जाएगा। उसमें बोलता है पेड अप शेयर कैपिटल आएगा, प्लस जितने भी रिजर्व्स है वो आएंगे, प्लस सिक्योरिटी प्रीमियम आएगा, लेस अक्यूमुलेटेड लॉसेज आएगा, मतलब किसी साल में अगर आपका रिजर्व्स नेगेटिव है तो वो लेस कर देना, डिफर्ड एक्सपेंडिचर कुछ भी रहेगा या मिसलेनियस एक्सपेंडिचर रहेगा तो वो भी लेस कर देना, है ना। कभी कभी होता है ना अपन कोई कंपनी इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस इंकर करते हैं जो राइट ऑफ पाँच साल में करने वाले होते हैं, तो अगर वो सब दिख रहा है आपके कोई डिफर्ड एक्सपेंडिचर के नाम से या इस नाम से, तो आप उसको लेस कर देना, ठीक है, ध्यान रखना। अब उसके अलावा एक और बात ध्यान रखने वाली है कि net worth does not include reserves created out of revaluation of assets. What is the meaning of this? शायद आपने एक एएस पढ़ा होगा, AS ten. AS ten में AS ten was PP, जैसे अपने IND AS में इट इज IND AS 16, नहीं पता अज्यूम कर रहा हूँ, बट एएस में था AS ten PP होता था ऐसा कुछ। तो क्या होता था, जब आप पीपी को फेयर वैल्यू के ऊपर लाते थे ना, फेयर वैल्यू पे, तो आपके रिजर्व्स में एक रीवैल्यूएशन प्रॉफिट बुक होता था। आपके रिजर्व्स में एक रीवैल्यूएशन प्रॉफिट बुक होता था। अगर ऐसा कोई पीपी के ऊपर क्रिएट किया गया रीवैल्यूएशन रिजर्व है तो उसको कंसिडर नहीं करना है। कंसिडर नहीं करना मतलब उसको लेस मत करना, उसको इग्नोर करना। क्या करना, उसको इग्नोर करना। जो तुमको तुम्हारी एक्स करती है ना, क्या करती है, इग्नोर, वो करना। सर दुखती नस पर हाथ मत रखो, ठीक है, बस वही करना है तुमको। क्या करना है, इग्नोर करना है। तो अगर नहीं भी पता रहेगा ना, AS ten छोड़ दो। बोलेंगे सर हम तो पैसे देके पास हुए सर, हम तो ऑप्शन में छोड़ के आए थे, तो कोई बात नहीं, सिर्फ नाम याद रख लो फिलहाल के लिए। अगर ऐसा कोई भी रीवैल्यूएशन रिजर्व के नाम से कुछ दिखा तो उसको इग्नोर करना, ठीक है, ठीक है सर, इग्नोर कर देंगे उसको, तो कंसिडर मत करना उसको, ठीक है। इसी बात पे अपने सारे कंसेप्ट्स रोड मैप वाले चैप्टर के हो जाते हैं खत्म। क्या तुमको यहां तक समझ में आता है क्या? देखो मैं ये नहीं बोलता हूँ कि तुमको हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी आती है कि नहीं आती है, कभी भी पहली बार में वो नहीं आ सकती और मैं एक्सपेक्ट भी नहीं करता वो। तुमको फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटी परसेंट भी समझ गया ना, बाकी अपन जब क्वेश्चन करेंगे क्लैरिटी बढ़ेगी, जब अपन फिर रिवाइज करेंगे क्लैरिटी बढ़ेगी, फिर अपन घाप घर पे खुद रिवाइज करोगे और क्लैरिटी बढ़ेगी, वैसा, ठीक है, यस।
Yes you can say that Divya, but वैसा मत करो, ऐसा ही करो, ठीक है। चलो ओके, समझ गया सर, ठीक है, आगे बढ़ सकता हूं मैं अब। सर मीठे मीठे क्वेश्चन हो जाए तो मजा आ जाए, तो सरक सरक नहीं करना भाई, क्वेश्चन करो, आ जाओ क्वेश्चन करेंगे। अरे भाई तुमको क्या बताया था मैंने, तुम्हारा भाई सिर्फ कंसेप्ट करा के नहीं छोड़ेगा तुमको, क्वेश्चन भी कराएगा, ठीक है। आ जाओ, Introduction to IND AS, ये नए नए क्वेश्चन ना, ताजा ताजा इसे ऐड किया है न्यू सिलेबस में, ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर वन क्या बोलता है, फटाफट से बात करेंगे, फालतू टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। क्या बोलता है सुन लो। Following is a snapshot of audited balance sheet of company A of thirty first March fourteen, ठीक है। ऑडिटेड बैलेंस शीट है, company A's equity share listed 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 listed, देखो लिस्टेड है तो अगर मीट ना भी करे तो भी फेज टू में तो आ ही जाएगा। अब चेक करना है फेज वन में आई के नहीं आए, फेज वन में आई कि नहीं आए वो चेक करना है, ठीक है। <coughs> आ सब वो सब अपन बाद में समझेंगे, ठीक है। फिलहाल जो मेन काम की बात है उस पर फोकस कर लेते हैं। आ जाओ, तो लिस्टेड है। अब क्या क्या दिया हुआ देखो, capital, premium, reserve, revaluation reserve, revaluation reserve, पता है क्या करना है ना इसका, profit and loss, liabilities, fixed asset investment, miscellaneous expenditure not written off. As per the road map which phase will company A fall into. इसके लिए पहले नेटवर्थ निकालो, खुद से नेटवर्थ निकालो फटाफट से, जल्दी जल्दी, टाइम स्टार्ट्स नाउ, ठीक है। अगर आपकी कुछ भी क्वेरी रह गई है ना, थोड़ा सा पेशेंस रखो, जब मेरा चैप्टर हो जाएगा तो मैं आपको दूंगा फाइव सेवन मिनट्स, तो आप तब मुझसे पूछ लेना, ठीक है। यस, चलो नेटवर्थ निकालो फटाफट से। किसी ने मुझे कहा फाइव जीरो फाइव, क्या मैं चेक कर लूँ क्या फटाफट से? तो कैसे निकालेंगे net worth? Capital plus premium plus general reserve, revaluation reserve ignore करना, ignore, plus profit and loss और मिसलेनियस एक्सपेंडिचर अपन करेंगे माइनस। तो 160 प्लस 200 प्लस 150 प्लस 75 माइनस 80, तो मेरे ख्याल से मुझे आता है 505। कब का नेटवर्थ है? थर्टी फर्स्ट मार्च 14 का है। तो याद है 14, 15, 16 कभी भी मीट हुआ कौन से फेज में फॉल करेंगे राजा लोग? फेज वन में फॉल करेंगे। कहां फॉल करेंगे सर? फेज वन में। फेज वन मतलब कौन सा डे? सर डे याद नहीं आ रहा है, डे याद नहीं आ रहा है। अरे वो टाइमलाइन बना लो भाई, टाइमलाइन। क्या टाइमलाइन? 15, 16, 17, 18, 19। 15 में था कंपनी का वॉलंटरी, 16 में था कंपनी का मैंडेटरी वाला फेज वन। अरे फर्स्ट अप्रैल 16 से सर याद आ गया हमको। Simple. Will your answer change if company A is unlisted? जल्दी से मेरे को बताओ, अगर ये अनलिस्टेड होती तो क्या मेरा जवाब अलग होता? Very good, the answer is no. मेरा जवाब सेम ही होता। क्यों? अरे फेज वन में तो हम लिस्टेड अनलिस्टेड में भेदभाव ही नहीं करते ना। तो will your answer change? Will your answer change? No.
स्टिल आप फेज वन में ही फॉल करोगे, क्योंकि फेज वन में हम लिस्टेड अनलिस्टेड को भेदभाव नहीं करते, हम दोनों के लिए नेटवर्थ चेक करते हैं। Very good answer everyone. So very good Harish, Megha, Darshan, Pallavi, Lakhan, Mansi, Neha, very good यार, very good Karan, very good, बहुत शानदार काम, तुम क्या मस्त काम करते हैं मकसूद भाई, खत्म हो गया ये, है ना। चलो आगे बढ़ू मैं। अब मैं ये सब टाइम खोटी नहीं करना, ये सब वर्ड बाय वर्ड रीडिंग करने में, वो सब घर पे करोगे तो भी चलेगा, नहीं करोगे तो भी चलेगा, टू बी वेरी ऑनेस्ट, तुम यहाँ ध्यान दो बस। इलस्ट्रेशन नंबर टू फटाफट से देख लो क्या बोलता है। Let's say in illustration number one the balance of profit and loss is negative three seventy five. इसका मतलब क्या है, मान लो ये पॉजिटिव सेवेंटी फाइव के बदले अगर ये नेगेटिव थ्री सेवेंटी फाइव होता तो क्या होता, तो नेटवर्थ निकालो ना गाइस। अगर ये पॉजिटिव सेवेंटी फाइव के बदले नेगेटिव थ्री सेवेंटी फाइव होता तो क्या होता, तो बाकी सब सेम है, सिर्फ ये नेगेटिव थ्री सेवेंटी फाइव हो जाएगा। तो निकालो ना नेटवर्थ कितना बचता, one sixty plus two hundred plus one fifty minus three seventy five minus eighty. तो ओ हो हो हो, तो फिर तो नेटवर्थ मेरी सिर्फ और सिर्फ आ रही है फिफ्टी फाइव करोड़। कितनी कम नेटवर्थ आ रही है ना गाइस मेरी, यस, तो नेटवर्थ आ रही है सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी फाइव करोड़। अब मुझे बताओ क्या मैं अप्लाई करूंगा, तो वो बोलता है इलस्ट्रेशन नंबर वन का कंटिन्यूएशन है। इलस्ट्रेशन नंबर वन में हम कौन से कंपनी थे, हम लिस्टेड कंपनी थे। तो क्या आप फेज वन में फॉल करोगे इस चिंदी नेटवर्थ से? द आंसर इज नो, आप तो फेज वन में फॉल नहीं करोगे ना। लेकिन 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 क्योंकि मैं लिस्टेड हूं तो मैं बाय डिफॉल्ट कौन से फेज में फॉल करूंगा? तो नेहा ने मेरे को सबसे पहले आंसर किया है सर, भूषण ने भी आंसर किया है सर, आप फेज टू में तो फॉल कर ही जाओगे, बिकॉज फेज टू में तो आप लिस्टेड होते ही फॉल कर जाते हो। और फेज टू अप्लाई कब से होता है? फेज टू बेवकूफों की तरह फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन मत बोलना, इट इज फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन। ना याद है तो टाइम में बना लिया करना, fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen, fifteen company का वॉलंटरी, सिक्सटीन कंपनी का मैंडेटरी फेज वन, सेवनटीन कंपनी का मैंडेटरी फेज टू। सर मजा आ गया एकदम, फटाफट आपने करवा दिया हमको, मजा आ गया। तुमको समझ में आया हीरो लोग? ठीक है, आगे when IND AS should be applicable to company A, तो हमने कहा फेज टू। आगे बोलता है will your answer change if company A is unlisted, क्या मेरा जवाब बदलेगा अगर ये अनलिस्टेड होती तो? हाँ सर हाँ, मेरा जवाब बदलेगा। क्यों? क्योंकि अगर अनलिस्टेड होती तब तो भाई साहब तुम फेज वन में भी फॉल नहीं करते, तुम फेज टू में भी फॉल नहीं करते, तो यस मेरा जवाब अलग होता, तब तो आपको IND AS अप्लाई ही नहीं होता, IND AS not applicable. Very good guys, तुमको मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? मैं तो कहता हूँ आईसीआई को लिखते पत्र और बोलते सौ मार्क का ये पूछ लो हमको, हम समझ चुके हैं सर, सौ मार्क का पूछो, खत्म करो सर, फटाफट लो। <laughs> आईसीआई को देखो, तुम अगर मुझे बनाओगे ना आईसीआई का प्रेसिडेंट, तो मैं पूछता हूँ सौ मार्क का, बताओ बना रहे हो क्या? नहीं बना रहे, चलो छोड़ो। एनीवेज आगे बढ़ू, आगे बढ़ो सर। अब एक आध दो छुट्टे पुट्टे क्वेश्चन है, घर पे ट्राई करोगे? चलो मैं ही करवा देता हूँ, तुम क्या ही करोगे घर पे, फटाफट से देख लो इधर। The net worth of company B, an unlisted company, is rupees six hundred crore, okay, on thirty first March fourteen. तो थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन पे नेटवर्थ आपकी हो गई छह सौ करोड़। अब आप अनलिस्टेड हो, भाई साहब हमको क्या फर्क पड़ता है? आपको थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन कहीं भी, भी आपका नेटवर्थ ऊपर गया तो क्या करेंगे बताओ, बताओ ना, मस्त क्वेश्चन है, बताओ ना कब से अप्लाई करूं? अरे वाह वेरी गुड, फेज वन में अप्लाई करो सर, फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन। अब इन लोग है ना तुमको है ना येड़ा समझते हैं, देखो क्या करते हैं तुम्हारे साथ, बोलते हैं however due to losses net worth of the company was four hundred thirty first March fifteen. बोलता है नेटवर्थ आगे जाकर फोर हंड्रेड हो गई थर्टी फर्स्ट मार्च फिफ्टीन में। बोलता है गिर गई नेटवर्थ मेरी, नेटवर्थ मेरी गिर गई। अब बताओ क्या मैं ऐसा बोल दूं क्या फ्यूचर में नेटवर्थ गिर गई तो अब मत अप्लाई करना IND AS, ऐसा बोलूं क्या मैं? अरे ना मुन्ना ना, it is not relevant, not relevant. Why why? Very good answer. किसने बोला ये? IND AS once applicable always applicable. सबसे पहले मोहित ने मेरे को आंसर किया है, बराबर क्या? क्यों? IND AS once applicable, एक बार शादी हो गई तो भाई साहब एनिवर्सरी का गिफ्ट हर साल देना ही पड़ेगा। एप्लीकेबल ऑलवेज एप्लीकेबल। एक बार शादी हो गई, अगली बार अगले एनिवर्सरी पे झगड़ा ही क्यों ना हो जाए तुम्हारा, गिफ्ट तो देना पड़ेगा। अब समझ में आ गया सर। <laughs> ठीक है, can I proceed further? Yes sir, proceed further. Illustration number four फटाफट से देख लो क्या बोलता है। Net worth of company C was 400 crores on 31st March 14. However, net worth of company was 631st March 15. 15 में हो गया 600। आपको याद है 31st मार्च 14 हो, 31st मार्च 15 हो या 31st मार्च 16 हो, इनमें से कभी भी अगर नेटवर्थ ऊपर हो गया 500 के तो फेज वन में ही फॉल करोगे और फर्स्ट अप्रैल 16 से ही अप्लाई करोगे। तो आपका यहां हो गया 600 करोड़ नेटवर्थ, बराबर। तो कभी भी अगर 500 के ऊपर गया इन तीन में तो फेज वन में फॉल करोगे। एग्जाम्पल जबरदस्त है सर, थैंक यू। चलो, किसी ने कहा डिवोर्स भी तो कर सकते हो सर। अरे डिवोर्स करोगे मतलब यहां भी तो तुम कंपनी बंद कर सकते हो ना, तो बंद कर दो कंपनी, फिर मत अप्लाई करना IND AS। <laughs> ठीक है, चलो क्लियर है वाला पार्ट, क्या समझ गए सर? वेरी गुड। तो फोर भी हो गया, मजा ही आ गया सर। वो तुमको है ना बहुत भारी भारी वर्ड दिखेंगे, I T F G, bulletin number one, ये सब एग्जाम में देने का जरूरत नहीं होता है। अच्छा काफी लोग बच्चे ये भी पूछते हैं मुझे, सर वर्ड टू वर्ड देना पड़ेगा ना? चलो मैं बोलता हूँ कर ले याद वर्ड टू वर्ड, कर सकता है क्या? एक क्वेश्चन के लिए कर पाओगे, दो के लिए कर पाओगे? तुम्हारे पास FR में there are more than one thousand three hundred questions, करोगे याद वर्ड टू वर्ड? नहीं ना, तो नहीं देना है वर्ड टू वर्ड बाबा, तुम अपने ओन वर्ड्स में अपने तरीके से आंसर करो, ठीक है। और आंसर प्रेजेंटेशन वगैरह जब अपन टेस्ट वगैरह लिखेंगे ना तो उसके बाद में मैं अच्छे से डिस्कस करता हूँ, टेंशन मत लो तुम, है ना। अभी तो क्या है ये सब बेसिक बेसिक क्वेश्चन है। जैसे जब बहुत थियरी थियरी क्वेश्चन है तो अपन क्वेश्चन बैंक में मार्किंग कर लेते हैं। मैं पता है क्यों मार्किंग कराता हूँ इधर क्वेश्चन बैंक में, बाद में जाके बहुत टाइम बचता है, तुम समझ रहे हो, इसलिए। चलो, और जब प्रैक्टिकल क्वेश्चन वगैरह आएगा तो अपन किताब में भी सॉल्व करेंगे उसको एकदम प्रॉपर प्रेजेंटेशन के साथ। चलो, किसी ने कहा छह सब्जेक्ट है सर, देखो अभी तुम्हारे मन में बात बैठ गई, छह सब्जेक्ट है सर, आगे बढ़ो। <laughs> चलो इलस्ट्रेशन नंबर फाइव क्या बोलता है सुन लो। बोलता है there is a company D is the parent company of group A, ठीक है। ग्रुप ए की कंपनी पेरेंट कौन, डी। तो मैं हायरार्की प्रिपेयर कर रहा हूं, ठीक है। Company D is the parent of company A, group A बोलो जो भी है, मतलब ग्रुप ए सब्सिडरी होगी, ठीक है sir. Group A is a unlisted company having net worth of sixty crore, ये तो अनलिस्टेड है, ठीक है। On thirty first March fourteen. Following are the other companies of the group, बाकी ग्रुप की कंपनीज का इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, है ना। कंपनी बी अनलिस्टेड है, रिलेशनशिप क्या है, रिश्ता क्या है, ये रिश्ता क्या कहलाता है, बोलता है कंपनी बी अनलिस्टेड है, is a subsidiary of company A, is a subsidiary of company A. ओ, अब इसका मतलब कंपनी इस रिलेशनशिप में कंपनी ए हो गया पेरेंट और कंपनी बी हो गया सब्सिडरी। तुमको समझ रहा है क्या हो रहा है? ध्यान से देखोगे तो पहले कंपनी डी है, अल्टीमेट माई बाप, उसका एक सब्सिडरी है ए, ठीक है। अब ए का भी एक सब्सिडरी है बी, ऐसे कैसे मालूम पड़ा, देखो ना, B is a subsidiary of A, तो ए हो गया इस केस में पेरेंट और बी हो गया सब्सिडरी ना, यस। बी का नेटवर्थ है सिक्स हंड्रेड करोड़, ठीक है, वो मैं लिखता हूँ, चलो बाद में लिखता हूँ नेटवर्थ। उसके बाद क्या बोलते हैं, company C subsidiary of B, तो भाई ये जो सी है एक और हायरार्की बन गई इधर, है ना, कंपनी सी, तो इसमें बी पेरेंट है और सी सब्सिडरी है। कंफ्यूज मत होना, मेरे कलर कॉम्बिनेशन पे जाना, ये वाले ग्रीन वाले रिलेशनशिप में ये पेरेंट ये सब्सिडरी, पिंक वाले में ये पेरेंट ये सब्सिडरी और ब्लू वाले में ये पेरेंट ये सब्सिडरी। हायरार्की देखो अल्टीमेटली। अब IND AS किसको अप्लाई हो रहा है, तो ए को तो अप्लाई नहीं हो रहा है बिकॉज ए का नेटवर्थ सिक्सटी है, सी को भी अप्लाई नहीं हो रहा है बिकॉज सी का नेटवर्थ वन फिफ्टी है, अप्लाई हो रहा है बी को। ये जो बी है ना बी, इसको हो गया IND AS एप्लीकेबल, इसका नेटवर्थ इज सिक्स हंड्रेड करोड़, तो बी को IND AS एप्लीकेबल हो गया फेज वन में।
फेज वन में, that is from first April sixteen. अब वो बोलता है वेदर IND AS इज ऐप, अभी किसका किसका पूछा ये देखो, whether IND AS is applicable to companies A B C, ये ए बी और सी को अप्लाई करना है कि नहीं करना ये पूछा है। तो अगर इसको एप्लीकेबल तो इसका पेरेंट और इसका सब्सिडरी तो कवर हो जाएगा ना, इसका पेरेंट और इसका सब्सिडरी कवर हो जाएगा ना। तो अगर बी को एप्लीकेबल है तो मैं लिख दूं बिकॉज ऑफ बी, किधर लिखूं मैं, इधर लिख दूं because of B applicable to A and C also, है ना। तो मैं बोलूं इस, अरे समझा ना, डायरेक्ट पेरेंट डायरेक्ट सब्सिडरी। अच्छा sir what about this ultimate parent. अब है ना एक चीज इन्होंने पूछी नहीं है डी के बारे में, ठीक है, डी के बारे में पूछा क्या कि ये जो पेरेंट का पेरेंट है उसको अप्लाई, अप्लाई करना है कि नहीं करना है, तो इसके बारे में ना पूछा है, और इसके बारे में टू बी वेरी ऑनेस्ट ज़्यादा गाइडेंस भी अवेलेबल नहीं है। तो इसमें ना आपको मतलब वही है, फिर आपको अप्लाई करना पड़ेगा लॉजिक वगैरह। तो लॉजिकली अगर मेरे से आप पूछते <coughs> तो ये फेलो सब्सिडरी नहीं है भाई, डी फेलो सब्सिडरी है क्या? नहीं, तो डी आपके माई बाप का भी माई बाप है। तो आइडियली जो अल्टीमेट पेरेंट होता है ना लॉजिकली इसको अप्लाई करना ही पड़ता है। अगर आपके जो सब्सिडरी के सब्सिडरी उसको एप्लीकेबल हुआ तो आपके अल्टीमेट पेरेंट को लॉजिकली अप्लाई करना होता है। लॉजिकली ये फेलो सब्सिडरी नहीं है। देखो अगर फेलो सब्सिडरी होते तो आप अप्लाई नहीं करते, this is not fellow subsidiary, बराबर। तो लॉजिकली जो मेन पेरेंट है ना, मेन पेरेंट, उसको अप्लाई करना पड़ जाता है, बट इसके बारे में बात नहीं की है, टू बी वेरी ऑनेस्ट इसके बारे में साइलेंस है, चुप है, चुप, तो इसलिए इन्होंने पूछा भी नहीं डी के बारे में, है ना। बट स्टिल एग्जाम में आ जाए तो मुझे लगता है मेरे नॉलेज के हिसाब से इसको अप्लाई करना चाहिए, बट उसका नहीं पूछा तो इग्नोर कर सकते हो आप फिलहाल। चलो आगे बढ़ जाते हैं, इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स। अब है ना ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अब जब भी मुझे कोई क्वेश्चन अच्छा लगता है ना, मैं उसको पता है क्या मार्क करता हूँ, मैं उसको मार्क करता हूँ एलडीआर। मैं क्या मार्क करता हूँ उसको, एलडीआर। तुमको समझता है what is the full form of LDR? LDR का मतलब होता है लास्ट डे रिवीजन, ठीक है। थोड़ा सुन लो एलडीआर के बारे में। अब एलडीआर पता है क्या होता है, मैं हर चैप्टर में सपोज अपन ने सौ क्वेश्चन सॉल्व किए तो सौ में से मैं आपको करीबन करीबन दस से पंद्रह क्वेश्चन दूंगा एलडीआर के नाम से। अब ये क्या है, बेसिकली जब आप पहली बार करोगे तो आप पहली बार में सारे क्वेश्चन करोगे, बट एग्जाम के समय आपके पास इतना टाइम नहीं होता है कि आप सारे क्वेश्चन गो थ्रू कर लो, है ना, क्योंकि एग्जाम में टाइम लिमिटेड होता है, एग्जाम के दो दिन पहले चार दिन पहले रिवीजन वगैरह में। तो ये दस से पंद्रह क्वेश्चन आपको बेयर मिनिमम रेफर करने होते हैं। अब ये दस से पंद्रह क्वेश्चन क्या है सर, ये वो क्वेश्चन है क्या जो एग्जाम में आएंगे? नहीं, एलडीआर का मतलब एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन नहीं होते, एग्जाम में क्या किसी को नहीं पता। तो एलडीआर बेसिकली वो क्वेश्चन है कि भाई साहब ये वो क्वेश्चन है जो आपके हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट कवर कर लेते हैं। मतलब इंस्टेड ऑफ दिस हंड्रेड क्वेश्चंस अगर मैं वो पंद्रह एलडीआर क्वेश्चन भी कर लूं ना तो it is equivalent to doing hundred questions.
तो मैंने इतने समझदारी से वो फिल्टरिंग करके रखी है आपके लिए, मतलब कंसेप्ट किया और एलडीआर क्वेश्चन किया तो it is as good as you have done hundred percent questions. तुम समझे? यस सर। चलो तो एलडीआर क्वेश्चन ध्यान रखना। तो एलडीआर को प्लीज कभी भी इससे मत मिक्स करना कि एग्जाम में आएगा। ये वो क्वेश्चन है जो आप रिवीजन में इतने तो करना ही है आपको, है ना। उसके अलावा आपको खुद से लगता है कोई क्वेश्चन अच्छा है, जैसा आपको लगता है ये क्वेश्चन अच्छा था, तो इसको आप खुद से मार्क कर सकते हो एलडीआर, खुद से भी आप एलडीआर में ऐड कर सकते हो, ठीक है, ध्यान रखना। चलो, and I would recommend everyone to prepare a good worksheet, या तो एक्सेल पे या खुद के अकेले किताब में मार्क करके रखो कौन सा कौन सा एलडीआर है, ठीक है। मेरे को लगता है आप सबको प्रिपेयर करना चाहिए खुद के लिए, किसी भी डिपेंडेंसी मत क्रिएट करना। चलो अब आते हैं इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स पे। दो चार एक दो, दो क्वेश्चन, दो या तीन क्वेश्चन बाकी है, करके फिर ब्रेक लेते हैं अपन फटाफट से। आ जाओ, क्या बोलता है, following is the structure of company D, ठीक है। कंपनी डी है, कंपनी डी की एक सब्सिडरी, दो सब्सिडरी, और ये ई, ये जो ई है, ये ई का भी एक सब्सिडरी का एसोसिएट, और ये जो आई है ये किसका सब्सिडरी, एच का सब्सिडरी। समझता है हायरार्की? तो डी की दो सब्सिडरी है, ठीक है। अगर आपको लाइन क्लियरली दिखती नहीं तो देख लो, ऐसा है, डी का दो सब्सिडरी है, फिर ई का एक सब्सिडरी का एसोसिएट है और एच का एक सब्सिडरी है, ठीक है। चलो अब किसको एप्लीकेबल है देखो, all the companies above are unlisted companies having and the net worth of company E is 300 crore. E मतलब कौन, ये, इसका कितना है नेटवर्थ, 300 करोड़। तो आप कौन से फेज में आओगे, फेज टू में आओगे, फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन, फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन में आ जाओगे, राइट, ठीक है। फेज टू में बराबर ना, यस सर। <coughs> तो आप फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन में आ जाओगे, ओके सर। अब अगर आपको एप्लीकेबल हुआ और बोलता है बाकी सब कंपनीज का इज बिलो 250, तो अगर आपको एप्लीकेबल तो बिकॉज ऑफ ई किसको किसको अप्लाई करूंगा, मैं बोलूं आई विल अप्लाई टू इसका पेरेंट, इसका सब्सिडरी, इसका एसोसिएट। तो ई की वजह से, ई की वजह से किसको अप्लाई होएगा, बिकॉज ऑफ ई, मैं लिख दूं because of E applicable to D F G, है ना, डी एफ जी को एप्लीकेबल हो जाएगा, यस। लेकिन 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 क्या एच और आई को अप्लाई करूं? ये होती है फेलो सब्सिडरीज, ये होती है फेलो सब्सिडरीज, तो इनको अप्लाई मत करना, but not to H and I, because ये कौन है, फेलो सब्सिडरी। तुमने कितना अच्छा आंसर किया, मुझे बहुत अच्छा लगा। तुम सब चैट में लिख रहे थे ना D F G, D F G, है ना, तो मुझे अच्छा लगा तुमने ऐसा आंसर किया तो। Okay, good job guys. D F G को अप्लाई होएगा, बट एच और आई को अप्लाई नहीं होएगा, ठीक है। अच्छा, आपने डी को अप्लाई, एक और एक्स्ट्रा डिस्कशन करूं जो मैं पहले भी कर चुका हूं।
अगर आपने डी को अप्लाई किया है तो ये जो डी है ये जब बनाएगा एस एफ एस और ये बनाएगा सी एफ एस, ये बनाएगा एस एफ एस, ये बनाएगा सी एफ एस, तो जब ये सी एफ एस बनाएगा तो मैं बोलूं for the purpose of C F S H on I, H N I को भी डेटा सेंड करना पड़ेगा एज पर IND AS। ये आपने डिस्कस किया था ना, ये आपने अभी डिस्कस किया था ना कि फेलो सब्सिडरी अपने अकेले का तो बनाएगी एज पर एएस, ये तो एज पर एएस ही बनाएगा, लेकिन सीएफएस के पर्पस के लिए भाई साहब इनको जमा करवाना पड़ेगा डेटा एज पर IND AS। ये तो वही वाली बात हो गई, तुम्हारे सिलेबस से एससीएमपी और लॉ निकाल दिया है ना, तो तुम बोले अरे वाह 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 दो सब्जेक्ट कम है। <laughs> एच एन आई भी ऐसी खुश हुआ था, वाह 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 दो सब्जेक्ट कम है, मजा आ गया। फिर बोला वो सेल्फ प्लेसमेंट देना है, लेकिन वो सेल्फ प्लेसमेंट देना है, लेकिन सर अब समझ आ गया, <laughs> अब आ गया सर समझ, ठीक है, अब तो कोई लिमिट नहीं ऐसा समझ आया सर, ठीक है। <laughs> तुम्हारे साथ यही तो स्कैम किया और क्या किया है, है ना, यस ठीक है। हाँ, और एच एन आई वॉलेंट्री भी अडॉप्ट कर सकता है इफ दे वांट टू, वो जो किसी ने पॉइंट रेस किया था, बट ठीक है वो वॉलेंट्री वाली बात नहीं करोगे तो भी ठीक है, बट समझा तुमको, ठीक है। आगे बढ़ रहा हूँ मैं, इलस्ट्रेशन नंबर सेवन हो गया, वो इतना ही क्वेश्चन था वो जो मैंने डिस्कस किया ना, इतना ही है। चलो क्या एग्जाम्पल है, दुख दर्द पीड़ा, हाँ वही, आ जाओ इलस्ट्रेशन नंबर सेवन क्या बोलता है सुन लो, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। इसको भी आप एलडीआर कहोगे क्या? चलो इसको, इसको एलडीआर कह सकते हो आप एक्चुअली, नहीं नहीं इसको मत बोलो एलडीआर, तो सिंपल है, एलडीआर इसको मत, अगले वाले को एलडीआर बोलेंगे। सुन लो क्या बोलता है, स्कैम 2024 न्यू स्कीम वाला न्यू स्कैम, अरे नहीं नहीं अच्छा इसे अच्छा है तुम्हारे लिए, काम कमी किया उसने, ऐसा बोलना पड़ता है। हाँ, ABC limited incorporated in a foreign country, आओ भाई साहब, ABC incorporated in a foreign country had a net worth of 700 crore। बोलता है एबीसी एक फॉरेन कंपनी, क्या गेम खेलता है तुम्हारे साथ वो सुन लो, फॉरेन कंपनी है जिसका नेटवर्थ कितना है, इसका नेटवर्थ है 700 करोड़। बोलता है कौन सा, बताओ कौन से फेज में आएगा, बताओ कौन से फेज में आएगा। अरे भूल से भी येडी की तरह कोई फेस वेस मत बोल देना, इसको India is not applicable. Why? अबे जब वो कंपनी इंडिया की नहीं है तो इंडिया के प्रोविजन क्यों अप्लाई करोगे इसके ऊपर? तुम समझेगा मैंने क्या कहा? जब कंपनी इंडिया की नहीं है तो इंडिया के प्रोविजन क्यों अप्लाई करोगे इसको? तुम्हारा माथा खराब है क्या? अरे बाबा वो फॉरेन का है, तू आके बोल रहा है तू दिवाली में कुर्ता पैजामा पहन के फुलझड़ी जला, अरे वो क्यों जलाएगा फुलझड़ी, वो, वो इंडिया का है ही नहीं। तुम बोलते हो होली में रंग रंग से खेलेंगे, अरे नहीं खेलना उसको, वो इंडिया का है ही नहीं, तो इंडिया के त्योहार मत लगाओ उसको। समझ में आ गया सर, नॉट एप्लीकेबल। आगे, इट हैज टू सब्सिडरीज, तो दो सब्सिडरी है, कौन है? एक्स और वाई। कंपनी एक्स जिसका थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन को नेटवर्थ कितना है, नेटवर्थ है 600 करोड़ और वाई जिसका नेटवर्थ है 150 करोड़। बताओ किसको अप्लाई करेंगे? एक्स को IND AS एप्लीकेबल रहेगा और वाई को एएस एप्लीकेबल रहेगा। सर एक्स की वजह से वाई को अप्लाई करो ना, अभी वो फेलो सब्सिडरी है, ये फेलो सब्सिडरी है दोनों, तो इसकी वजह से इसको मत अप्लाई करना। आप बोलोगे सर एक्स की वजह से अप्लाई करो पेरेंट को, अरे लेकिन पेरेंट फॉरेन कंपनी है, फॉरेन कंपनी को अप्लाई मत करना बेवकूफों की तरह, समझ रहे हो? तो सिर्फ किसको एप्लीकेबल रहेगा? एक्स को एप्लीकेबल रहेगा, वो भी कब से? फेज वन से, फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन। समझ गया? समझ गया सर, खत्म कहानी इसकी, सिंपल है ये। आगे last question for the day, then we will be done. इसको एलडीआर मार्क कर देना, एलडीआर मार्क कर देना इसको। सुन लो क्या बोलता है फटाफट से। As per the road map IND AS is applicable to company X from the financial year 17-18। Very good, ठीक है। As per the road map, सुन लो ध्यान से, IND AS is applicable to company X from 17-18। तो मैं लिख दूं कंपनी एक्स को एप्लीकेबल है फ्रॉम 17-18, कंपनी एक्स 17-18 से IND AS एप्लीकेबल, ठीक है। चलो आगे, company X is a non finance company, मतलब नॉर्मल कंपनी है। X is a non finance company, is a subsidiary of company Y. Company X किसी की सब्सिडरी है, है ना। Company X is a subsidiary of company Y, मतलब मैं ऐसा कह दूं इस केस में company Y is a parent और company X is a subsidiary, यही कह रहा है ना वो, यही कह रहा है वो। तो company X is a subsidiary और इसके नीचे जो है, मतलब इसको मैं एक्चुअली ऐसा बोलना चाहिए, company Y is a parent जो एनबीएफसी है, ब्रैकेट में लिखा है पेरेंट एनबीएफसी है, है ना, एनबीएफसी है, और ये नॉर्मल कंपनी है, मैं लिख दूं ये नॉर्मल कंपनी है। अच्छा अब क्या बोलता है वो सुन लो। Y is a unlisted NBFC having net worth of 400 crore, है ना, हैविंग नेटवर्थ ऑफ 400 करोड़। आप मुझे बताओगे Y का नेटवर्थ 400 है, अनलिस्टेड है, Y को मैं कब से अप्लाई करूंगा? देखो मैंने एक बात आपसे कही थी, नॉर्मली अगर आपको एप्लीकेबल तो आपके पेरेंट सब्सिडरी को भी एप्लीकेबल, लेकिन कैटेगरी अलग है। अगर आप कंपनी हो और आप एनबीएफसी हो तो फिर दोनों की रिस्पेक्टिव डेट्स देखी जाएगी। याद है मैंने बताया था अगर दोनों ही कंपनी होते तब तो जब इसको एप्लीकेबल इसको भी एप्लीकेबल, लेकिन अगर तू एनबीएफसी और मैं कंपनी हूं तो भाई फिर अपन रिस्पेक्टिव डेट देखेंगे, फिर मैं तेरे से पेरेंट सब्सिडरी नहीं चेक करूंगा, समझा तुमको? तो इसको कब से एप्लीकेबल रहेगा? तो इसमें बोला है कि इसका नेटवर्थ कितना है, इसका नेटवर्थ है 400। तो जब याद ना आए, तुझे याद ना मेरी आई, किसी से अब क्या कहना, तो फिर कौन से कैसे चेक करेंगे, याद नहीं आ रहे तो अरे वो बनाओ टाइमलाइन, याद है क्या? 15, 16, 17, 18, 19, बराबर। ये अनलिस्टेड है, नेटवर्थ 400, मतलब 250 के ऊपर 500 के नीचे। तो मैं बोलूँ ये एनबीएफसी का लास्ट वाले में आएगा, फेज टू में आएगा मैंडेटरी वाले के, तो फर्स्ट अप्रैल 19 से आएगा। अरे याद है ना, company voluntary, company mandatory phase one, company mandatory phase two, NBFC mandatory phase one, NBFC mandatory phase two, तो ये तो फेज टू में आ रहा है, तो इसको अप्लाई होएगा। तो मतलब क्योंकि आपका पेरेंट एनबीएफसी है और आप एज अ सब्सिडरी एक नॉर्मल कंपनी हो, तो सब्सिडरी को अप्लाई करना है 17 18 से। सर सब्सिडरी को 17 18 से क्यों? अरे उसने ही बोला है, उसने क्वेश्चन में ही बोला है, है ना। और जो पेरेंट है उसको हम अप्लाई करेंगे फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 19। ठीक है, सिंपल है गाइस। ठीक है, मैं आपसे एक डिटेल बात करूं, एक बात करूं डिटेल वाली, ठीक है। पेरेंट कौन है? मैं मिटा दूं ये, ये आपको चलो रख लो चाहिए तो आपको। पेरेंट कौन है? तो पेरेंट तो वाई है सर, ठीक है। मेरी बात ध्यान से सुनना, ठीक है, आखिरी बात है, फिर खत्म हो जाएगा। ये जो कंपनी वाई है ये तो बनाएगा एस, सॉरी ये बनाएगा एस एफ एस और सी एफ एस दोनों, बिकॉज ये पेरेंट है ना, ये पेरेंट है एनबीएफसी वाला, तो ये बनाएगा S F S C F S दोनों, ठीक है, ओके, दोनों बनाएगा। कब से बनाएगा? As per IND AS, as per IND AS बनाएगा फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 19, ठीक है। और जो नॉर्मल कंपनी है वो तो IND AS फॉलो करेगी from first April 17। My question is, जब ये वाई सी एफ एस बनाएगा for the year 17-18 and 18-19, तो Y C F S as per which, मतलब किसके हिसाब से बनाएगा? एज पर ए एस बनाएगा या एज पर IND AS बनाएगा? That is my question. Y तो पेरेंट है, पेरेंट को खुद को कब से एप्लीकेबल हुआ? 19 से एप्लीकेबल हुआ। तो पेरेंट एस एफ एस हो या सी एफ एस हो, ये दोनों इस रिस्पेक्टिव ईयर में तो एज पर ए एस ही बनाएगा ना। 17 18 19 में वो बनाएगा एज पर ए एस। बेवकूफों की तरह IND AS में चिल्ला देना, पेरेंट को IND AS एप्लीकेबल हुआ ही नहीं था पहले से, तो पेरेंट तो प्रीवियस ईयर्स में जब से IND AS एप्लीकेबल नहीं हुआ तब से तो वो एज पर ए एस ही बनाएगा ना। हाँ ठीक है। अब हर्ष ने मेरे को जो पूछा था ऑलरेडी आंसर कर दिया, पता है क्या आंसर क्या, सुन लो मेरी बात। ये जो कंपनी है ना वाई, ये तो IND AS फॉलो कर रही थी पहले से, लेकिन वाई को भी, कंपनी वाई को for purpose of CFS data as per AS भेजना पड़ेगा।
in 17 18 and 18 19। Sorry Y को नहीं, सॉरी एक्स को, एक्स को, एक्स को, सॉरी एक्स, एक्स को, एक्स को, एक्स को। ये एक्स जो है ना, एक्स जो सब्सिडरी बन के घूम रहा था बढ़िया बढ़िया IND AS अप्लाई करते करते, क्योंकि इसका जो पेरेंट है वो तो एएस अप्लाई कर रहा है इस दो सालों में, तो इस दो सालों में एक्स को डेटा भी एज पर एएस भेजना पड़ेगा। मतलब एक्स अपना इंडिविजुअल स्टेटमेंट्स बना रहा है as per IND AS, but for the purpose of CFS जब वो डेटा सेंड करेगा ना वाई को, तो एज पर एएस सेंड करना पड़ेगा। हाँ, X X X as per AS send करना पड़ेगा। क्या तुम रिलेट कर पा रहे हो इस चीज से मेरे साथ? है ना? सिंपल है, एकदम सिंपल है। तो कैसे इसको समझने का अपने को, जब आपका रिलेशनशिप है लेकिन आप दोनों अलग कैटेगरी कंपनी हो, आप एनबीएफसी हो, आप नॉर्मल कंपनी हो, तो वो लिंकेज मत लगाना, है ना, वो कोविड फैलाना मत उस केस में, आपके रिस्पेक्टिव डेज चेक करना। तो कंपनी को जल्दी अप्लाई हो गया, सब्सिडरी को, पेरेंट को बाद में अप्लाई हुआ, क्योंकि पेरेंट को बाद में अप्लाई हुआ तो पेरेंट पहले के दो फाइनेंशियल्स बनाएगा एज पर एएस ही। तो जब पेरेंट पहले के दो फाइनेंशियल एज पर एएस बनाएगा, जब पेरेंट पहले के दो फाइनेंशियल एज पर एएस बनाएगा, तो ये सब्सिडरी को भी डेटा एज पर एएस भेजना पड़ेगा। इतना ही है, दैट्स इट। तो इन्होंने भी ये दो पैराग्राफ में यही सेम चीज लिखी है, दी हुई है। इसी के साथ अपना chapter number 1 is go Goa gone, ठीक है, it is done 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 done, it is सरक सरक सरक, सरका दिया भाई इसको। अपन ने उसको बोला सरक चल सरक, ऐसे ऐसे चैप्टर नंबर 1 ये है, इसको ऐसे ऐसे बहलाया फुसलाया, उसको बोला ए, चलो सरको सरको, बाजू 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 हट, तो बाजू कर दिया इसको। अब बताओ तुमको समझ में आया कि नहीं आया? तुमको समझ में आया कि नहीं आया? ऑफकोर्स एक हल्का रिवीजन घर पे कर लोगे तो तुमको मजा आ जाएगा, ठीक है। तो तुमको समझ में आया? Yes. If a company is not in existence on 31 March 17, how we will check applicable criteria? किसी ने कहा है सर आज के समय में, सपोज अभी अपन खड़े हैं, सपोज 2026 में खड़े फॉर एग्जांपल, तो अगर आप 2026 में खड़े हो, अगर आपका नेटवर्थ है सपोज 350, अरे बाबा अगर आप आज खड़े हो तो फेज 1 फेज 2 मत चेक करना, आप सिर्फ चेक करना कि आपका 250 के ऊपर है कि नहीं और अप्लाई कर देना। अगर आप सब कंपनी आज ही आपने फॉर्म किया, नया नया कंपनी आपने प्रिपेयर किया है, तो उस केस में ठीक है। एनीवेज चलो, FR का कोई टेंशन नहीं है, फुल क्लियर, यस सर मजा आ गया, ठीक है। तुमको समझ में आया? तो एक बार मैं क्विकली आपको गो थ्रू करवा दूं 2 मिनट के अंदर, फिर अपन एक लेते हैं बढ़िया सा ब्रेक। मेरे को सिर्फ 2 मिनट दे दो फटाफट से, एक लास्ट टाइम गो थ्रू मेरे मन की तसल्ली के लिए। यस यस, चलो अब सुन लो फटाफट से मेरी बात सुन लो। Introduction to IND AS, ठीक है। सबसे पहले कंपनीज के एप्लीकेबिलिटी की बात की थी अपन ने, याद है? Voluntary phase 1 phase 2, voluntary 15 16 17। Phase 1 में क्राइटेरिया क्या था मुझे फटाफट से बिना देखे बताओ, चलो देख के तो कोई बता देगा, बिना देखे बताओ। फेज 1 में what was the criteria? Listed unlisted greater than equal to 500। Phase 2 में ऑल लिस्टेड, ठीक है, या फिर all unlisted having net worth of greater than equal to 250, ठीक है। सेम एनबीएफसी के लिए था, एनबीएफसी में भी था फेज 1 फेज 2, बराबर, सब वॉलेंट्री नहीं था। फेज वन में सेम क्राइटेरिया, एनबीएफसी का फेज टू में सेम क्राइटेरिया। डेट्स क्या थी? 15, 16, 17, 18, 19। 15, 16, 17 कंपनीज के लिए, 18, 19 फॉर एनबीएफसी, बराबर, ठीक है। उसके अलावा in case of company net worth कब का चेक करना है? 31 मार्च 14 एंड देयर आफ्टर, बराबर। वंस एप्लीकेबल ऑलवेज एप्लीकेबल, ठीक है। आपका एप्लीकेबल तो आपके parent, subsidiary, associate, joint venture को भी एप्लीकेबल, बस फेलो सब्सिडरी यहाँ कवर नहीं होती है, ठीक है। कहाँ अप्लाई करना? S F S, C F S दोनों जगह अप्लाई कर देना। हाँ, अगर आपका parent, subsidiary, associate, joint venture NBFC वगैरह है तो रिस्पेक्टिव डेट देखना, फिर, फिर फैलाना मत बीमारी की तरह, ठीक है। एसएमई पे लिस्टेड हो अप्लाई मत करना। कंपेरेटिव्स एज पर इंडिया से देना है अपने को, कंपेरेटिव मतलब प्रीवियस का डेटा एज पर इंडिया देना पड़ेगा। उसके अलावा जो कंपनी अभी फॉलो नहीं की एएस फॉलो कर लेना। फिर बैंकिंग इंश्योरेंस हो तो आपकी डेट अब तक बताई नहीं है, एनबीएफसी में डेट अपने को पता है, क्राइटेरिया दोनों का सेम है, ठीक है। यहाँ नेटवर्थ कब चेक करना? 31 मार्च 16 के बाद चेक करना, बाकी सब नॉर्मल पॉइंट्स है। उसके बाद म्यूचुअल फंड का डेट क्या है? 1 अप्रैल 23। Last but not the least, net worth, net worth, net worth as per AS check करना, as per AS, as per AS check करना नेटवर्थ, ठीक है। ओके, तो नेटवर्थ कैसे चेक करेंगे? Paid up capital plus reserves plus premium. इसमें एक चीज इग्नोर करना, रीवैल्यूएशन के नाम से कोई भी रिजर्व रहेगा इग्नोर करना, ठीक है। चलो इसी के साथ चैप्टर होता है खत्म। अब एक लास्ट बात सुन लो, अपन क्या फॉलो करेंगे, अपन एक पॉलिसी फॉलो करेंगे। अगर चैप्टर खत्म होने के बाद भी कुछ Queries रह जाती है तो मैं रोज लेक्चर जब होता है 3 घंटे का, suppose lecture is from 7 to 10 for example, तो रोज मैं 10 बजे से लेकर 5 मिनट्स एक्स्ट्रा बैठूंगा आपके साथ। तो अगर कोई भी अनसॉल्व Queries रह गई तो आप मुझे वो चैट बॉक्स में पूछ लेना। और जो रिकॉर्डेड देख रहे हैं आप चिंता मत करो, जैसे मैंने कहा वर्ड फाइल दी है मैंने आपको गूगल ड्राइव पे, तो वहाँ आप मुझे Telegram पे मैसेज करके पूछ लेना, ठीक है। क्योंकि क्या होता है क्लास में मैं Queries थोड़ी लिमिटेड ही ले सकता हूँ क्योंकि टाइम कंस्टेंट होता है इसीलिए। तो अगर कुछ ऐसा अनसॉल्व रह गया you can definitely ask me at that time, ठीक है। चलो इसी बात पर हम लेते हैं ब्रेक, ब्रेक के बाद हम कंटिन्यू करेंगे। अभी रोड मैप हो गया, अब हम स्केड्यूल 3 पढ़ेंगे ब्रेक के बाद, ठीक है। चलो तो शुक्रिया everyone, thank you so much, see you after the break. I hope आपको सब समझ आ रहा है, ठीक है, थैंक यू। चलो bye bye everyone, see you after the break. अब गाइस ब्रेक कितने समय का चाहिए? 15 मिनट्स का ब्रेक रखेंगे हम, हम 9 बजे मिलेंगे, ठीक है। See you at 9 P M guys, okay. Ganesh बोलता है मेरा मैसेज पढ़ो ना, ये कैसे कैसे तुम्हारे सपने हैं। मैं तुम अब 9 P M sir, P M P M इतने हम, मैं ए एम को पी एम ही बोलता हूँ, अपना पी एम ए एम सेम है। आ जाना, 15 मिनट का ब्रेक है, 9 बजे आ जाना, ठीक है गाइस। चलो आ जाओ, see you after the break guys. Sir Nepal से क्लास ले सकते हैं ना, पेमेंट में दिक्कत हो रहा है, प्लीज गाइड मी। एक बार टीम को कांटेक्ट कर लो, बीबी बच्चों की वेबसाइट में एक नंबर रहेगा, वहाँ कांटेक्ट कर लो, ठीक है। टेक्निकल Queries, ऑर्डर Queries, वो सब आप टीम को कांटेक्ट कर लो, ठीक है। चलो okay, thank you, see you at 9। मैं ए एम पी एम अपना एक ही है भाई, तुम्हारा सर का ए एम पी एम एक ही है, ठीक है, लेकिन ए एम में आ जाना। <laughs> तुम बोलोगे सर मैं रात को आऊँगा, ठीक है, आ जाना ए एम में, ठीक है। चलो आई होप आपको मजा आ रहा है, मेरे को तो बड़ा मजा आ रहा है आपको पढ़ा के, but the crowd is very good.
I am happy with the crowd, है ना। कभी कभी बैच में बच्चे अच्छे होते हैं तो बहुत पढ़ाने मजा आता है, तो तुम लोग you seem to be a good batch. बस थोड़ा पेशेंस रखो, है ना, बहुत गप्पा गोष्टी करते हो तुम लोग चैट में, ठीक है। See after the break, bye bye.
देखो हम आ गए। चलो आ जाओ आ जाओ गाइस, एक बार कंफर्म करोगे आप आए कि नहीं आए मेरे साथ? यस, जस्ट कंफर्म ना guys. Hi everyone, welcome welcome welcome. Yes yes, अल्फाज मिल जाएगा, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है। Welcome back after the break guys, हम भी आ गए। हाँ आ जाओ आ जाओ। रिश्तों के भी रूप बदलते हैं, आइए। हम्म, चलो very good Yash, very good. अब यश वो सब अभी क्लास में मत पूछो, ठीक है। अभी कौन से इंडेक्स का वो पूछ रहे हैं, इंटरव्यू के लिए क्या करूँ, हम लोग अभी बैच कर रहे हैं भाई यश <laughs> तो हम बैच की बातें कर लेते हैं, ठीक है। चलो so guys welcome back after the break. आइए, हम्म, वो पता है सीरियल था सास भी कभी वो बुलाते थे ना उसमें, आइए हम्म रिश्तों के भी रूप बदलते हैं, हम्म आइए क्योंकि सास भी कभी बहू थी, क्योंकि छाछ भी कभी दही थी। वाह सर, एकदम ही टाइम पास कर लिया आपने। आ जाओ फटाफट से, आ जाओ जल्दी आ जाओ। अभी अपन क्या डिस्कस करने वाले हैं? शेड्यूल थ्री। क्या बात कर रहे हो सर? सर ये भी डिस्कशन करवाओगे? बैलेंस शीट का फॉर्मेट, प्रॉफिट एंड लॉस का फॉर्मेट, बेसिक बेसिक चीजें आपको मालूम होना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो आ जाओ शुरू करते हैं फटाफट से, ठीक है। तो है ना, मैं फॉर्मेट थोड़ा बेसिक में मैं लिख के लाया हूँ आपके लिए, तो आप ये बाद में कॉपी कर सकते हो, ठीक है, ध्यान रखना। Schedule three format, format of what? Format of financial statements, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या क्या आता है? एक आता है आपका बैलेंस शीट, एक आता है आपका प्रॉफिट एंड लॉस, है ना, उसमें नोट्स टू अकाउंट्स वगैरह भी आ जाते हैं आपके, है ना, वो सब चीज़ आ जाती है, ठीक है। तो basic basic cash flow statement आ जाता है आपका, ठीक है, ये सब आ जाता है इसके अंदर। तो अब देख लो मैं शेड्यूल थ्री का पहले क्या डिस्कस कर रहा हूँ। मैं पहले बैलेंस शीट के बारे में बात करने वाला हूँ। तो पहले बैलेंस शीट कैसे बनती थी एज पर एएस, वो देखो। तो एएस में आप क्या करते थे, पहले आप बनाते थे इक्विटी लाइबिलिटी, उसमें आप लिखते थे इक्विटी, फिर आप लिखते थे शेयर होल्डर्स फंड, उसमें आता था share capital, equity capital, preference share capital, फिर यूज टू रिजर्व सरप्लस, है ना, फिर आता था लाइबिलिटीज, लाइबिलिटी में दो, नॉन करंट करंट, फिर आता था असेट, उसमें भी दो, नॉन करंट करंट। ये आपका क्या होता था, ये आपका एएस के हिसाब से होता था, मतलब use to start with equity liability, है ना, उसमें इक्विटी पहले, लाइबिलिटी फिर असेट्स, ऐसा होता था, ठीक है। अब आएगा एज पर IND AS. सबसे मेजर चेंज क्या है बैलेंस शीट के अंदर? सबसे मेजर चेंज ये है कि आपकी जो शुरुआत है वो होती है असेट से, ठीक है। शुरुआत किससे होती है? शुरुआत होती है आपकी असेट साइड से। तो जैसे एएस में use to start with equity liability, यहां आप स्टार्ट करते हो असेट साइड से। ये लिख, लिखोगे नहीं तो भी चलेगा, आपकी किताब में अवेलेबल है ये चीज, ठीक है।
असेट साइड चालू करते हो आप। असेट में वही नॉन करंट करंट। अब नॉन करंट में बहुत सारी चीजें आती है, वो रट्टा मत मारने बैठना कोई मेमोनिक्स वगैरह बना के, जरूरत नहीं है वो। अपन जब सारे चैप्टर्स करेंगे तो अपना ऑटोमेटिकली याद हो जाता है वो चीज़। फिर करंट में आते हैं बहुत सारी चीज़ें। फिर आता है इक्विटी लाइबिलिटी। अब यहाँ भी एक चेंज है, ठीक है। इक्विटी लाइबिलिटी में क्या बनता है सुनो, अपन एएस में लिखते थे शेयर कैपिटल, यहां हम स्पेसिफिकली लिखते हैं इक्विटी शेयर कैपिटल। एएस में when we said share capital it included two things, equity as well as preference. यहां हम स्पेसिफिकली क्या बोलते हैं, इक्विटी शेयर कैपिटल। तो द प्रेफरेंस कहां गया? वो एक चैप्टर है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स, हम वहां पढ़ेंगे प्रेफरेंस कहां दिखता है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कहां दिखता है, वो वहां मालूम पड़ेगा, छोड़ दो। तो इक्विटी में आता है इक्विटी शेयर कैपिटल, और क्या आता है अदर इक्विटी। पहले हम क्या वर्ड यूज करते थे, पहले हम वर्ड यूज करते थे रिजर्व एंड सरप्लस। अब हम क्या वर्ड यूज करते हैं, अब हम यूज करते हैं word other equity. Now difference क्या है, why are we not using the word reserve and surplus here, why are we using the word other equity here? समझाने का ट्राई करता हूं। अगर रिजर्व एंड सरप्लस का स्कोप इतना था तो अदर इक्विटी का स्कोप इतना है। मतलब अगर ये आपका रिजर्व एंड सरप्लस है तो ये बाहर वाला आपका अदर इक्विटी है। तुमने वो बाहुबली मूवी देखी है, नीचे पहले एक वो भल्लाल देव का मूर्ति बनता है, उसके पीछे बाहुबली की इतनी बड़ी मूर्ति दिखाते हैं, तो भल्लाल देव था रिजर्व एंड सरप्लस और वो बाहुबली की इतनी बड़ी मूर्ति है अदर इक्विटी। तुम समझ रहे हो क्या? <coughs> तो ऐसा होता है। तो basically other equity is much on wider in scope. Other equity includes reserve and surplus, but उसके अलावा बहुत सारे तरह तरह की चीजें आती है अदर इक्विटी के अंदर, ठीक है। उसके अलावा आता है लाइबिलिटी साइड, उसमें नॉन करंट और करंट, हंसो मत तुम लोग, ठीक है। एनीवेज उसमें आता है फिर liability current, non current and current. अब एक आखिरी बात तुमसे मुझे करनी है, कर लूं? कर लो ना सर। नॉर्मली हम हर एक चीज का जो डिटेल्स होता है, जैसे नॉन करंट एसेट में पीपीई है, पीपी मतलब प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट, उसका डिटेल्स है, हम देते हैं नोट्स टू अकाउंट्स के अंदर, हर एक चीज का हम देते हैं डिटेल्स नोट्स टू अकाउंट्स के अंदर। लेकिन ये जो इक्विटी कैपिटल और अदर इक्विटी है, ये अदर इक्विटी में इतने सारे आइटम्स आते हैं ना कि सिर्फ एक नोट्स टू अकाउंट प्रेजेंट करना सफिशिएंट नहीं होता है, सिर्फ एक नोट्स टू अकाउंट प्रेजेंट करना सफिशिएंट नहीं होता है। तो अदर इक्विटी की वजह से हम पता है क्या करते हैं, हम एक सिंगल नोट देंगे तो काम नहीं चलेगा, हम इसके लिए बनाते हैं पूरा का पूरा स्टेटमेंट। इसको हम प्यार से बोलते हैं statement of changes in equity. क्या बोलते हैं इसको? Statement of changes in equity. प्यार से शॉर्ट फॉर्म में कहे तो एस ओ सी ई। क्या कहते हैं इसको? S O C E, statement of changes in equity. क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी चीजें आती है इसलिए स्टेटमेंट बनता है उसका। स्टेटमेंट कैसा दिखता है सर जरा बताओ, दिखाता हूं, इधर आओ, ये देखो, Statement of changes in equity, S O C I E बोल सकते हो, एस ओ सी ई बोल सकते हो, है ना, जो भी बोल सकते हो आप, जो पसंद है बोलो। तो उसमें क्या होता है, statement of changes in equity है ना, तो दोनों जो इक्विटी के एलिमेंट है, इक्विटी के दो एलिमेंट होते हैं, एक इक्विटी कैपिटल और एक अदर इक्विटी। ये दोनों एलिमेंट का अपन बनाते हैं मीठा मीठा प्यारा प्यारा टेबल। देख लो इधर, ये आपका हो गया इक्विटी कैपिटल, ठीक है। इक्विटी कैपिटल में क्या दिखता, क्या दिखाते हैं अपन, तीन कॉलम बनाते हैं। बिगनिंग ऑफ द ईयर, शुरुआत, साल के शुरुआत में कितना था, ड्यूरिंग द ईयर कुछ कैपिटल इशू किया क्या, और फिर एंड ऑफ द ईयर में कितना बचा। कैपिटल का ऐसे बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद बनता है आपका अदर इक्विटी का स्टेटमेंट। अब इसका स्टेटमेंट देखो भाई, ओ भाई साहब सर इतने सारे चीजें, इतने सारे चीजें। देखो अदर इक्विटी में क्या आ गया, रिजर्व एंड सरप्लस तो आया ही, ये तो आया ही अदर इक्विटी में, उसके अलावा भी तरह तरह की चीजें आ गई, उसके अलावा भी तरह तरह की चीजें आ गई, कितनी सारी चीजें आ गई। सर बैठ के याद करना पड़ेगा ना, नहीं, ये जितने भी चीजें हैं you will study all items in respective IND AS. आप वो रिस्पेक्टिव IND AS में अपन पढ़ लेंगे, तो आपको यहाँ बुद्धि लगाने का जरूरत नहीं है, ठीक है। ये जितने भी आइटम्स है ना, ये सब। <laughs> तो अभी आप देखोगे तो अदर इक्विटी में दो तरह के कॉलम्स है, एक ये वाले कॉलम्स, तो ये तो आप रिस्पेक्टिव IND AS में पढ़ोगे सारे कॉलम्स, और एक ये भी तो कॉलम्स है, ये भी तो लिखा हुआ है। ये बेसिकली क्या है, this is nothing but a reconciliation. Reconciliation of what, जो शुरुआत में था, फिर आपका जो ड्यूरिंग द ईयर हुआ, जैसे ड्यूरिंग द ईयर जो भी आपका था, ड्यूरिंग द ईयर आपने इनकम कमाई, जो भी आपका चेंज वगैरह हुआ उससे आपने किधर ट्रांसफर किया रहेगा रिजर्व्स वगैरह को, कोई रिटेन अर्निंग्स में वगैरह में ट्रांसफर किया रहेगा। मतलब ये आप रिको की तरह मान लो। रिको में मतलब क्या होता है, एक ओपनिंग दिया हुआ है, ठीक है, रिको में एक ओपनिंग दिया होता है, उसके बाद ये जो भी हुआ है ये आपका ड्यूरिंग द ईयर होता है। जैसे ड्यूरिंग द ईयर रिजर्व्स आपने कमाया, घटाया, क्या किया है ना, और उसके बाद आपको मिलता है एंड में क्लोजिंग बैलेंस क्या है। तो बेसिकली ये सारे कॉलम्स एक रिको की तरह होते हैं। रिको मतलब ओपनिंग, फिर ड्यूरिंग द ईयर आपने क्या किया और क्लोजिंग। सर हमको वापस से फॉर्मेट याद करना है क्या? Again I am saying you need not remember the format. आपको ऐसा एज इट इज रट्टा नहीं मारना है। और ये सब के बारे में हम वैसे भी बातें करेंगे जब हम रिस्पेक्टिव IND AS करेंगे, और बहुत सारे चैप्टर में हम प्रॉपर बैलेंस शीट प्रिपेयर करेंगे, तो इस ये सब की प्रैक्टिस वहां अपनी हो जाएगी। आपको यहां से मालूम होना चाहिए ऐसा कुछ एग्जिस्ट करता है। कल को अगर आप किधर वर्ड पढ़ो कि हमको statement of changes in equity बनाना है, तो अब्बा डब्बा जब्बा नहीं होना चाहिए, मालूम होना चाहिए कि अरे वो क्या होता है, क्योंकि इक्विटी में, इक्विटी और अदर इक्विटी में बहुत सारे आइटम्स आते हैं, तो उसका स्टेटमेंट बनता है।
ऐसा बस इतना याद होना चाहिए। तो तुमको समझा मैंने क्या डिस्कस किया? तो मैंने यहाँ दो बातें की। पहले मैंने बताया बैलेंस शीट एस, अभी आपको एएस वाली बैलेंस शीट भूल जानी है, उसको अपने ख्यालों से मिटा दो, भुला दो उसको, भुला दो उसकी यादों को गाइस, एएस की यादों को भुला दो। तो किसको याद रखेंगे सर? IND AS को याद रखेंगे सर। तो चालू किससे करना है? असेट साइड से, नॉन करंट करंट। फिर आएगा इक्विटी लाइबिलिटी, उसमें इक्विटी में इक्विटी कैपिटल अदर इक्विटी, फिर आएगा लाइबिलिटी, लाइबिलिटी में नॉन करंट करंट, सिंपल। सबको समझा? और बस इक्विटी का क्या बनेगा? स्टेटमेंट। जैसा अपन सबका दिखाएँगे details in notes to accounts, equity का बनेगा स्टेटमेंट, उसको बोलते हैं statement of changes in equity, simple. चलो ठीक है। उसके अलावा बैलेंस शीट में कौन से कौन से आइटम्स आएँगे देखो, जैसे अभी असेट साइड से शुरू कर रहे हैं अपन, देखो बैलेंस शीट दी हुई है तुम्हारे किताब के अंदर, ठीक है, बैलेंस शीट। अब असेट साइड में आएँगे, start with non current asset. तो इसमें बहुत सारे आइटम्स है, PP, capital work in progress, investment property वगैरह वगैरह वगैरह। ये सबके बारे में अपन कब पढ़ेंगे? रिस्पेक्टिव IND AS में। आप ऐसा समझ लो हर एक आइटम के ऊपर एक एक IND AS है। पीपी एक IND AS है, IND AS 16। Capital work in progress का मतलब क्या होता है? जो पीपी अंडर डेवलपमेंट है उसको बोलते हैं कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस, मतलब जो पीपी कंस्ट्रक्ट हो रहा है IND AS 16 में। इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी अलग से IND AS, IND AS 40, goodwill IND AS 38, ऐसा। तो ये सब के बारे में हम कहां पढ़ेंगे? रिस्पेक्टिव IND AS में। सर हमको तो नाम नंबर याद ही नहीं है, तुमको याद रखने किसी ने बोला ही नहीं है, मैं करवाऊंगा ना याद, ठीक है ठीक है। राहुल कहता है भुला दिया सर, एएस को भुला दिया, वेरी गुड ओके। <coughs> चलो सिमिलरली अपने पास करंट असेट्स भी है, है ना, तो करंट असेट्स में भी ये सब के बारे में अपन पढ़ेंगे रिस्पेक्टिव IND AS के अंदर, ठीक है। फिर ये इक्विटी का जो भी एलिमेंट है इसके लिए क्या बनता है अपना स्टेटमेंट बनता है, एस ओ सी ई बोलूंगा। और ये लाइबिलिटी के बारे में भी अपन कहाँ पढ़ेंगे? रिस्पेक्टिव IND AS में पढ़ेंगे। तुम समझे क्या? बस इतना ध्यान रखना। तो बैलेंस शीट के बारे में बताया मैंने आपको, और मैंने आपको बताया statement of changes in equity के बारे में। Is this clear to everyone? Yes sir, absolutely clear to everyone sir. क्या मैं आगे बढ़ सकता हूँ गाइस? आपकी आज्ञा हो तो, आपकी परमिशन हो तो ससुर जी? हाँ चलिए ठीक है सर, चलो आगे बढ़ो ससुर जी, चलो आगे बढ़ो आगे। अगला आता है statement of profit and loss. अब सर प्रॉफिट एंड लॉस में क्या क्या आता है? तो प्रॉफिट एंड लॉस का मोटा माटी फॉर्मेट है ना, initial format is same as AS. तो एएस में होता क्या था? एएस में ऐसा कुछ होता था, IND AS में भी यही है, ठीक है। हम लिखते थे पहले रेवेन्यू साइड, रेवेन्यू में दो item, revenue from operations, other income. ये तुमको थोड़ा बहुत आता है ना फॉर्मेट, थोड़ा बहुत मेरे को पता है तुम ये सब भूल जाते हो एक्सपेंस वाले साइड में क्या क्या आता था, बट थोड़ा बहुत तो आता है ना तुम लोग को, कि वो भी नहीं आता सर? थोड़ा थोड़ा तो आता है, ठीक है, तो थोड़ा थोड़ा काफी है मेरे लिए। तो प्रॉफिट लॉस ऐसा बनता था पहले, रेवेन्यू, रेवेन्यू में दो एलिमेंट, ठीक है। फिर एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस में क्या क्या आएगा सर? जो स्टॉक इन ट्रेड आपने खरीदा है, है ना, कोई आरएम कंज्यूम किया है। रॉ मटेरियल कंज्यूम का मतलब क्या होता है? कंज्यूम का मतलब होता है opening plus purchase minus closing, उसको बोलते हैं रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड। फिर आता है changes in inventory. Change in inventory मतलब याद है बचपन में जब हम ट्रेडिंग अकाउंट बनाते थे तो यहां लिखते थे ओपनिंग, यहां लिखते थे क्लोजिंग। अब एज पर IND AS के फॉर्मेट अपन इधर ही दे देते changes in inventory, opening minus closing, net करके दिखाओ यार, अलग अलग क्या दिखा रहे हो ऐसा। फिर depreciation amortisation, employee benefit expense, finance cost, other expense, इससे मिलेगा टोटल एक्सपेंसेस। फिर मिलेगा प्रॉफिट, ये जो मिलेगा आपको Total revenue minus total expense, आपको मिलेगा profit before exceptional items and taxes. इसमें आप क्या माइनस करोगे? एक्सेप्शनल आइटम्स माइनस करोगे, फिर मिलेगा profit before tax. Tax minus करोगे मिलेगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। नहीं लिखोगे ये सब तो भी चलेगा, लिखोगे तो जगह छोड़ देना, थ्री फोर्थ पेज छोड़ देना, घर पे बैठ के प्रैक्टिस भी हो जाएगी आपकी अच्छी खासी, ठीक है। अब ये तो आपका बेसिक फॉर्मेट हो गया प्रॉफिट एंड लॉस का। इसके अलावा प्रॉफिट एंड लॉस में एक और चीज आती है, किसी को पता है क्या आता है? चलो लेकिन मैं तो मानता हूं आपको कुछ नहीं पता है ना, मैं तो मानता हूं आपको FR का एफ भी नहीं आता है, तो चलो मैं मान लेता हूं आपको नहीं पता क्या आता होगा। तो बट प्रॉफिट एंड लॉस में एक और कैटेगरी बन जाती है, जैसा आपने बना ना रेवेन्यू एक्सपेंस, तो आपको मिला प्रॉफिट वगैरह आफ्टर टैक्स। एक और कैटेगरी बनती है प्रॉफिट एंड लॉस में। हाँ मुझे किसी ने आंसर किया चैट बॉक्स में, लेकिन मैं उनका आंसर नहीं पढ़ूंगा क्योंकि मैं मानता हूं किसी को भी नहीं आता वो आंसर, ठीक है। तो अब वो क्या आता है सर एक्स्ट्रा, हमको भी बताओ ना सर, बताओ ना सर, थोड़ा सा बताओ ना हमको भी सर, है ना, बताओ ना। मैं बोलूंगा मैं नहीं बताऊंगा, तुम बोलोगे बताओ ना सर थोड़ा सा, मैं बताओ ना, चलो बताता हूँ, ठीक है। तुम इतना फोर्स करो इसलिए बता रहा हूँ, ठीक है। हाँ <coughs> तो वो समझने के लिए एग्जाम्पल लेना पड़ेगा। लोगे एग्जाम्पल मेरे साथ? कह दो ना, लोगे एग्जाम्पल? लेंगे ना सर, क्यों नहीं लेंगे, आ जाओ तो एग्जाम्पल लिखना, ठीक है। This is a concept example, ठीक है। समझने का ट्राई करना क्या है। सपोज अब अपने पास पहले लैंड थी, ऐसा मान लेते हैं लैंड थी मेरे पास, क्या थी लैंड। तो पहले कब ली मैंने लैंड? 1995 में मेरे पास लैंड थी, 1995, 1995, बहुत बड़ा, बहुत पुराना है ना। तो तभी मैं एएस फॉलो करता था, बचपन में देखा था, लॉलीपॉप खाता था, एएस फॉलो करता था, एएस फॉलो करता था। तो जब तब हम, पता है एएस में क्या बोलता था वो, एएस वाज वेरी कंजर्वेटिव, तो बोलता था कॉस्ट पे रखो, कॉस्ट पे रखो। वो होता ना एएस एकदम कंजर्वेटिव था कि भाई वो होता ना जैसे it is like our old parents arrange marriage करने का, तो एएस ऐसा था कॉस्ट पर रखने का, ठीक है। तो सपोज आपने तभी लैंड खरीदी थी टेन लैक्स में, तो तभी अगर लैंड खरीदी रहेगी तो एंट्री क्या मारते हैं अपन लैंड खरीदने की? तुमको परचेज की एंट्री मारने को आती है? लैंड खरीद रहे हो तो लैंड अंदर आ रहा है, लैंड इज एन असेट, तो असेट अकाउंट डेबिट क्योंकि अंदर आ रहा है, और पैसा जाएगा बाहर तो टू कैश बैंक, परफेक्ट। तो हम कहेंगे land account debit to cash bank. कितना रहेगा हीरो लोग? टेन लैक्स, टेन लैक्स, बहुत ही शानदार, ठीक है। अब ऐसा मान लो कट शॉर्ट टू 2025, ठीक है, 2025, ऐसा रैंडमली ले रहा हूं मैं। कितने साल हो गए बीच में? 1995 से 2025, थर्टी ईयर्स हो गए, है ना। मेरे बुक्स में अभी भी लैंड दिख रहा है, मेरे बुक्स में अभी भी लैंड दिख रहा है, बुक्स में लैंड दिख रहा है, बट लैंड कौन से वैल्यू पे दिख रहा है उसको बोलते हैं कैरिंग अमाउंट। कैरिंग अमाउंट का मतलब क्या होता है? आपके बुक्स में जो भी वैल्यू पे कोई आइटम दिख रहा है उसको बोलते हैं कैरिंग अमाउंट। तो हमने तो कॉस्ट मॉडल फॉलो कर रखा है तो वो कॉस्ट पे दिख रहा है, that is ten lakhs. Very good answer, okay.
टेन लैक्स पे दिख रहा है, है ना? ठीक है, तो दस लाख पे अभी तक क्यों, क्यों टेन लैक्स पे दिख रहा है सर? अरे आपने तो कॉस्ट फॉलो किया ना एज पर एएस। ठीक है, अब ऐसा मान लो, अब मैंने लैंड को बेच दिया, sold this land in 2025 for let's say rupees 5 crore. भाई तब की दस लाख की लैंड आज की पांच करोड़ तो हो जाएगी ना कम से कम, है ना? इन 2025 बेच दिया, मैं बोला बेचो खत्म करो यार, है ना? तो अभी सेल की एंट्री मारनी पड़ेगी, तो जर्नल एंट्री फॉर सेल, बताओ क्या एंट्री मारूंगा सेल की इन द ईयर 2025। तो जब बेचोगे तो क्या अंदर आएगा? <coughs> क्या अंदर आएगा गाइस? पैसा अंदर आएगा। तो मैं बोलूंगा कैश बैंक अकाउंट डेबिट। हाँ सर, कितना पैसा आएगा? पांच करोड़ रुपया, फाइव सी आर। अब बेच रहे हो लैंड तो लैंड जाएगा बाहर। अब लैंड कौन से वैल्यू पे बाहर जाएगा? एक बात की कसम खा लेना। कैसी कसम खाओगे? ऐसे कसम खाओगे, ऐसे कसम खाओ, चलो ऐसे ऐसे बिना क्रॉस रखे कसम खाना। कसम खाना कि आज के बाद मेरे बैलेंस शीट से अगर कुछ भी बाहर जाएगा, आज के बाद मेरे बैलेंस शीट से कुछ भी बाहर जाएगा तो कैरिंग अमाउंट पे बाहर जाएगा, बराबर। कैरिंग अमाउंट मतलब जिस वैल्यू पे आपके बुक्स में दिख रहा था उस वैल्यू पे बाहर जाएगा। तो लैंड जब बाहर करोगे तो कौन से वैल्यू पे बाहर करोगे? कैरिंग अमाउंट के ऊपर बाहर करोगे, दैट इज टेन लैक्स पे बाहर करोगे। तो डिफरेंस आएगा ना, ये आपको प्रॉफिट हो गया। दस लाख का लैंड आपने फाइव सी आर में बेचा, टेन लैक्स का लैंड फाइव सी आर में सेल किया आपने, तो आपको हो गया प्रॉफिट। तो हम कहेंगे to profit on sale of land, how much is it? 4.9 CR. Now what is the issue with this? Now what is the issue with this? The issue with this is, अगर आप ऐसा फॉलो कर रहे थे ना तो दिक्कत ये आ रही थी कि कंपनी का सारा प्रॉफिट एक स्पेसिफिक ईयर में बुक हो रहा था, है ना। अगर आप इस कंपनी के शेयर होल्डर हो, अगर आपने इस कंपनी को देखा तो आप क्या बोलोगे, अरे कंपनी ने क्या परफॉर्म किया है, क्या 4.9 करोड़ का प्रॉफिट बुक किया कंपनी ने आज, है ना। जबकि मुझे बताओ, क्या ये प्रॉफिट सिर्फ 2025 वाले ईयर का था या ये लैंड की वैल्यू में अप्रिसिएशन 1995 से 2025 के बीच में हुआ? मतलब इन शॉर्ट, क्या ये अप्रिसिएशन ऑफ 4.9 सीआर एक स्पेसिफिक ईयर में बुक होना चाहिए था या over the period of 30 years book होना चाहिए था? व्हाट डू यू फील? ये आइडियली 4.9 से जो इंक्रीज हुआ, जो प्रॉफिट बुक हुआ है, ये तो आपने एक साथ बुक कर दिया बिकॉज लैंड कॉस्ट पे दिख रहा था। अब प्रॉफिट हुआ तो सारा एक साथ में हो गया। लेकिन आइडियली ये प्रॉफिट एक स्पेसिफिक ईयर का है या 30 इयर्स का है? परफेक्ट आंसर 30 इयर्स का है सर। क्यों? अरे लैंड के वैल्यू में तो हल हौले हौले हर साल थोड़ा थोड़ा अप्रिसिएशन हुआ रहेगा ना यार, हौले हौले हर साल थोड़ा थोड़ा अप्रिशिएट हुआ रहेगा। ये तो हमारी अकाउंटिंग थी जिसकी वजह से हमको सारा प्रॉफिट एक स्पेसिफिक ईयर में दिख रहा है, है ना। ये तो हमारी घटिया अकाउंटिंग थी ना जिसकी वजह से हमको सारा प्रॉफिट एक साल में दिख रहा है। बट ये प्रॉफिट अगर हम हौले हौले हर साल बुक करते हुए चलते तो फिर आपका प्रॉफिट इतना इन्फ्लेटेड नहीं दिखता ना एक स्पेसिफिक ईयर में।
है ना। यस, तो अब करें क्या, अब क्या करें इस केस में, ठीक है। तो है ना, इसके लिए एक और समाधान दिया अपने IND AS भाई साहब ने। क्या समाधान दिया सुनना। अच्छा, किसी ने कहा उनका वीडियो लैग कर रहा है, मेरे सिस्टम में ना लैग नहीं आ रहा है, तो लैग आपके एंड से, तो आपका इंटरनेट कनेक्शन स्टेबल नहीं रहेगा तो कभी-कभी आपको लैग दिखेगा, तो please have a stable internet connection, ठीक है। चलो यस, अब केस टू, चलो ये तो एएस कहता था, ठीक है, कि आप कॉस्ट पे रखो, लेकिन आप कहोगे सर आप जो कह रहे हो कि थर्टी इयर्स में प्रॉफिट बुक होना चाहिए, ये भी तो गलत है ना, क्योंकि आपने बेचा अभी है तो प्रॉफिट तो अभी होना चाहिए ना। समझाता हूं ना कैसे होएगा, सुन लो। तो केस टू, अब IND AS में आते हैं। IND AS है हमारा थोड़ा प्रोग्रेसिव ख्याल का, है ना। IND AS कैसा है, प्रोग्रेसिव ख्याल का। वो बोलता है कि आप चाहो तो कॉस्ट पे रखो, बट लेकिन आप चाहो तो हर साल उसको फेयर वैल्यू पे भी रख सकते हो, है ना, उस साल की जो रिस्पेक्टिव फेयर वैल्यू है उस पे भी रख सकते हो। मतलब IND AS आपके आज के बच्चों की तरह है, अरेंज मिली तो अरेंज, लव अगर लव लव है तो लव मैरिज कर लो, ना मिली तो अरेंज कर लेना ना, लेकिन आप लव मैरिज भी कर सकते हो। एएस वाज लाइक अपने दादा दादी की उम्र का, अरे अरेंज मैरिज करने का, लव में कुछ रखा नहीं है ये वो, ये थोड़ा प्रोग्रेसिव आदमी है, बोलता है लव अरेंज जो करना है करो, है ना, बढ़िया। इतना प्रोग्रेसिव है कि अच्छा, इतना प्रोग्रेसिव है कि बोलता है बिना शादी के भी लव करो, बढ़िया है सर, हाँ ये कर लो तुम पहले, एनीवेज <laughs> इधर आ जाओ। तो IND AS बोलता है कॉस्ट पे रखो, फेयर वैल्यू पे रखो, किस पे भी रखो चलेगा। इसका मतलब क्या होता है, तो सपोज आपने लैंड खरीदी 1995 में, ठीक है, परचेज किया, purchased land for how much, 10 lakhs. तो आप एंट्री क्या मारोगे हीरो लोग, land account debit to cash bank, 10 lakhs, 10 lakhs, ठीक है, 10 लैक्स, 10 लैक्स। अब ऐसा मान लो एक साल के बाद इन द ईयर 1996 क्या आपने लैंड को बेचा? नहीं, लैंड आपके पास ही है। तो आपने खरीदा था 10 लैक्स में, आज अगर आप मेरे से पूछो इसकी फेयर वैल्यू कितनी है, तो इसकी फेयर वैल्यू आज हो गई है लेट्स से 17 लैक्स। क्या आप इसको 17 में बेच रहे हो क्या? नहीं। लेकिन IND AS ने क्या ऑप्शन दिया, चाहो तो कॉस्ट पे रखो, चाहो तो फेयर वैल्यू पे रखो। तो हम चाहते हैं कि हम फेयर वैल्यू पे रखें। फेयर वैल्यू पे रखने का मतलब क्या होता है, बिना लैंड के बेचे आप लैंड की वैल्यू इंक्रीज कर सकते हो up to the fair value, ठीक है। इसका मतलब आप लैंड को किस पे वैल्यू करोगे, you will value at fair value, you will value at fair value. इसका मतलब मेरा लैंड 10 लाख पे दिख रहा था ना, अब मुझे 10 लाख से लैंड को 17 पे लेकर जाना है, तो मुझे लैंड की वैल्यू इंक्रीज करनी है कि डिक्रीज करनी है? सोच समझ के बताओ, लैंड की वैल्यू इंक्रीज करनी है कि डिक्रीज करनी है? सर आपको तो लैंड की वैल्यू इंक्रीज करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि आपको 10 से 17 पे लेकर जाना है, तो आप इंक्रीज करोगे लैंड की वैल्यू। कितने से इंक्रीज करूंगा मैं? 7 लाख से वैल्यू इंक्रीज करूंगा ना, I will increase the value by 7 lakhs. Yes, ठीक है।
तो लैंड को जब इंक्रीज करना होता है तो लैंड एक असेट है, असेट को इंक्रीज करने के लिए आप डेबिट करते हो। आपको ये बेसिक अकाउंटिंग रूल पता है, asset has a debit balance, liability has a credit balance. तो जब असेट का डेबिट बैलेंस है तो असेट को इंक्रीज करने के लिए भी डेबिट करना पड़ता है। सोचो सर किस लेवल पे आके मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, बट मैं इसी लेवल पे पढ़ाऊंगा आपको, एकदम बेसिक लेवल पे, ठीक है। तो आप बोलोगे land account debit, land increase करेंगे बाय सेवन लैक्स। टू क्या बोलूंगा, टू क्या बोलूं, टू कैश बैंक बोलूं क्या? पैसा आया क्या तुमको? नहीं ना, तो कैश बैंक थोड़ा ना बोलेंगे, तो क्या बोलेंगे? मैं बोलूं एक तरीके से आप एक प्रॉफिट बुक कर रहे हो, एक तरीके से आप एक प्रॉफिट बुक कर रहे हो जो कि है अनरियलाइज्ड प्रॉफिट। लिखो मत ना, लिखो मत, लिखो मत, अब ये लिखो मत, सुनो मेरी बात सिर्फ। मैं बोलूं it is an unrealised profit seven lakhs. अब दिक्कत क्या है, आपके माइंड में एक सवाल आएगा, ये फेयर वैल्यू गेन है ना बेसिकली, ऐसा कह दो this is a fair value gain, लिखो मत ये नाम, ठीक है, मैं बताऊंगा आपको, this is a fair value gain seven lakhs, ठीक है। अब दिक्कत क्या है इसके अंदर, देखो जब हम प्रीवियस वाले एग्जांपल में केस वन में 4.9 सीआर का प्रॉफिट बुक कर रहे थे, ये तो रियलाइज्ड प्रॉफिट था ना, बेचा तब प्रॉफिट हुआ, तो ये तो प्रॉफिट एंड लॉस में जा सकता है, लेकिन ये जो प्रॉफिट है ये तो अनरियलाइज्ड है। अब आप बोलोगे सर ये प्रॉफिट तो कंपनी ने कमाया ही नहीं अब तक, तो आप ऐसे कैसे प्रॉफिट बुक कर रहे हो? बस यही तकलीफ थी। होता क्या था, कंपनी जब कोई अनरियलाइज्ड प्रॉफिट बुक करता था ना, तो मालूम कैसे पड़ेगा ये प्रॉफिट कमाया हुआ है नहीं कमाया हुआ है, कैसे मालूम पड़ेगा? तो इसलिए क्या किया गया, प्रॉफिट एंड लॉस में एक स्पेशल हेड क्रिएट कर दिया ओसीआई का। किसका? ओसीआई। फुल फॉर्म क्या है? अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, है ना। और बोला गया कि कुछ कुछ स्पेसिफिक अनरियलाइज्ड प्रॉफिट्स, कुछ कुछ स्पेसिफिक अनरियलाइज्ड प्रॉफिट्स हम उस ओसीआई के हेड में डालेंगे। कहां डालेंगे? ओसीआई के हेड में डालेंगे। ओसीआई मतलब अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, ठीक है। <coughs> मतलब ऐसा समझ लो मिसलेनियस इनकम के हेड में डालेंगे उसको। तो अब अगर सपोज मैं आपको ऐसा बोलूं कि आपके प्रॉफिट एंड लॉस में उन्होंने दो कैटेगरीज क्रिएट कर दी, ठीक है। प्रॉफिट एंड लॉस के दो हिस्से बन जाते हैं आपके, एक बनता है आपका प्रॉफिट एंड लॉस और एक बनता है आपका ओसीआई, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूं ओसीआई का फुल फॉर्म क्या है? अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, ठीक है। तो अभी अगर सपोज आप शेयर होल्डर हो, ठीक है, मैंने आपसे कहा कि कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस में दिख रहा है प्रॉफिट सेवेंटी लैक्स का और ओसीआई में दिख रहा है प्रॉफिट फाइव लैक्स का, ऐसा रैंडमली मान लेते चलो, ठीक है, रैंडमली मान लिया मैंने। तो मैं बोलूं एज अ शेयर होल्डर आपके लिए इंटरप्रेट करना कितना आसान हो गया कि कंपनी का कोर प्रॉफिट वुड बी सेवेंटी लैक्स और ये जो फाइव लैक्स है शायद कंपनी का अनरियलाइज्ड प्रॉफिट होगा।
तो इंटरप्रिटेशन बिकम्स ईजी। इसलिए बोला कि कुछ कुछ अनरियलाइज्ड प्रॉफिट आप ओसीआई में डालोगे, ठीक है। तो ओसीआई क्यों क्रिएट किया गया? To record some unrealised profits या लॉसेस वगैरह जो भी है, वो बात, बात करेंगे अपन इस बारे में। तो सर हम ऐसा कह दे क्या कि इस दुनिया के सारे अनरियलाइज्ड प्रॉफिट ओसीआई में आएंगे? ऐसा मत कहना, ऐसा मत कहना। इस दुनिया के सारे अनरियलाइज्ड प्रॉफिट ओसीआई में नहीं आते हैं। इस दुनिया के सारे अनरियलाइज्ड प्रॉफिट ओसीआई में नहीं आते हैं। सिर्फ कुछ ऐसे आइटम्स हैं जो IND AS ने डिफाइन किए हैं, वही ओसीआई में आते हैं। बट वो आइटम्स नॉर्मली अनरियलाइज्ड प्रॉफिट वाले आइटम्स ही होते हैं। I repeat this again, OCI में आते हैं अनरियलाइज्ड आइटम्स, लेकिन इस दुनिया के सारे अनरियलाइज्ड प्रॉफिट्स ओसीआई में नहीं आते हैं। तो कौन से आएंगे? जो स्पेसिफिक IND AS ने डिफाइन किए वो वाले आएंगे। उसमें से एक ये है रीवैल्यूएशन वाला जो प्रॉफिट आता है ना आपको लैंड पे, ये ओसीआई में ही आता है। तो ये IND AS 16 ने डिफाइन कर रखा है कि इसको ओसीआई में डालना है। तो जब वो अपन रिस्पेक्टिव IND AS में पढ़ेंगे कि ऐसे कौन से कौन से आइटम्स हैं जो ओसीआई में आते हैं, तुम समझ रहे हो? तो ये चीज मैं आपको लिखा देता हूँ, चलो इधर आ जाओ। आप प्रॉफिट एंड लॉस में ना अगर आपने नहीं बनाया फॉर्मेट कोई बात नहीं, सिर्फ हेडिंग दो प्रॉफिट एंड लॉस, उसमें दो हिस्से बनाओ पीएनएल ओसीआई, ठीक है। <coughs> ओसीआई के बाजू में लिखना, ओसीआई के बाजू में इधर किधर लिखना, few items, few items will be recorded in OCI, okay, defined by respective IND AS. Also write in OCI few unrealized gains and losses are recorded. When I say few, few means defined by IND AS, but not all. अब वो few कौन से है? वो few are defined by respective IND AS, simple. Few unrealized gains and losses are recorded, but not all. सारे नहीं, कुछ कुछ, ठीक है। उस कुछ कुछ में लैंड का तो एक है, मतलब वो पीपी वगैरह में एक आता है, वो अपन रिस्पेक्टिव IND AS में समझेंगे, आपको समझ भी जाएगा वो सब चीज़ें। लिखा मेरे हीरो लोग ये सब चीज़ें, ठीक है, चलो समझ गया हमको सर।
तो अब ये लिखा तुमने गाइस, थोड़ा स्पीड मेंटेन करना लिखने में, ठीक है, ओके। अब नीचे जो मैंने लिखा ना अनरियलाइज्ड प्रॉफिट, इसका मैं टर्म चेंज कर दूंगा, इसलिए बोला था मत लिखो तभी। अब इसका टर्म अपन पता है क्या रखेंगे, इसको प्यार से हम बोलेंगे रीवैल्यूएशन गेन। क्या बोलेंगे इसको? रीवैल्यूएशन गेन। और ये कहाँ जाएगा? हमारे प्यारे ओसीआई में जाएगा, सेवन लैक्स। क्यों? क्योंकि ये क्या है, ये अनरियलाइज्ड है इसीलिए, है ना। ये पीएनएल में आपको चाहिए सा लिखो, ये पीएनएल में नहीं जाएगा। ऐसे पीएनएल लिख के काटो छोटा सा, तो मजा आएगा ना, आपको याद रहेगा, हाँ पीएनएल में डालना, ओसीआई में डालना है। क्यों डालना है वो सब आपने लॉजिकली सब डिस्कस किया। तो तुमको ये चीज समझी कि ओसीआई पिक्चर में क्यों आता है। काफी लोग को शायद आज के पहले पता होगा कि ओसीआई का कुछ होता है, शायद पता होगा कुछ लोगों को, कुछ लोगों को तो पता ही नहीं था, कोई बात नहीं, बट मालूम पड़ा क्यों आया ओसीआई। अभी कितना इजी होगा ना इंटरप्रेट करना। हाँ सर इजी तो हो गया, very good. Is this clear to everyone? Yes. अच्छा, जब आप लैंड की वैल्यू सेवन लाख से इंक्रीज कर देते हो तो लैंड का न्यू कैरिंग अमाउंट कितना हो जाता है? कैरिंग अमाउंट मतलब लैंड अब आपके बुक्स में कौन से वैल्यू पे दिख रहा है। तो पहले टेन लैक्स पे था, आपने सेवन लैक्स से इंक्रीज किया, तो अब नाइनटीन नाइनटी सिक्स में लैंड का कैरिंग अमाउंट सेवनटीन लैक्स हो जाएगा। कैसे? क्योंकि टेन लैक्स था, आपने सेवन लैक्स से और बढ़ाया तो अब वो सेवनटीन हो गया। तुमको समझ पड़ा मैंने क्या किया? यस, एकदम समझ गया सर, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। <coughs> किसी ने कहा है कि सर आप ये जो बोर्ड पे लिख रहे हो वो नोट्स पीडीएफ में शेयर करोगे? हाँ, आपके गूगल ड्राइव पे शेयर होंगे। ओके चलो। अच्छा, तो ओसीआई दिखता कैसे है सर? मतलब जैसे आपने यहाँ तो बताया कि दो हिस्से होते हैं, तो पता है दिखता कैसे? अब आपके statement of profit and loss के दो हिस्से होते हैं, आपके statement of profit and loss के दो हिस्से होते हैं। एक पहला हिस्सा रहेगा part one, you can say part one is PNL, है ना, और पार्ट टू इज ओसीआई। मतलब ओसीआई आपके statement of profit and loss का हिस्सा है, ओसीआई आपके statement of profit and loss का हिस्सा है, बट एक अलग से कैटेगरी बन जाती है। तो मैं बोलूंगा सेकंड कैटेगरी आपकी ओसीआई की बन जाती है, बराबर। तो ओसीआई में आप दिखाते हो रीवैल्यूएशन गेन, ओसीआई में आप दिखाते हो रीवैल्यूएशन गेन। कितना आपने को आया था? सेवन लैक्स आया था ना, तो सेवन लैक्स में ऐसा दिखा देता हूँ। तुमको समझा? यस, ठीक है। अच्छा एक और चीज बात कर लेता हूँ। सपोज आपका पीएनएल वाला प्रॉफिट, जो पीएनएल वाला प्रॉफिट था पैट, सपोज आपका पैट आया सेवेंटी लैक्स, ये अज्यूम कर रहा हूं मैं, ठीक है, अज्यूम, और आपका ओसीआई वाला प्रॉफिट आया सेवन लैक्स, ये दोनों मिला के भी कुछ आता है। सपोज ओसीआई में बहुत सारे टर्म्स आ गए आपके, फिर एक तीसरी कैटेगरी बनती है पीएनएल का प्रॉफिट प्लस ओसीआई का प्रॉफिट। पता है मिला के क्या बोलते हैं उसको? पीएनएल प्लस ओसीआई मिला के बनता है टीसीआई। क्या बनता है? TCI. Full form is total comprehensive income.
क्या है इसका full form? Total comprehensive income. ये क्या है? पीएनएल प्लस ओसीआई का मिश्रण, पीएनएल प्लस ओसीआई का मिश्रण, उसको बोलते हैं टीसीआई, टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम। तो सपोज आपका पैट हुआ 70 लैक्स, ओसीआई का प्रॉफिट है 7 लैक्स, तो टोटल मिला के हो गया 77 लैक्स। तो देखो ना एज अ शेयर होल्डर कितना इजी होगा इंटरप्रेट करना, कंपनी का पूरा प्रॉफिट 77, इसमें से अनरियलाइज्ड 7, कोर प्रॉफिट 70 लैक्स, समझे? यस। चलो तो टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, ठीक है, OCI plus PNL will be TCI. Okay sir, आगे बढ़ो। Can I proceed further guys with you? क्या मैं आपके साथ आगे प्रोसीड कर सकता हूँ? यस सर, आप कर सकते हो। ठीक है, चलो तो 1996 में मेरा प्रॉफिट कितना हो गया था? 7 लैक्स का। New carrying amount was 17 lakhs. Okay चलो मैं एक साल और आगे बढ़ूँ, सपोज मैं 1997 में आ जाता हूँ। अब थोड़ा अपन फटाफट करते हैं। सपोज अब मेरे लैंड की फेयर वैल्यू हो गई 20 लैक्स। कितनी हो गई मेरे लैंड की फेयर वैल्यू? 20 लैक्स हो गई सर। तो अब मैं क्या एंट्री मारूंगा? अब आपको एंट्री मारनी है, वैल्यू 17 से लेकर 20 हो गई, तो कितने से बढ़ गई? कितने से बढ़ गई? 3 लाख से बढ़ गई। 17 से 20 हो गई, 3 लाख से बढ़ गई। अभी भी ये अनरियलाइज्ड ही है, तो क्या करेंगे इसका? अभी एंट्री खुद से ट्राई करोगे? चलो तुमको 10 सेकंड्स दिए, खुद एंट्री मारो अपने किताब में। अरे तुमने पहले आंसर कर दिया यार, देखो तुम ऐसे फटाफट आंसर करोगे तो मैं नहीं खेल रहा यार गाइस, तुम ऐसे पहले एकदम जल्दी जल्दी आंसर करोगे मैं नहीं खेल रहा यार। हाँ, चलो तो very good, but good job. So land account debit to revaluation gain, ठीक है, कितना? 3 लैक्स, 3 लैक्स। कहां जाएगा ये गेन? कहां जाएगा ये गेन? वेरी गुड, ओसीआई में जाएगा ये गेन। बहुत ही शानदार। कहां जाएगा ये गेन? ओसीआई में जाएगा ये गेन। तुमको समझा? 3 लैक्स, 3 लैक्स। <coughs> बहुत ही बढ़िया, मजा आ गया। ठीक है, अब एक बात बोलूं क्या, एक साल और आगे आते हैं। सपोज अब लैंड, अच्छा लैंड का कैरिंग अमाउंट कितना हो जाएगा वैसे? सीए मतलब कैरिंग अमाउंट था, it will become 20 lakhs ना नाउ। 17 था, 3 से इंक्रीज का 20 लैक्स हो गया। अब 1998 में अपन ने पता है क्या किया? लैंड ही बेच दिया, sale of land, sale of land. Suppose अपन ने बेचा 22 लैक्स में, कितने में बेचा? 22 लैक्स में बेच दिया मैंने। एंट्री मारना, ठीक है, चलो साथ में एंट्री मारते। तो बेचा आपने 22 लैक्स में, पैसा आएगा? आएगा ना sir. Cash bank account debit 22 lakhs to land. Land, land आपकी बाहर जाएगी at carrying amount. Always remember, बाहर जाने वाली चीज कैरिंग अमाउंट पर बाहर जाएगी। What is the carrying amount of land guys? अब कैरिंग अमाउंट मतलब लेटेस्ट कैरिंग अमाउंट देखना, latest carrying amount was very good 20 lakhs, तो 20 लैक्स पे बाहर चला गया। अब जो मुझे गेन हुआ 2 लैक्स का, ये गेन कहां जाएगा ये बताओ। ये जो गेन होएगा 2 लैक्स का, ये कहां जाएगा ये बताओ, कहां जाएगा ये बताओ। अगर आपने कहा ये गेन जाएगा ओसीआई में, तो आपका जवाब गलत है। मुझे सबसे पहले आंसर कर दिया है करण, अलेखा, तुषार, तन्वी और, अ, असव और सौम्या ने कि सर ये गेन तो आपका पीएनएल में जाएगा। क्यों? वाई पीएनएल में सर? अरे मुन्ना ये तो रियलाइज गेन है ना, ये वाला गेन तो माता पिता अप्रूव कर ही लेंगे क्योंकि ये गेन तो शादी के बाद हुआ है। अगर तुमने कोई गेन शादी के पहले किया तब वो अप्रूव नहीं करेंगे ना। समझ रहे हो? तू समझा? नहीं नहीं तू नहीं समझा। तू समझा? <laughs> नहीं तू नहीं समझा। अरे तुम समझ रहे हो क्या? तो भाई साहब रियलाइज्ड गेन है ये, तो ये जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में। ये तो गेन हुआ है ना बेचने पे, ठीक है सर, तो ये प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा। ओके सर, आपको समझा कैसे? अब देखो ना ये वाली अकाउंटिंग कितनी स्मूथ है। जैसे अपन केस वन कर रहे थे, केस वन में क्या दिक्कत था, सारा प्रॉफिट एक साथ बुक हो रहा था, तो कितना इन्फ्लेटेड फिगर दिख रहा था अचानक से 4.9 सीआर का प्रॉफिट। अब ये देखो ना कितना हौले हौले प्रॉफिट बुक किया है, जो अनरियलाइज था वो ओसीआई में बुक किया है, जो रियलाइज था वो अपने पीएनएल में बुक किया है। तुम समझ रहे हो? यस, वैसा तो हौले हौले दिखा। तो ये बेसिक अकाउंटिंग है। अब आपके मन में बहुत सवाल भी होंगे कि सर जब आप लैंड बेच दोगे तो ये जो पुराना ओसीआई में आपने बुक किया है इसका क्या होगा? जो आपने पुराना ओसीआई में बुक किया है उसका क्या होगा सर? तो उसका क्या होगा पुराने वाले ओसीआई वाले गेन का, उसका बात अपन यहां नहीं कर सकते। उसका बात अपन लैंड के लिए एक IND AS है, IND AS 16, उसमें डिस्कस करेंगे। मतलब इसके रिगार्डिंग मैंने आपको सस्पेंस में रख दिया कि पुराने वाले गेन का जो अपन ने ओसीआई में बुक किया हुआ है उसका क्या होगा, तो वो तुम सस्पेंस में रहो अभी फिलहाल। तो अपन एकदम क्लिफ हैंगर पे छोड़ दिया उसको। तुम समझ गए क्या? यस, तो मैं लिख दूं ऐसा, मैं लिख देता हूं इधर, पुराना गेन बुकड इन ओसीआई, इसका क्या होगा when you sell the land? कहां बात करेंगे?
in IND AS 16 PP. बहुत सारी चीजें हैं कि suppose sir fair value decrease हो गई तो कल को लॉस आया तो वो सब बातें मैं IND AS 16 में करूंगा। मेरे, मैंने आपसे ये डिस्कशन है ना लैंड का अकाउंटिंग सिखाने के लिए नहीं किया है। अपन उसका अकाउंटिंग बहुत शानदार तरीके से 16 में पूरा तबीयत से सीखेंगे। मैंने आपको ये एग्जाम्पल सिर्फ एक चीज बताने के लिए किया है कि ओसीआई आपके जिंदगी में क्यों आया, बस। तो अगर आपके मन में लैंड के अकाउंटिंग को लेकर बहुत सारे सवाल आ रहे हैं, please keep it on hold, क्योंकि हम वो इंडिया से नहीं पढ़ रहे ना, हम तो सिर्फ ये डिस्कस करने आए थे कि ओसीआई क्यों आया, ये समझा तुमको ओसीआई क्यों आया, बस इतना मालूम होना चाहिए। अब इसका मैं फ्यूचर में क्या करूंगा, कैसे करूंगा, वो अपन एकदम शांति से शांतिपूर्वक बात करेंगे IND AS 16 के अंदर, प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें करेंगे वहां। क्या तुमको समझ में आता है? फेयर वैल्यू गिर गई तो क्या होगा, असेट के बेचने पे पुराने वाले इसका क्या होगा, वो सब अपन वहां बात करेंगे। ठीक है सर, समझ गया आपकी बात। तो हम अभी अपने मन को थोड़ा शांत कर लेते हैं ये सब सवालों को लेकर। वेरी गुड। क्या मैं आगे बढ़ूं आपके साथ? मेरे को एक आध दो बातें और करनी है आपसे। क्या मैं कर लूं? कह दूं क्या आपसे? कह दूं क्या आपसे जो मेरे मन में है, जो मेरे दिल में है, कह दूं क्या आपसे वो बातें? कह दो सर, चलो कह देता हूं। तो ये हो गया, आपको मैंने बता दिया ओसीआई क्या होता है। ठीक है, चलो <coughs> अब आप देखना चाहते हो ओसीआई के बारे में, यहाँ देखो, यहाँ देखो, जैसे अब ये प्रॉफिट एंड लॉस है। अब आपको देखो चीजें कितनी बेटर समझ में आएगी। Revenue from operation, other income, total income हो गया, फिर आपका एक्सपेंसेस हो गया, टोटल एक्सपेंसेस हो गया, फिर आपको मिला प्रॉफिट फॉर द पीरियड, है ना। फ्रॉम कंटिन्यूइंग ऑपरेशन अपन अलग दिखाते हैं, फ्रॉम डिसकंटिन्यूइंग अपन अलग दिखाते हैं, ठीक है, वो सब ठीक है, अलग बात। तो बेसिकली मिल गया आपको profit loss for the period, normal PNL वाला प्रॉफिट, ये आपका हो गया, ऐसा लिख दो इधर चाहिए तो पीएनएल वाला प्रॉफिट, पीएनएल वाला प्रॉफिट, ठीक है, ये सर ये तो हो गया हमारे लिए। उसके अलावा अब फिर आता आपका ओसीआई, ओसीआई तुम समझ रहे हो, तो ये आपका ओसीआई हो गया। तो पीएनएल प्लस ओसीआई मिला के क्या बनता है, नीचे देखो इधर बनता है टीसीआई, टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, है ना। इसमें क्या क्या आया, item number 13 plus item number 14, देखो ना 13 वाज पीएनएल, 14 वाज ओसीआई, तो मिला के बना टीसीआई। ये बेसिक बेसिक आपको चीजें याद होनी चाहिए, फिर अपन ईपीएस दिखाते हुए अलग से, वो ठीक है। तुमको समझ में आया? यस। अच्छा एक और चीज है, ओसीआई में ना दो कैटेगरीज होती है। देखो आप देखोगे ना ध्यान से तो ओसीआई में आपको दिखेगा दो, ए और बी। ए का हेडिंग देखना, ए का हेडिंग, ये ए वाले पार्ट का हेडिंग देखो क्या दिया हुआ है heading, items that will not be reclassified to PNL. इसको मैं शॉर्ट फॉर्म में बोलता हूं एनआर, एनआर वाला ओसीआई। एनआर मतलब नॉन रेसिडेंट नहीं होता है, वो तुम्हारा टैक्सेशन नहीं पढ़ाना मैं तुमको। Items that will not be reclassified to PNL, ठीक है। और फिर आता है items that will be reclassified to PNL, इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलूंगा मैं आर।
ठीक है, इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलूंगा मैं आर। तो एक होता है ओसीआई एनआर, एक होता है ओसीआई आर, ठीक है। तो ओसीआई के अंदर भी दो कैटेगरीज होती है, ओके। ये तो आप जहां ओसीआई आपने लिखा है ना इधर, तो आप इधर लिखोगे सिर्फ कि ओसीआई में भी होती है दो कैटेगरी, ऐसा सिर्फ लिख दो ना प्यार से बाजू में, ठीक है, बाजू में किधर लिखो ना, ओसीआई में होती है दो कैटेगरीज, एक होता है एनआर, एक होता है आर। तो मैं लिखूंगा एक होता है ओसीआई आर, एक होता है ओसीआई एनआर। अब ये दोनों क्या होता है, ये आर क्या होता है, आर का full form is reclassifiable to PNL, reclassified to PNL. NR का फुल फॉर्म क्या था, not reclassified to PNL. R का full form is reclassified to PNL, NR का full form is not reclassified to PNL, है ना। अब ये दोनों का मतलब क्या है, इसके बारे में भी डिस्कशन मैं आपसे अभी नहीं कर सकता, मुझे अभी रखनी पड़ेगी चुप्पी। तो कहाँ बात करोगे सर, IND AS 16 में बातें करूंगा इसके बारे में। मैं लिख दूं we will discuss in IND AS 16, we will discuss about this in IND AS 16 in detail कि आर क्या होता है, एनआर क्या होता है, ये बात ध्यान रखना। क्लियर मेरे हीरो लोग? यस। अच्छा, सतीश ने मेरे से क्वेरी पूछी है, टैक्सेशन इंपैक्ट पूछा है कि सर आप 10 में खरीद रहे हो, फिर बीच में आप अनरियलाइज्ड गेन बुक कर रहे हो, फिर आप रियलाइज्ड गेन बाद में बुक कर रहे हो, तो टैक्सेशन का इंपैक्ट क्या होगा? क्या हम डायरेक्ट टैक्सेशन पढ़ रहे हैं इधर? नहीं, हम अकाउंटिंग पढ़ रहे हैं। तो टैक्सेशन के बारे में अपन यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे, उसके लिए आपको इनकम टैक्स एक्ट रिफर करना चाहिए, ठीक है। और थोड़ी बहुत टैक्सेशन की बातें हम वैसे एक IND AS है IND AS 12 वहां करेंगे जो अकाउंटिंग में रेलिवेंट है, ठीक है, ध्यान रखना। चलो <coughs> हम सबके क्वेश्चन का एक ही आंसर है, रिस्पेक्टिव IND AS, तो सबर करो। ओमकार ने मेरे मन की बात कह दी है कि आज फर्स्ट डे है ना, हमको ऐसा लगता है फर्स्ट डे भी हम सब कुछ पढ़ ले, लेकिन वो पेशेंस ही रखना पड़ेगा क्योंकि बहुत सारी बातें रिस्पेक्टिव IND AS में आएगी, है ना। बट मुझे बेसिक बेसिक बातें मैं डेफिनेटली आपसे कर ही सकता हूँ, ठीक है सर। चलो एक और बात है, सुनो ना मेरी बात। अच्छा, दिव्या कहती है आप सिर्फ ऐसा क्यों बोलते हो ओनली हीरो लोग, हीरोइन लोग भी बोलो। भाई ये तो तुम लोग मेरे को उसमें फंसा दोगे। <laughs> क्या होता है वो फेमिनिज्म में कि ये हीरो लोग हीरो लोग क्या करते हो, हीरोइन लोग भी बोलो। Okay sorry, okay hero heroine लोग, फाइन, ठीक है। चलो अब एक और बात है, सुनो ना। वैसे तो स्केड्यूल 3 को मेरे को जितनी बात करनी थी मैंने कर ली। अच्छा एक और चीज, अगर आप देखोगे ना नीचे जाकर, मतलब जहां प्रॉफिट लॉस खत्म होता है, तो वहां आप देखोगे ना ओसीआई में, तो ओसीआई में भी दो कैटेगरीज है, ठीक है, नॉट लेस नॉट एनआर और आर, बराबर। तो उसमें कौन से कौन से आइटम्स आते हैं, मैंने कहा था ना they have been defined by respective IND AS, तो आइटम्स का लिस्ट दिया हुआ है।
ये लिस्ट कब काम आएगा आपके, जब आप पूरा सारे IND AS पढ़ लोगे तो ये लिस्ट काम आएगी। तो ये कौन से कौन से आइटम्स है, कहाँ पढ़ेंगे, रिस्पेक्टिव IND AS में पढ़ेंगे। अभी रट्टा मत मारना बैठ के कि एनआर में कौन सा आइटम्स है, आर में क्या आइटम है, अपने को पता ही नहीं एनआर आर क्या होता है। बेसिकली ये दिया हुआ है कि ओसीआई में कौन से कौन से आइटम्स आते हैं, ठीक है। तो वो लिस्ट अभी नहीं समझेगी, रिस्पेक्टिव IND AS पढ़ने के बाद लास्ट में समझेगा आपको, ठीक है। चलो ठीक है। As per law he includes she, so hero includes hero heroine, very good, ठीक है। तुम ये कर लो पहले। अच्छा एक और बात है, मुझे लगता है तुमको पता होगी लेकिन मैं डिस्कस कर लूँ क्या, ये मान के कि तुमको शायद नहीं पता होगी। बताओ, कर लो सर, कर ही लो आप तो, आप मना तो ना करोगे, बोलेगा सर पूरा फीस वसूल दो हमारा, ऐसा मजा दे दो सर, ठीक है चलो कर ही लेता हूँ वो बात। आइडियली ये बात तुमको पता है बट फिर भी थोड़ी सी बातें मैं कर ही लेता हूँ तुम्हारे साथ। सुन लो, लास्ट बात है ये। <coughs> तुमको अगर एक बात पता है तो तुम्हारा जो बैलेंस शीट है वो बनता है एज ऑन डेट, है ना, और जो तुम्हारा प्रॉफिट एंड लॉस है वो बनता है फॉर द ईयर। तुमको ये बात पता है? बैलेंस शीट बनती है एज ऑन डेट और प्रॉफिट लॉस बनता है फॉर द ईयर। ये बात पता थी तुमको? फॉर द ईयर मतलब प्रॉफिट लॉस पूरे बारह महीने का बनता है। बैलेंस शीट जन्म से लेकर अब तक एज ऑन डेट क्या बैलेंस है वैसी बनती है। ये चीज पता थी तुमको? हाँ सर ये तो पता है ना हमको। चलो ठीक है, एक और बात कर लेता हूँ फिर आपसे, फटाफट डिस्कस कर ही लो ये बात, ये करके फिर अपनी छुट्टी हो जाएगी, last point for the day, ठीक है। क्या बात कर रहे हो सर, जल्दी करो, सुन लो, छुट्टी जल्दी होगी इसलिए कभी भी डिस्कशन मत करना। CA FINAL के बच्चे को वैसे भी छुट्टी से कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे ऐसा लगता है। सुन लो, सपोज है प्रॉफिट एंड लॉस है, ये आपका बनता है फॉर द ईयर, ठीक है। तो चलो ऐसा मान लो आपका प्रॉफिट एंड लॉस में कितना कितने एलिमेंट्स है, दो ना, एक पीएनएल और एक ओसीआई, दोनों मिला के क्या बनता है मेरे हीरो लोग, दोनों मिला के बनता है टीसीआई, यस, ठीक है, ठीक है। अब सपोज मैं बात करता हूँ 1996 की, ऐसा मान लो आपका पीएनएल का जो प्रॉफिट है, पीएनएल का जो प्रॉफिट है वो कितना है, रैंडमली ऐसा मान लो इट इज थर्टी लैक्स, अज्यूम कर लो, आप पूछना मत कहाँ से है, मैंने अज्यूम किया ये, ठीक है, थर्टी लैक्स है। और आपका जो ओसीआई का प्रॉफिट है कितना आया था अपने को 1996 में ओसीआई का प्रॉफिट, आप ऊपर से देख लो ना, ऊपर आपने लिखा था ना 1996 में ओसीआई कितना आया आपको, सेवन लैक्स का आया, ठीक है। तो सपोज ये आपका आया सेवन लैक्स, ठीक है, तो दोनों मिला के टीसीआई बनेगा आपका, टीसीआई आपका थर्टी सेवन लैक्स। ऐसा मान लो ये आपका फर्स्ट ईयर था, आपको पता है ना जो भी आप प्रॉफिट कमाते हो ये किधर जाके जमा होता है, ये कहाँ जाके जमा होता है, जो भी आप प्रॉफिट कमाते हो जमा किधर होएगा ये, वेरी गुड आंसर, ये आपके रिजर्व एंड सरप्लस में जमा होता है। अगर मैं IND AS के भाषा में कहूं तो ये अदर इक्विटी में जमा होएगा। तो जो भी आपने पीएनएल में प्रॉफिट कमाया ये अदर इक्विटी में जमा होता है, बराबर। तो जैसे आपका बैलेंस शीट में दिखता है ना अदर इक्विटी, तो बैलेंस शीट बनती है आपकी एज ऑन डेट, ठीक है। तो इसमें आपका रिजर्व में जमा होएगा, इसको अपन रिजर्व्स को अपन यहां बोलते हैं अदर इक्विटी, ठीक है, तो अदर इक्विटी में जमा होएगा। अब जो पीएनएल का प्रॉफिट है ये एक अलग रिजर्व में जमा होता है और जो ओसीआई का प्रॉफिट है ये एक अलग रिजर्व में जमा होता है। जैसे फॉर एग्जांपल जो पीएनएल में आपने प्रॉफिट कमाया है ये जमा होगा आपके रिटेन्ड अर्निंग्स में, ये जमा होगा आपके रिटेन्ड अर्निंग्स में थर्टी लैक्स। और ये जो ओसीआई में आपने प्रॉफिट कमाया ये जमा होगा आपके अलग हेडिंग में। अब इसके हेडिंग का नाम क्या देंगे, तो ये रीवैल्यूएशन गेन था ना, ओसीआई में आपने क्या नाम यूज किया था, रीवैल्यूएशन गेन नाम यूज किया था। बस जैसे ये गेन आपके रिजर्व में जाता है ना तो उसका नाम हो जाता है रीवैल्यूएशन रिजर्व या रीवैल्यूएशन सरप्लस। इसको हम यहां आके नाम दे देते हैं, गेन मत बोलना, या तो रीवैल्यूएशन रिजर्व कह सकते हो या फिर रीवैल्यूएशन सरप्लस कह सकते हो। सेवन लैक्स मतलब हमने पीएनएल के प्रॉफिट को एक अलग रिजर्व में ट्रांसफर किया, ओसीआई के प्रॉफिट को एक अलग रिजर्व में ट्रांसफर किया। सर इसका लॉजिक क्या है? लॉजिक सिंपल है ना, आपको मालूम है ना दैट ये जो प्रॉफिट है ये विड्रॉएबल प्रॉफिट है, ये डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट है, ये फ्री रिजर्व है, और ये जो सेवन लैक्स है ये नॉन फ्री रिजर्व है बिकॉज ये अनरियलाइज प्रॉफिट से बना हुआ है। क्लियरली दिखता है ना आपको इंपैक्ट। तो ओसीआई में आपके मतलब अदर इक्विटी में आपके दो एलिमेंट हो जाएंगे। सबको समझ में आया? ठीक है, अब एक साल में आगे जाता हूं, ठीक है, I am going one year ahead of this. Suppose for the year statement of PNL for the year 1997, ठीक है, फॉर द ईयर 1997 ऐसा मान लो। अब आपने इस साल में पीएनएल में और प्रॉफिट कमाया, आपने सपोज प्रॉफिट कमाया 20 लैक्स का, ये मैंने अज्यूम किया, पूछना मत कहां से आया, ठीक है। और सपोज मैंने ओसीआई के अंदर भी प्रॉफिट कमाया, कितना प्रॉफिट कमाया ओसीआई में इस साल में, तो आप देख लो ना, प्रीवियस एग्जांपल से कॉपी कर लेते हैं। चलो 3 लाख का प्रॉफिट कमाया ऐसा मान लेते हैं, तो आपने कमाया 3 लाख का प्रॉफिट, ठीक है। तो ये तो फॉर द ईयर आपने कमाया, टोटल मिला के आपका टीसीआई कितना हो गया, आपका टीसीआई हो गया 23 लैक्स, वो तो समझ गया हमको, ठीक है। <coughs> अब जब आप बैलेंस शीट में बनाओगे एज ऑन डेट, ठीक है, बैलेंस शीट बनती है एज ऑन डेट। एक सवाल पूछता हूं, जब आप अदर इक्विटी में ये लिखोगे रिटेन्ड अर्निंग्स, जब आप अदर इक्विटी में लिखोगे रिटेन्ड अर्निंग्स, मुझे बताओ रिटेन्ड अर्निंग्स कितना दिखाओगे? ऑफकोर्स जो पीएनएल वाला प्रॉफिट है वो दिखता है रिटेन्ड अर्निंग्स के अंदर, रिटेन्ड अर्निंग्स कितना दिखेगा? That is my question to you, बताओ। अगर आपको समझता ना कि एज ऑन डेट का मतलब क्या होता है तो आप ये जवाब सही दोगे मुझे। तो मुझे तुषार ने, करण ने ऑलरेडी आंसर कर दिया, बाकी लोग ठीक है, अलेखा ने आंसर किया, तन्वी ने आंसर किया, और बाकी लोग, दिव्या, अनुश्री ने आंसर किया, और सूरज ने आंसर किया, और बाकी लोग वेरी गुड आंसर। मेरे को स-, तुम लोग सबने करेक्ट आंसर कैसे किया यार? हाँ, ओमकार ने, अक्की ने, सब यार देखो सब लोग सही आंसर करोगे तो मैं नहीं खेल रहा यार गाइस। हाँ एटलीस्ट थोड़ा बहुत तो गलत आंसर करोगे तो मजा आएगा ना। हाँ यार ऐसा तुम सब लोग सही से करोगे तो मैं नहीं खेल रहा। चलो मेरे को अमित ने गलत आंसर किया, Amit number 23, wrong answer. Answer क्या रहेगा? रिटेन अर्निंग्स में कितना दिखेगा as on date. As on date मतलब आप पहले देखोगे कि पहले का आपका रिटेन अर्निंग्स में कितना पड़ा है। पहले आपका पड़ा 30 लैक्स और करंट ईयर में आपने और कितना कमाया पीएनएल में 20 लैक्स। तो आप एज ऑन डेट दिखाने का मतलब क्या होता है, आप यहाँ टोटल दिखाओगे 50 लाख। कैसे 50 लैक्स बोलोगे? Opening was 30 lakhs plus during the year 20 lakhs, तो जाके टोटल आपका बनता है 50 लैक्स। तुम समझ रहे हो? समझ रहे हो? 50 लैक्स, ये ध्यान रखना बात भाई। इसको बोलते हैं एज ऑन डेट। काफी लोगों ने 60 आंसर किया, मेरे को पता नहीं 60 का अमाउंट कहाँ से आया तुमको, ठीक है। उसके अलावा अगर मैं आपसे पूछूँ रीवैल्यूएशन सरप्लस में कितना बैलेंस दिखेगा, सरप्लस बोलो या रिजर्व बोलो, जो बोलना है बोलो, इसमें कितना दिखेगा? तो पहले के साल में था 7 लैक्स, अब आपने 3 लैक्स और ऑन किया है ना, तो ओपनिंग था 7 lakhs plus during the year 3 lakhs, बराबर टोटल हो गया 10 लैक्स। इसको बोलते हैं एज ऑन डेट। तुमको समझ रहा, मतलब प्रॉफिट एंड लॉस में तो मैं सिर्फ उस साल का दिखा रहा हूँ, मैं जब बैलेंस शीट के अदर इक्विटी में दिखाता हूँ तो मैं टिल डेट का दिखाता हूँ, टिल डेट का दिखाता हूँ ऐसा, ठीक है। सबको समझ में आया क्या? यस। अब वापस एक और सवाल आप मेरे से पूछ सकते हो कि इस 10 लाख का फ्यूचर में क्या होगा, है ना, इसका फ्यूचर में क्या होगा हम कहाँ डिस्कस करेंगे, कहाँ डिस्कस करेंगे मुझे कोई बताएगा? शाबाश, तुम लोग सीख गए अभी। IND AS 16 में डिस्कस करेंगे, IND AS 16 में डिस्कस करेंगे, ध्यान रखना। सबको समझ आया? यस, वेरी गुड। ये मुझे आपको बेसिक ज्ञान देना था स्केड्यूल 3 के बारे में भी। तो स्केड्यूल 3 का जो बेसिक ज्ञान है वो यहाँ खत्म हो जाता है। मैं रिवीजन चालू करूँ उसके पहले ये बताओ, जो मैंने basic basic pointer pointer wise बातें की है, क्या आपको समझ आई है? अब आपको आराम से, अ, बिठाने के लिए मैं समराइज कर दूंगा, रिवाइज, रिवाइज करवा दूंगा, बट क्या आपको यहाँ तक सब कुछ समझ आया है? फटाफट से मुझे क्या आप कंफर्म करोगे यस और नो करके? Yes yes Shubham, it is visible, don't worry Suman, it is visible. Okay चलो और बताओ। यस सर, यस सर, Reshma ने कहा यस, आरती ने कहा यस, शुभम ने कहा यस, सूरज ने कहा यस, रिया ने कहा यस सर, एकदम खतरनाक, मानसी ने कहा यस, दिव्या ने कहा यस, हर्ष ने कहा यस, अनुश्री ने कहा यस, योगिता ने कहा वेरी क्लियर सर, दर्शन ने कहा यस, प्राची ने कहा यस। तो इसी बात पे मैं कह रहा हूं, सुनो ना मेरी बात, सुनो ना मेरी बात, कह दूं क्या आपसे? कह दो ना सर, कह दूं क्या? एक मीठा मीठा हो जाएगा रिवीजन, एक हो जाएगा सर रिवीजन। चलो रिवीजन हो जाए सर। तो सबसे पहले मैं आपको क्या रिवाइज करवाऊँ? पहले मैं आपको स्केड्यूल थ्री रिवाइज करवा देता हूँ, फिर मैं वापस जाके आपको जो रोड मैप पड़ा वो भी रिवाइज करवा देता हूँ। मैं कह रहा हूँ आपको बार बार मैं रिवाइज कराऊंगा, आपको मैं रिवाइज करा करा के याद करा के भेज दूंगा बाय डिफॉल्ट, ठीक है। चलो, और रिविजन कराने के बाद सेशन एंड करेंगे, बट एक प्रण लो, ऐसे कसम खाओ कि ऐसे ऐसे हाथ रखो आगे, ऐसे कसम खाओ कि मैं कसम खाता हूं। क्या मैं कसम खाता हूं? क्या कसम खाता हूं? कि मैं जो भी आज सर ने पढ़ाया वो घर पे रिवाइज करके आऊंगा, और अगर मैंने आज रिवाइज नहीं किया तो एग्जाम में मेरे पांच मार्क कट है। हाँ, एक दिन रिवीजन मिस करोगे एग्जाम में पांच मार्क कट। ऐसा ट्वेंटी डेज रिवाइज मत करना, मजा आ जाएगा एकदम ही, फील आ जाएगी, ठीक है। चलो, हाँ सर ठीक है, अब समझ गए हम लोग। चलो ठीक है, एक मीठा मीठा रिवीजन कर लेते हैं, आ जाओ चलो। <coughs> ठीक है सर, ऐसा प्रण मत करवाया करो आप, ठीक है। सुन लो मेरी बात ध्यान से। चलो स्केड्यूल थ्री का रिवीजन चालू कर रहा हूँ। Starting the revision of schedule three in three two one and go. सबसे पहले स्केड्यूल थ्री में आपने बात की बैलेंस शीट की। मुझे अब बताते हुए चलना, ठीक है, मैं अकेला रिवीजन नहीं करूंगा, आपको साथ में रिवीजन करना है मेरे से। कीप कीप ऑन आंसरिंग, ठीक है। सबसे पहले बैलेंस शीट के अंदर हम शुरुआत किससे करते हैं? असेट से या इक्विटी एंड लायबिलिटी से। परफेक्ट आंसर IND AS में भी स्टार्ट विद, सिर्फ एक लेटर लिखोगे तो भी चलेगा, असेट मत लिखो, ए लिख दो तो भी समझ जाएगा मेरे को। वी स्टार्ट विद असेट्स, ठीक है। उसके अलावा उसके अलावा फिर आता है इक्विटी लायबिलिटी। इक्विटी में लायबिलिटी में पहला आएगा इक्विटी, इक्विटी में आएगा इक्विटी कैपिटल और अदर इक्विटी, ठीक है। उसके बाद आएगा लायबिलिटीज, नॉन करंट करंट। अब मुझे एक बात बताओ, जो इक्विटी शेयर कैपिटल और अदर इक्विटी है, इसका नोट्स टू अकाउंट्स बनाऊं या स्टेटमेंट बनाऊं? क्या बनाऊं, क्या बनाऊं? स्टेटमेंट मतलब एस या नोट्स मतलब एन? वेरी गुड, स्टेटमेंट बनाएंगे सर, उसको नाम क्या देंगे? Statement of changes in equity, ठीक है, बस ओके। अब वो स्टेटमेंट बहुत बड़ा सा बनता है, उसमें बहुत सारे आइटम्स आते हैं, वो रिस्पेक्टिव IND AS में पढ़ेंगे, ठीक है। फिर आता है पीएनएल। अब मुझे सबसे पहले बताओ, पीएनएल के पहले एक ही हिस्सा होता था पीएनएल का, अब पीएनएल के दो हिस्से हो गए। कितने हिस्से? दो हिस्से। वो दोनों का नाम बताओ मेरे को बिना देखे। एक था पीएनएल और दूसरा क्या था? वेरी गुड आंसर, दूसरा वो ओसीआई है, बराबर। अच्छा ये बताओ, पीएनएल और ओसीआई दोनों मिला के क्या बनता है? पीएनएल ओसीआई दोनों मिला के क्या बनता है? वेरी गुड, टीसीआई बनता है सर, ठीक है। पीएनएल का format same as AS, revenue minus expense will get PNL, ठीक है। ओसीआई में दो कैटेगरी होती है, आर एन आर, है ना। अब आर एन आर क्या होता है हमका ना ही मालूम, हम वो कहां पढ़ेंगे? IND AS सिक्सटीन में पढ़ेंगे, बट आर एन आर होता है और दोनों मिला के बनता है टीसीआई, ये हमको समझता है। अब ओसीआई क्यों आया, क्यों आया ओसीआई? ओसीआई में हम क्या रिकॉर्ड करते हैं पहले मुझे बताओ, रियलाइज्ड प्रॉफिट आते हैं या अनरियलाइज्ड प्रॉफिट आते हैं? रियलाइज मतलब आर, अनरियलाइज मतलब यू, कौन से वाले प्रॉफिट आते हैं? Very good answer, unrealised profit आते हैं। कौन से वाले? अनरियलाइज वाले आते हैं प्रॉफिट। तो अगर ओसीआई में आते हैं अनरियलाइज्ड प्रॉफिट, वेरी गुड। लेकिन क्या इस दुनिया के सारे अनरियलाइज्ड प्रॉफिट ओसीआई में आते हैं क्या? क्या इस दुनिया के सारे अनरियलाइज्ड प्रॉफिट ओसीआई में आते हैं ना? ना मुन्ना ना, इस दुनिया के सारे अनरियलाइज्ड प्रॉफिट ओसीआई में नहीं आते, तो कौन से आते हैं? जो रिस्पेक्टिव IND AS ने डिफाइन किए वो आते हैं, और वो हम रिस्पेक्टिव IND AS में पढ़ेंगे। सबको समझ पड़ता है ये बात? ठीक है। और उसके अलावा आखिरी चीज इन स्केड्यूल 3 वॉज कि जब आप स्केड्यूल 3 बनाते हो तो पीएनएल बनता है for the year, balance sheet बनती है एज ऑन डेट, तो जो प्रॉफिट कमाओगे वो अदर इक्विटी में जमा होता है। तो पीएनएल में सिर्फ करंट का दिखेगा, लेकिन अदर इक्विटी में जब से जन्म हुआ तब से लेकर आज तक का प्रॉफिट दिखेगा। और पीएनएल में जो प्रॉफिट कमाया वो अलग हेड में दिखता है, ओसीआई का प्रॉफिट अलग हेड में दिखता है। सिंपल, ठीक है। तो ये मैंने आपसे बात की थी स्केड्यूल 3 के बारे में। स्केड्यूल 3 का रिवीजन इज ओवर। क्या आप मेरे साथ यहां तक हो या नहीं हो? यस और नो? पक्का यस है? चलो ठीक है, तो मैं हाँ समझू? हाँ समझो सर। अब मैं रोड मैप का डिस्कशन शुरू करो फटाफट से, ठीक है। रोड मैप में मेरे को फटाफट से आंसर करते हुए चलना। सबसे पहले कंपनीज के केस में डेट का शुरुआत कब से था, कौन सी डेट थी वो बोलते थे ना डैश डैश, वो अपन लिखते ना सीक्वेंस, चालू कहां से करूंगा? वेरी गुड, 15 16 17, बराबर। फिफ-, 15 में क्या था, वॉलेंट्री की मैंडेटरी? तो पहले तो वॉलेंट्री आएगा सर, तो वॉलेंट्री आता था। 16 में क्या आता था, मैंडेटरी आता था, कौन सा वाला फेज 1। 17 में क्या आता था, मैंडेटरी, कौन सा वाला फेज 2। वेरी गुड आंसर, ठीक है। वॉलेंट्री में कोई नेटवर्थ वगैरह चेक करने का, अबे वॉलेंट्री है क्यों चेक करेगा, कुछ मत चेक करना। फेज 1 में लिस्टेड अनलिस्टेड दोनों आते थे। इसमें नेटवर्थ कितना चाहिए था, net worth greater equal to कितना चाहिए था, कितना चाहिए था? वेरी गुड, 500 चाहिए था सर। फेज 2 में पहले आता था लिस्टेड, लिस्टेड आया काम खत्म, फेज 2 में फॉल कर जाओगे। सेकंड आता था अनलिस्टेड, अनलिस्टेड में नेटवर्थ कितना चाहिए था, net worth greater than equal to 250 चाहिए था। बहुत शानदार, मजा आ गया सर, ठीक है, ठीक है। फिर वो सब बात थी, नेटवर्थ कब से चेक करने का ये बताओ, कब से शुरू करूंगा ये बताओ, in case of companies 31 March 14, हाँ तो 14 15 16 कभी भी मीट हुआ 500 के ऊपर गया तो 16 से अप्लाई करना, ठीक है, ध्यान रखना। चलो तो 14 से शुरुआत करेंगे, 14 एंड देयर आफ्टर, ठीक है, एंड देयर आफ्टर, ठीक है। उसके बाद वंस एप्लीकेबल ऑलवेज एप्लीकेबल, आपका एप्लीकेबल तो आपके पेरेंट सब्सिडरी एसोसिएट का एप्लीकेबल, फेलो सब्सिडरी का एप्लीकेबल मत करना, ठीक है। चलो वो सब अपन ने बातें वगैरह की थी, ठीक है, वो सब क्लियर था अपने को। अच्छा, अगर आपका पेरेंट सब्सिडरी एनबीएफसी वगैरह है तो रिस्पेक्टिव डेट देखना, फिर आपकी डेट से अप्लाई मत करना उसको। फिर आता था बैंक और इंश्योरेंस, बताओ बैंक और इंश्योरेंस की डेट क्या थी, क्या डेट थी? अरे कोई डेट नहीं थी भाई, वो डिफर्ड है, अब तक अलाउड नहीं किया उसको, हाँ हटाओ उसको। फिर एनबीएफसी, सर एनबीएफसी की डेट ही याद नहीं आती। एनबीएफसी ने कंपनी से क्या कहा, जहां से तुम खत्म होते हो वहां से हम शुरू होते हैं। तो खत्म कहां हुए थे, 17 पे, तो ये शुरू होते हैं फर्स्ट अप्रैल 18 से, 18 और 19, ठीक है। क्या एनबीएफसी वगैरह में वॉलंटरी है? वॉलंटरी ना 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 मुन्ना ना, यहाँ कोई वॉलंटरी नहीं है, यहाँ मैंडेटरी है सिर्फ। मैंडेटरी का फेज 1 कब से होएगा? और अच्छा वो तो 18 से होएगा। इसमें क्राइटेरिया कितना था, लिस्टेड अनलिस्टेड, नेटवर्थ कितना चाहिए, कितना नेटवर्थ चाहिए? अरे वेरी गुड यार, इट इज 500, मतलब वो सेम ही था ना। फिर यहाँ भी फेज टू में वो same listed unlisted net worth greater than equal to 50 crore, यही था वो, समझ गया सर। <coughs> बस हो गया। अच्छा एक लास्ट, एक लास्ट, लास्ट चीज, लास्ट चीज, net worth as per AS देखूं या एज पर IND AS देखूं, बताओ ना। Net worth as per AS के एज पर IND AS? समझदार हो गए मेरा बाबू, एज पर एएस है, वेरी गुड, ठीक है। अच्छा एक, एक रिजर्व नाम याद करो उसका, एक रिजर्व जो इग्नोर करने का था, इग्नोर जो तुम्हारी एक्स तुमको करती है, क्या करती है, इग्नोर, वो करने का था। क्या करने का, कौन सा रिजर्व था? हाँ वो रीवैल्यूएशन के नाम से कुछ था ना, रीवैल्यूएशन रिजर्व ऐसा कुछ। अच्छा रीवैल्यूएशन रिजर्व होता क्या है, तुमको मैंने स्केड्यूल थ्री के अंदर पढ़ाया अभी जस्ट, पता है पीपी पे जो अनरियलाइज प्रॉफिट आ रहा था उसका क्या बन रहा था, रीवैल्यूएशन रिजर्व बन रहा था। वही एएस में, वो एएस में भी होता था, उसको इग्नोर करना है। अब उसके डेप्थ में मत जाओ, अपन डिस्कस करेंगे बाद में उसको, तो उसको इग्नोर करना था। हाँ अब बस क्वेश्चंस तुम देखो, क्वेश्चंस तुमको रिवाइज करने पड़ेंगे आज जाके घर पे। मैंने आपको सारे क्वेश्चन कराए हैं रोड मैप वाले, सारे क्वेश्चन रिवाइज करना। इसी के साथ कहानी करते समाप्त। आई होप आपको आज मज़ा आया होगा, आई होप आपको आज सब, सब कुछ समझ आया होगा। जिस एनर्जी से आपने आज पढ़ा है, कोशिश करेंगे आप और मैं उसी एनर्जी से पूरे बैच में कंटिन्यू करेंगे। मेरी एनर्जी तो यही रहेगी और मैं ये भी वादा करता हूँ कि आपकी एनर्जी भी यही मेंटेन रखने की कोशिश मैं करूँगा, ठीक है। तो इसी बात पे मैं सेशन को करता हूँ रैप अप। ओके, ऑल्सो जिसको भी कुछ क्वेरी है, मैं सेशन के बाद बैठा हूँ पाँच मिनट, आप मुझसे अभी क्वेरी पूछ लो, ठीक है। आपने क्लास के बीच में काफ़ी कुछ पूछ रहे थे, मैं ले नहीं पा रहा था, अब मेरे से पूछ लेना, मैं पहले सेशन एंड कर लेता हूँ, ठीक है। एंड करके मैं आता हूँ दोबारा। चलो तो इसी बात पर अपन सेशन करते हैं wrap up. Thank you so much everyone. Please एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, रिवाइज करके आना, बस प्लीज रिवाइज करके आना, ठीक है। शुक्रिया, thank you, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye, see you tomorrow. चलो अब तुम मुझे पूछ लो क्या है। ललित और क्या कहा मुझे श्रुति ने, इस chat visible, yes chat visible है मुझे आप लोग की। कभी कभी ऐसा होता है आपको बाकियों की चैट नहीं दिख रही होती है, तो रिफ्रेश मार के आ जाया करो एक बार, ठीक है। एग्जिट करके वापस रिजॉइन करोगे शायद आपको सबके चैट दिख जाए। ऐसा भी पॉसिबल है आपको ना दिख रही हो सबकी, मुझे सबकी दिख रही है, तो टेंशन मत लो आप, ठीक है। अब मैं एक एक करके जो भी क्वेरी है वो आप पूछ सकते हो मेरे से, ठीक है। ये श्रुति आपकी चैट विजिबल है, don't worry. Sir why 1995 example when IND AS is, अरे बाबा मैंने ऐसे रैंडमली एग्जाम्पल ले लिया, कौन था वो, अकी, अब मैं क्या बोलूँ तुमको, मैंने ऐसे ही रैंडमली एग्जाम्पल ले लिया, तुम कुछ भी <laughs> अरे अभी तुमको बच्चे हो गए तुम लोग, ये सब समझाऊंगा तुमको <laughs> कि वो बोलता है वन नाइनटी नाइनटी फाइव का क्यों लिया, चलो आप उसको टू थाउजेंड नाइन्टी फाइव कर देना, ठीक है, चौली, हाँ ठीक है।
किया सर नहीं दिख रहा मुझे, आप टेक्निकल टीम को कांटेक्ट कर लो एक बार, ठीक है। अ, sir I don't have books right now, please upload marking also. ठीक है, मैं फर्स्ट दो दिन की मार्किंग भी अपलोड कर दूंगा, मैं सिर्फ फर्स्ट टू डेज की मार्किंग अपलोड कर पाऊंगा, ठीक है, ध्यान रखना। अ, उसके अलावा और क्या था, हाउ टू मेक नोट्स, ये बना तो रहा हूँ मैं तुम्हारे लिए, जैसे मैं बना रहा हूँ वैसे ही तुमको बनाने हैं। Sir please explain fourth point of NBFC. NBFC वाले केस में फोर्थ पॉइंट किधर गया, कौन से, अरे बाबा ये तो सेम पॉइंट है, इधर मैंने लिख के भी तो दिया है। अगर तुम्हारा पेरेंट एनबीएफसी है, अगर इसको एप्लीकेबल हो गया तो इसके सब्सिडरी एसोसिएट जॉइंट वेंचर जो खुद भी एनबीएफसी उनको भी एप्लीकेबल हो जाएगा। तो जैसे इसका सब्सिडरी है बीबी लिमिटेड, ये सब्सिडरी है इसकी, तो पेरेंट को एप्लीकेबल तो इसको भी एप्लीकेबल है ना, दोनों एनबीएफसी एनबीएफसी है ना, तो दोनों का एप्लीकेबल। अच्छा, लेकिन सपोज ये सब्सिडरी एनबीएफसी नहीं होती, ये एक नॉर्मल कंपनी होती, फिर तो फिर इसके लिए एनबीएफसी की वजह से मत अप्लाई करना इसको, फिर इसकी रिस्पेक्टिव डेट देखना आप, समझा? Yes sir. Um, point five also, कौन सा पॉइंट फाइव हीरो लोग, ये बताया ना, अगर आप नॉर्मल कंपनी हो और आपका सब्सिडरी एनबीएफसी है तो फिर वो कोविड वाला जैसा मत करना कि आपका एप्लीकेबल सबका एप्लीकेबल, वैसा नहीं, फिर एनबीएफसी के लिए रिस्पेक्टिव डेट देखी जाएगी। इस पर आपने क्वेश्चन नंबर एट भी तो किया। IND AS के सब्सिडरी जो बैंकिंग कंपनी हो तो कैसा होगा? गुड क्वेश्चन। किसी ने पूछा सर अगर मेरी बैंकिंग कंपनी है सब्सिडरी तो इसको तो एप्लीकेबल नहीं है IND AS, तो कुछ नहीं, इसका डेटा अपन एज पर एएस यूज करेंगे, we have no other option to do it. Sania, अ, नहीं, नहीं अलाउड होता है वो एज पर IND AS। हम्म, नेहा डाउट्स के लिए मैंने आपके गूगल ड्राइव पे एक फाइल बनाई है, वर्ड फाइल, उसमें मेरा पर्सनल Telegram आईडी है, आप वहां मेरे से Queries पूछ सकते हो, ठीक है। शांतनु मैंने अभी जस्ट वो चीज़ रिपीट की, ओके। नहीं वो Anushree, it should be one four fifteen in that case, वो अपन शायद कंपेरेटिव के पॉइंट ऑफ व्यू से बोला होगा तो पॉसिबल है, ठीक है। यस। और कोई क्वेरी? मेरा व्हाट्सएप नंबर मैं आपको दो तीन दिन बाद देता हूँ, क्या अभी ये वीडियो यूट्यूब पे है तो वो फिर पूरा पब्लिक हो जाएगा, तो मेरे पास बहुत भर के आ जाएगी Queries, तो जब बैच वाले बच्चे वो दो तीन दिन रुक जाना, मैं आपको देता हूँ मेरा व्हाट्सएप नंबर, ठीक है।
सर किसी की चैट नहीं दिख रही, अच्छी बात है ना, तुमको क्या फर्क पड़ता है दूसरे के चैट से, तुम खुद के चैट देखो ना, अच्छी बात है। Yes Ali, your chat is visible. नहीं Komal, no phase wise for mutual fund, only single date. Sir what will be the schedule of our batch? 7 to 10, Monday to Saturday, ठीक है। Point number 7, Ansari says point number 7, comparative भी देना पड़ेगा एज पर IND AS। मैंने क्या बताया था, सपोज करंट ईयर 17-18 है, यहाँ IND AS एप्लीकेबल हुआ तो इसका कंपेरेटिव क्या है, प्रीवियस ईयर 16-17। कंपेरेटिव्स भी आपको एज पर IND AS देने पड़ेंगे। बनाते हो ना balance sheet current year previous year, जैसे शेड्यूल 3 में कैसे बनाते हो करंट ईयर प्रीवियस ईयर, तो ये प्रीवियस ईयर भी एज पर IND AS देना पड़ेगा, ठीक है। अरे सबकी चैट विजिबल है बाबा, लोग यही पूछ रहे हैं मुझे, चैट विजिबल है क्या? सबकी चैट विजिबल है मुझे, ठीक है, सबकी चैट विजिबल है। आदित्य उस केस में सीएफएस पर्पस का डेटा लेना पड़ेगा एज पर IND AS, ठीक है। Anushka, I will share for the initial 2 days assuming that you don't have the books. तो मैं इनिशियल टू, इनिशियल 2 दिन का मैं जो ये किताब में भी अनोशन किया वो भी शेयर कर दूंगा, सिर्फ इनिशियल 2 डेज के लिए। मैं किताब एक्चुअली शेयर नहीं कर सकता यार, कॉपीराइटेड है ना इसलिए, बट मैं इनिशियल 2 दिन के शेयर कर दूंगा आपके साथ, ठीक है, डोंट वरी। जिसका हो गया दे कैन लीव, हाँ अननेसेसरी मत बैठो इधर, मैं कोई गप्पा गोष्ठी नहीं करने वाला और ना कोई एक्स्ट्रा ज्ञान देने वाला हूँ, <laughs> ठीक है। आधे लोग बैठे हैं सर, कुछ बढ़िया बताओगे तो बता दो सर। हाँ हाँ आ जाएगा, डोंट वरी उनकर मिल जाएगा, मिल जाएगा, वो मैं डिसाइड करके बता दूंगा, ठीक है, ठीक है। जो जा रहे हैं उनको बाय, हाँ जिनका क्वेरी सॉल्व हो गया उनको bye. Okay okay sir, thank you, most welcome. चलो और कोई है सर? इंडिविजुअल ईयर का देखेंगे रोहित, इंडिविजुअल ईयर का मिल जाएगा राहुल, मिल जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। मेल कब तक आएगा आपको? आपने जब बुक किया उसके विद इन 48 आवर्स आ जाना चाहिए, नहीं आया तो एक बार टेक्निकल टीम को व्हाट्सएप डाल दो, ठीक है। Lakhan avoid using it. Harshal technical team को कांटेक्ट करना, ठीक है। टेक्निकल टीम का नंबर चाहिए तुम लोग को, बता दो टेक्निकल टीम का नंबर को। ये टेक्निकल टीम का नंबर है, इस पे आप है ना व्हाट्सएप ड्रॉप करना 10 AM से 6 PM के बीच में, ठीक है। इस पे 9324336698, ये टेक्निकल टीम का नंबर है, मेरा नंबर नहीं है ये, ये मेरा नंबर नहीं है। आकाश सर बोल के <laughs> बोलना मत, आकाश सर रिप्लाई प्लीज, मेरा नंबर नहीं है, टेक्निकल टीम का नंबर है। कुछ भी ऑर्डर को लेकर, टेक्निकल चीज को लेकर इशू है तो यहाँ कर लेना, ठीक है। यस चलो, मजा आ रहा है सर, सिर्फ आपके वीडियो देख के क्लास लिया और बेस्ट है सर आप, थैंक यू मोहम्मद। आपको लिंक विंक रिसीव नहीं हुई तो यहाँ व्हाट्सएप कर दो, ठीक है, आ जाएगी, डोंट वरी।
Yes Asav, you're correct, you're correct. Yes Lakhan, correct. Sir, you are the best. Actually, FR is like nightmare. Now I feel I can do it. Today's concept is very clear for me. Thank you so much. FR is easy. ठीक है, आप टेंशन मत लेना लिखा अलिखा अलिखिया, don't worry, it is very easy, just don't be scared of it. <coughs> चलो चलो मैं रैप रैप अप कर रहा हूँ सेशन, ठीक है। So on that note, thank you so much everyone. Okay, see you tomorrow as well. Bye bye everyone, take care, see you all.